The media doctor ये क्या चीज़ है?
वो नाम की भी एक हिस्ट्री
तो इसका इम्पैक्ट तो आपको नहीं मिल रहा कोई इतना ख़ास।
इसका नेगेटिव पॉइंट ये कि जी।
आपकी पर्सनैलिटी को देख के वो फील आउट कर लेते।
मेरे बॉडी पे काफ़ी टैटूज़ हैं। लिटरली Pakistan का passport is the weakest passport. अब वो ब्राउन स्किन भी माशाल्लाह पूरी दुनिया में ऐसी मशहूर है कि भाई ये आए हैं तो कुछ करके जाएंगे। तो उन्होंने तो डिक्लेयर कर दिया था बस में अपनी इमेजिनेशन में कि ये बंदा तो टेररिस्ट है। क्या आप सेंसलेस बातें कर रहे हैं? Pakistani शेफ़ हैं, कोई जापानीज़ बंदे को Pakistan लेकर आए हुए और ट्रैफिक पुलिस उनको हज़ार रुपये दे रही है कि जी हज़ार रुपये लें, उनको चाय पिलाएं, हमारी तरफ से मेहमान नवाजी करें, ये करें। इन्फ्लुएंसर बनना बहुत आसान है, बट क्या आप उससे क्या डायरेक्शन दे रहे हैं लोगों को, क्या मैसेज दे रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। Welcome back to my YouTube channel Gain with Tahseen. आज के हमारे ऑनरेबल गेस्ट Caiyad Phahad आज हमारे साथ मौजूद हैं। Pakistani passport पे पचास से ज़्यादा कंट्री घूम चुके हैं, event management का काम करते हैं और media से इनका ताल्लुक़ है। चले आइए इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम Caiyad Phahad, कैसे हैं आप?
जी बहुत शुक्रिया, thank you, बहुत अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह।
सबसे पहले तो मैंने आपकी प्रोफाइल में देखा है, वो जानना चाहता हूँ, मैं क्यूरियस था बहुत ज़्यादा। The media doctor ये क्या चीज़ है?
जी ये एक टाइटल है एक्चुअली, हमेशा से डिस्कशन में रहता है कि आपको बोला जाता है आप इस पर्टिकुलर फील्ड के किंग हैं, और फिर यूजुअली आपने एक वर्ड सुना होगा जिसमें कहते हैं जैक ऑफ ऑल ट्रेड है।
हम्म। जी जी।
तो अभी जब मैंने जब media में काम स्टार्ट किया तो अब देखें मैंने एक्टिंग भी की है, मैंने मॉडलिंग भी की है, मैंने होस्टिंग भी की है, मैंने डायरेक्शन भी किया है, मैंने प्रोडक्शन भी किया है, मैंने लिखा भी है, मैंने इवेंट मैनेज किया है, मैंने सेलिब्रिटी मैनेज किया है, मैंने मतलब ट्रेनिंग्स किए हैं और मतलब बहुत सारी चीज़ें media में मैं कर रहा था। तो फिर ये हुआ कि लोगों का सवाल होना शुरू हुआ कि जी आप मतलब आ, कौन है? अगर आपको कोई टाइटल दिया जाए या आपको अगर बोला जाए कि आप जैक ऑफ ऑल ट्रेड है, तो मैंने कहा jack of all trade is like probably not the right word.
कौन है?
मतलब मुझे थोड़ा सा अंडर रेटेड सा लगा, मैंने लगा कि ये अंडर वैल्यूड है।
ठीक है,
तो मैंने कहा प्रॉब्ली कोई ऐसा वर्ड हमने हो, तो मैंने ऐसी बातों में हम लोगों ने कोई वर्ड डिस्कवर किया। मैंने कहा media doctor how how is it, तो मैंने कहा media doctor is a perfect word. फिर उसके बाद से क्या हुआ कि लोगों ने वो टाइटल ही हर जगह लगाना शुरू कर दिया, media doctor.
अच्छा लगता है वैसे सुनने में अच्छा लगता है कि The media doctor, या सिर्फ आप अपने नाम के ऐसा डी आर लगा देते ना, या एम डी आर लगा लेते तो वो जो था M M D R dot Fahad.
जी।
अच्छा, phahad पे भी आपकी एक स्टोरी है, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, podcast से तकरीबन समझ लें आधे घंटे पहले मुझे पता चला आपका नाम।
जी जी।
वो आपकी जो पर, वो रिसर्च करनी पड़ती है, थोड़ा काम तो करना पड़ता है कि आप किसके साथ बैठ रहे हैं, क्या बैठ रहे हैं।
शुक्र है। जी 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 जी।
तो वो स्पेलिंग आपकी जो थी मेरे पास जो लिखी है S C A I C A I Y A D P H A H A D, अब ये इसको अगर हम लिखेंगे ये तो नहीं पढ़ना पढ़ अब इसको अगर लिखा हुआ स्क्रीन पे दिखा दें तो ये नहीं पढ़ सकते आप।
जी। जी जी। जी। नहीं, अब देखिए हर बंदे की अपनी प्रोनाउंसिएशन है ना इसको लेके। अब कोई बंदा इसको कायात बोलता है, कोई बंदा इसको कयात बोलता है, कोई बंदा कायद बोलता है।
हमसे तो पढ़ा ही नहीं गया भाई।
अब वो हर बंदे की है but Fahad probably P H H A D जो है वो बड़ा ईजी है, लोग कैच कर लेते हैं अक्सर मेरी जो कन्वर्सेशन है उसमें। पर हमेशा C A I Y A D को लेके हमेशा से एक, एक you know question रहा है कि वो नहीं पढ़ पाते, नहीं समझ पाते। बहुत सारे लोगों ने मुझे मैक्सिकन डिक्लेयर किया, मैंने कहा आप मैक्सिकन तो नहीं है?
हम्म
मैंने कहा नहीं। जब जब जानते नहीं जो पर्सन जो नाम से पढ़ के बात कर रहे हैं, मुखातिब हो रहे हैं या कनेक्ट कर रहे हैं, तो उनके जहन में ये बात आती है। तो अब वो नाम की भी एक हिस्ट्री है। जब मैंने अपना पहला प्रोजेक्ट किया था हमसे उम्मीद से, जिसमें मैंने फ़ज़लुर रहमान साहब का करेक्टर प्ले किया था। अच्छा, पहला जियो टीवी पे या Pakistan टीवी पे पहला मैं हूँ जो एक्टर जिसने मौलाना फ़ज़लुर रहमान प्ले किया, तो वो ऑनर भी मेरे पास अभी रिसेंटली मुझे जियो टी वी ने भी इन्वाइट किया था उसके लिए।
हम्म
तो जब मैंने वो काम किया और मैंने लोगों को बोला, स्पेशली अपने मेरे बॉस थे, मैंने उनको बोला कि मैंने कहा बॉस मेरा ड्रामा देखिएगा। अच्छा, उस वक्त सोशल media नहीं था, Instagram वगैरह ये सब चीज़ें नहीं थी।
ये तो सब अभी है।
तो अब वो बैक इन 2003 में जब आप किसी को बोल रहे हैं मेरा ड्रामा देखो या मेरा प्रोजेक्ट देखो, तो वो उनके पास एक ही ऑप्शन था, वो जाके टीवी स्विच ऑन करें और टीवी पे देखें। अब टीवी पे क्या था कि आपका एक ड्रामा आ रहा है और वो रिपीट हो रहा है एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर। लेट सपोज आज साढ़े आठ आया तो सुबह कल आएगा दस साढ़े दस बजे, ऐसा कुछ था। तो मैंने कहा बॉस, उन्होंने कहा यार ये तो ऑफिस टाइम है, मैं तुम्हारा ड्रामा नहीं देख सकता।
नहीं दे
मैंने कहा सर कल देख लीजिएगा जब रिपीट होगा। उन्होंने कहा मैं भाई इतना टाइम थोड़ी है, मुझे तुम लिंक दो अपना। जब मैंने बोला लिंक क्या है, फिर मुझे वो लिंक को समझने में एक पूरी साइंस थी, वो समझा कि गूगल पे जाके एक लिंक बनाना है या लिंक ढूंढना है। तो मैं उससे पहले वो आदत नहीं थी मुझे गूगल पे बैठ के लिंक ढूंढने की। मैं एक टिपिकल उस वक्त पढ़ाई कर रहा था और अपनी एक्टिंग वगैरह कर रहा था, जॉब कर रहा था, और जॉब में भी इतना हमारा यूज़ नहीं था इंटरनेट वगैरह का उस वक्त, मतलब से ईमेल्स थे मैक्स। तो अब वो रात भर मैं सोचता रहा। जब मैंने सैयद फ़हद पहली दफ़ा जाके टाइप किया S Y E D F A H A D Google पे, तो आप समझे मेरे सामने कोई हज़ारों दो हज़ार लोग थे और उसमें मुझे खुद अपने आप को ढूंढने में मुश्किल हुई।
ठीक हो गया। टाइम
अब मैंने कहा मैं इसका नाम ही चेंज कर दूं, जो इंडस्ट्री में उस वक्त बड़ा हमारा कॉमन ट्रेंड था जिसमें लोग जाके पूरी नाम ही चेंज कर देते थे। तो मैंने कहा वो मेरे लिए शायद पॉसिबल नहीं होगा नाम चेंज करना, क्योंकि पता फिर मुझे मार पड़ने वाली है घर वालों से एंड ऑल दैट थिंग. फिर आपको पता है डॉक्यूमेंटेशन चेंज कराना बहुत टाइम है।
तो मैं पापा
तो उसी रात को बैठे बैठे वो C A I Y D P H H A D बना। अब इत्तेफाक से वो क्या हो गया कि वो वो मेरे नाम और मेरी पर्सनालिटी से ऐसा जुड़ा है कि अगर मैं किसी को कॉल भी करूँ ना और मैं बोलूँ सैयद फ़हद बात कर रहा हूँ, या आप किसी से बोले मैं सैयद फ़हद से मिलकर आया हूँ, कोई नहीं पहचानेगा अनलेस आप वो लिख के बताएं कि C A I Y D P H A H A D से मिलकर आया हूँ, तब लोग पहचानेंगे।
हम्म हम्म।
वरना अभी क्या हो गया कि मैं खुद भी किसी को कॉल करके रैंडमली अगर बात करूँ, फ़र्ज़ करें मेरा आपसे इंट्रोडक्शन नहीं हुआ हुआ और आपके पास मेरा नंबर सेव नहीं है, मैंने ऐसी कॉल की, मैंने कहा भाई मैं सैयद फ़हद बात कर रहा हूँ, तो आपका पहला सवाल होगा कौन सैयद फ़हद।
एग्जैक्टली ऐसा ही है।
तो अभी ये हो रहा है कि जितने लोग मुझसे मिलके भी आ रहे हैं, फ़र्ज़ करें podcast में, इंटरव्यूज़ में या कोई इवेंट में, कोई यूनिवर्सिटी में, तो जब तक वो आगे जाके वो लिखते नहीं है अपनी प्रोफाइल में या बता, अनलेस मेरी पिक्चर आ रही है तो लोग पहचान जाते हैं पिक्चर से, बट कहीं पे पिक्चर नहीं है और कोई जाके सिर्फ वैसे ही बोल रहा है कि यार आज मैं एक सेशन अटेंड करके आया, सैयद फ़हद बड़ा ज़बरदस्त बोला उसने, वो बोलेंगे कौन सैयद फ़हद।
जब वो लिखते हैं तब वो पहचानते हैं। तो अब वो ब्रांड, अब वो नाम ऐसा हो गया कि वो ब्रांड बन गया है। इवन आप जितने मैंने चार सौ प्लस सेलिब्रिटीज़ के साथ काम किया इंटरनेशनली, या इंटरनेशनली भी कोई मुझे अब जानता है, वो सब उसी नाम से उसी स्पेलिंग से जानता है।
इट्स लेकिन प्रोनाउंसिएशन में तो सेम है ना मतलब इसका इम्पैक्ट तो आपको नहीं मिलना कोई इतना ख़ास।
इम्पैक्ट अभी रिसेंटली जो मेरा इंटरव्यू था जियो टीवी पे, उस पर अभी उस पर थोड़ा सा चैलेंज आया था, बट अभी वो अगर आप बात करें ना दो इसके दो जाविये, एक जाविया ये है कि जो पॉजिटिव है उसमें ये कि नाम की स्पेलिंग इतनी यूनिक है कि लोग बोलते हैं यार आपने बड़ा क्रिएटिवली सैयद फ़हद को लिखा हुआ है और मतलब हमें कि कोई बड़ी और पर्सनालिटी लगती है और ये कोई इंटरनेशनल कोई आदमी लगता है हमें कोई बाहर मुल्क का और इस तरह से।
हाँ। देखने। हम्म। ऐसा ही ऐसा ही मेरे दिमाग में ऐसा ही था।
और सबका है, मैं मैं आपसे कोई इसमें गलत बयानी नहीं करूँगा या कुछ एग्जैजरेट नहीं करूँगा, बट इसका नेगेटिव पॉइंट ये कि जो हमारे बड़े, जो लोग बड़े रिलीजियस सेंटिमेंट्स रखते हैं ना, और जो बहुत ज़्यादा रिलीजियस हैं और जो बहुत ज़्यादा हमारे आप कह रहे हैं कि रिलीजन के बहुत क्लोज़ हैं और फॉलो करते हैं, उनके लिए थोड़ा सा चैलेंज है कि वो सैयद नाम को बहुत जैसे रिस्पेक्ट करते हैं, क्योंकि सैयद इटसेल्फ रिलीजियसली बहुत बड़ा नाम है और जहाँ जाके कनेक्ट होता है आप सब लोग को पता है, ऑडियंस को भी पता होगा, व्यूवर्स को भी पता होगा।
नहीं नहीं ऐसा ही हुआ। ओ हाँ। हम्म।
तो वहाँ आके थोड़ा चैलेंज होता है। जैसे अभी रिसेंटली जब मैंने जियो टीवी पे दिया तो उन्होंने कहा नहीं हम इस नाम को वैसे नहीं लिखेंगे, हम एंड में जाके लिख देंगे क्रेडिट्स में, पर जब हम टाइटल डाल रहे होंगे तो हम सैयद फ़हद वैसे लिखेंगे क्योंकि अच्छा ये इत्तेफाक से ये ये पूरे बीस साल मेरा जो करियर है उसमें फ़र्स्ट टाइम ये हुआ है कि किसी ने ऐसा बोला।
It's स्पिरिचुअल का आ गया ना।
अब तक किसी चैनल ने या किसी बंदे ने, क्योंकि ज़ाहिर बात है हम लोग का mind over the period of time हम लोग इतने डेवलप तो हो चुके हैं कि हमने एक्सेप्टेंस शुरू हो गई है चीज़ों की ना।
हम्म।
आ, दो आप रिलीजियस हैं बट मैं कोई रिलीजियस सेंटिमेंट्स तो नहीं हर्ट कर रहा, मैं किसी गनाउज़ुबिल्लाह या गॉड फॉरबिड किसी प्रॉफिट के बारे में या किसी आपके सहाबा के बारे में या कोई रिलीजियस कोई पॉइंट के बारे में या कोई आपके लिए फतवे के बारे में तो नहीं कोई बात कर रहा। मैं तो अपने एक नाम है और नाम को मैं सैयद फ़हद लेके चल रहा हूँ। अगर कहीं पे ये बात हो कि मैंने सैयद को ही चेंज कर दिया तो आप कह सकते हो तो सैयद था कास्ट में या सैयद था फैमिली वाइज ने नाम फ़र्ज़ करे शेन रख लिया या शॉन रख लिया या अब्दुल बकर या कोई भी ऐसा कोई नाम रख लिया, लोग करते हैं।
हम्म। करते हैं जैसे अशफाक है वो, वो मैंने देखा है उसका फाक कर दिया वो फ़हाद करते तो फ़हाद कर फाह कर लेते हैं इस तरह से कुछ करते हैं।
जी जी, बहुत लोगों ने किया हुआ है। जैसे मैं बहुत लोग को जानता हूँ, उन्होंने शॉर्ट नेम्स रख दिए हैं, जैसे बैट और इस तरह के जो नाम उनका कुछ और ही होगा, तो वो बहुत छोटे छोटे।
हम्म।
लेकिन मैं मैंने ये सोचा कि नाम चेंज नहीं करना चाहिए, नाम की अपनी एक वैल्यू है और वो आपकी आइडेंटिटी है। बट ये है कि हाँ मैंने एक नाम की थोड़ी सी स्पेलिंग चेंज की जी, और ये हंड्रेड परसेंट ये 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 सामने वाले के ऊपर है ना।
स्पेलिंग है साउंड तो सेम है लेकिन साउंड तो सेम है।
देखें सामने वाला इसको कैसे प्रोनाउंस कर रहा है। अब मैं उनको ये तो नहीं बोल रहा कि आप उसको कायद बोलो, caiyad बोलो, मैं तो उसको यही बोला ना सैयद फ़हद नाम है मेरा।
लेकिन शायद आपकी पर्सनैलिटी को देख के वो फील आउट कर लेते क्योंकि जैसे मैं एक और सवाल मेरे दिमाग में था जब मैं आपसे मिला तो आपके हाथ पे भी कुछ लिखा हुआ है तो वो शायद कहते हैं कि यार नाम इसका ये है या तो इसने क...
जी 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 तो आप आप चाहें तो मैं दिखाऊं कैमरे के ऊपर।
चेंज मैं हाँ हाँ दिखा दे दिखा दे।
जी जी, तो मेरे पास मेरे बॉडी पे काफ़ी टैटूज़ हैं। तो ये एक एक टैटू ये है, फिर अच्छा ये टैटू जो है ये चाइनीज़ में बना हुआ है, इसका साइन, ये साइन है चाइनीज़ में जिसको कहते हैं किंग। अब ये एक हिंदी के अंदर एक स्क्रिप्ट लिखी हुई है, इसमें कहते हैं ज़िंदगी अच्छी है।
हम्म,
और फिर जी नहीं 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 जी, गर्लफ्रेंड तक तो पहुँचे नहीं पूरी लाइफ में।
हाँ अच्छा मैंने कहा शायद कोई गर्लफ्रेंड का नाम आएगा।
आ, ये एक नेपाली में एक फ्रेज़ लिखी हुई है जिसमें कहते हैं एक्सप्लोरर।
हाँ।
और फिर मतलब और बहुत सारे टैटू मेरे बने हुए हैं। ये मेरी डेट ऑफ बर्थ है इधर रोमन के अंदर। तो मतलब इस तरह के मेरी
अबे डेट ऑफ बर्थ लिख दिया आपने, बता दिया पब्लिकली, वो किसी दिन कोई आपकी डेट ऑफ बर्थ करके आईडी वाईडी हैक ना कर ले यार।
जी नहीं, अब डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्टली इसमें year of year of birth नहीं है, ईयर ऑफ बर्थ नहीं है, बट आप कह लें कि
दिखाएं तो सही। ए, एयर एयर से अच्छा वैसे समझ नहीं आता आपको।
ये रोमन में पच्चीस March actually twenty twenty fifth of March, but इसमें ईयर ऑफ बर्थ नहीं है। और जहाँ तक गर्लफ्रेंड की बात है तो मुझे जॉन एलिया का शेर याद आता है इस बात में कि पूरी ज़िंदगी इश्क करते हुए निकल गई लेकिन आज तक कोई अपना नहीं मिला।
हाँ, ये अच्छा किया
तो मतलब
आपने नाम भी तो नहीं लिखा ना उसका, नाम लिखते तो मिलती ना।
नहीं तो नाम उसी का लिखे ना, जब मिलेगी नाम ही, जब वो है ही नहीं कोई लाइफ में तो ऐसा।
आपने विजुअलाइजेशन में पढ़ा है कभी कि विजुअलाइजेशन कर लेते हैं तो फिर वो हमें वो चीज़ मिलती है?
जी आ, मैं उस अभी इत्तेफाक से ना ज़िंदगी ने मुझे वो विजुअलाइजेशन तक का मौका नहीं दिया।
तो एक
मैं अपनी लाइफ में इतनी चीज़ों में बिज़ी रहा हूँ और रहा, अभी हूँ ते कि मुझे ये लगा कि ज़िंदगी में मतलब देखिए ये मैं समझता हूँ बड़ा ज़रूरी एसेंस है लाइफ का, यू नो इश्क और रिलेशनशिप और आपका एक पार्टनर होना आपकी मर्ज़ी का, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है लाइफ में। और मैं कहता हूँ मैं नहीं इसके अगेंस्ट नहीं हूँ, मैं तो उसके फेवर में हूँ। बट चैलेंज हमेशा ये रहा है कि आपको अपनी मर्ज़ी का पार्टनर मिलना और आपको अपने मुताबिक पार्टनर मिलना, ये समझें बहुत लोगों का डिलेमा है और बहुत लोगों का इशू है। तो ये तो मतलब इम्पॉसिबल।
ये तो है डेफिनेटली।
जी जी एक्सप्लोरर
इसमें आपने कहा था एक और वर्ड देखा था, आपने कहा था एक्सप्लोर द वर्ल्ड, और आपने शायद फिफ्टी प्लस कंट्रीज, तो वो आपने इस पहले लिखवाया या बाद में इधर लिखवाया है?
52 अभी मैंने ये अभी मेरे लास्ट जो मेरा नेपाल का ट्रिप था, जो आप कह सकते हैं प्रोबेबली फोर्टी नाइन्थ था ट्रिप, फोर्टी नाइन्थ कंट्री, उस वक्त लिखवाया हुआ था।
हम्म हम्म।
फिर उसके बाद मैंने फ़िलीपींस भी गया, फिर मैं कंबोडिया गया, फिर मैं लाओस गया। लाओस एक्चुअली दुनिया में सबसे ज़्यादा वो कंट्री है जिसमें
और ये सब आप सॉरी मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन ये भी बताएंगे Pakistani passport पे था सारा?
जी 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 Pakistani
ये ये यहाँ से बताएं ना कि यार ये सारे मैंने विजिट किया Pakistani passport पे, और कहाँ कहाँ विजिट किया आपने?
जी जी जी। तो Pakistani passport जब नाम आता है ना, वहीं पर ही मुझे थोड़ा सा ना एक तो हंसी भी आती है और फिर बड़ा यू नो शर्मिंदगी भी होती है कि बहुत आप कह लें मतलब लिटरली Pakistan का passport is the weakest passport.
हाँ हाँ।
आप कहीं भी जाके इसको सर्च करेंगे, दुनिया में सबसे वीक passport जो है ना वो Pakistani passport है। अब Pakistani passport पर ट्रैवल करना it's itself is a challenge. मतलब सबसे पहले तो आप वीज़ा अप्लाई करने जाएँ तो कोई भी मुल्क आपको, बहुत कम कंट्रीज़ हैं जो आपको चार दिन में पाँच दिन में वीज़ा देती हैं, बट मोस्टली जो कंट्रीज़ हैं वो दो हफ्ते तीन हफ्ते आपको आराम से रेस्ट करवाती हैं, आराम करवाती हैं कि घर पे आराम करें, तीन हफ्ते के बाद आपको ख़त मिलेगा जिसमें आपका वीज़ा का इन्फॉर्मेशन होगी।
इतनी आराम से नहीं था लगाती है, हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है।
तो इस तरह का सिलसिला है। अब वो जो वीज़ा आप अप्लाई कर रहे हैं उसके ऊपर आप देखें कि पीछे कितना प्रोसेस है ना, वो इट्स नॉट लाइक कि आप एम्बेसी में गए और आपने एम्बेसी को बोला सर आप मेरे एक वीज़ा प्लीज़ अप्लाई करना चाहता हूँ। आपको अपना बैंक स्टेटमेंट तैयार करना है, आपको अपनी ट्रैवल हिस्ट्री तैयार करनी है, आपको अपना पूरा जो बैकग्राउंड है उसको इतना स्ट्रॉन्ग बनाना है कि जब आपके पेपर जाएँ, अब वो कैसे हो सकते हैं कि आपको अच्छी कंपनी में काम कर रहे हो, आपको एनओसी मिलेगी वहाँ से कि जी हाँ मैं इसको अलाउ करता हूँ ट्रैवल करने के लिए। आपका बैंक स्टेटमेंट स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, फिर आपके टिकट बुक होने चाहिए, अब आपके वीज़ा होटल बुक होना चाहिए। ये सब चीज़ों के साथ आप जा रहे होते हैं तो आप ऑलरेडी इतनी कॉस्ट और इन्वेस्टमेंट कर चुके होते हैं और आपको वहीं पर एक फेयर होता है कि खुदा ना खासा रिजेक्ट हुआ तो मेरा तो पूरा मतलब काम ख़राब हो जाएगा।
अच्छे हाँ। खराब हो जाता है और करते भी हैं ये।
तो वो एक बड़ा जी, और passport वीक है ना, देखिए एक इमेज जो है, अब मैं जैसे 52 countries गया हूँ, अगर मैं आपसे बात करूँ, स्विट्ज़रलैंड गया हूँ, जर्मनी गया हूँ, बेल्जियम गया हूँ, नीदरलैंड गया हूँ, क्रोएशिया गया हूँ, रोमेनिया गया हूँ, स्लोवाकिया गया हूँ, स्लोवेनिया गया हूँ, ऑफ कोर्स Pakistan है, फिर यूएई है, बहरीन है, कतर है, ओमान है, फिर फिलीपींस है, सिंगापुर है, थाईलैंड है, फिर आपका लाओस है, कंबोडिया है, फिर इसके अलावा अफ्रीका में मैं गया हूँ, आपका सेशल्स है, मॉरिशस है, इजिप्ट है, मोरक्को है, फिर आपका तंजानिया है, कीनिया है।
हम्म।
और मतलब जब मैं इतनी सारी कंट्रीज़ मैंने ट्रैवल किया, सबसे बड़ा चैलेंज क्या था कि आपको बाहर एज अ Pakistani रिकग्नाइज नहीं करता कोई। मेजॉरिटी ऑफ द countries को पता ही नहीं है कि Pakistan एग्जिस्ट करता है और है कौन। और जिनको पता है उनके सामने Pakistan का नाम ऐसा है कि जैसे आपके सामने आप फ़र्ज़ करें कि आप बोलें कोई आपने बहुत बड़ा दुनिया का नामवर समझे जो मशहूर हैं ओसामा बिन लादेन ला के खड़ा कर दिया, मतलब वो उनको जी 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 और उनको लगेगा कि बस अभी अटैक होने वाला है मेरे पे।
ऐसा ही है। हाँ वो बुलेट प्रूफ जैकेट के साथ आ गया है। कुछ
तो वो वो Pakistani सुन के ना कई दफ़ा तो मैंने देखा है लोगों ने बैकआउट किया है। और फिर Pakistani passport के साथ ना माशाल्लाह अल्लाह ताला ने स्किन भी ब्राउन दी है। अब वो ब्राउन स्किन भी माशाल्लाह पूरी दुनिया में ऐसी मशहूर है कि भाई ये आए हैं तो कुछ करके जाएंगे। वो बोलते हैं ना, शक्ति कपूर का एक डायलॉग था फिल्म में कि मैं आया हूँ तो कुछ लेके जाऊँगा, तो वो वो हाल है, अंदाज़ अपना अपना में था उनका एक डायलॉग ना।
हम्म। <laughs>
तो ये हाल है कि लोगों को ये लगता है कि ये ब्राउन स्किन है तो ये डेफिनेटली कोई ना कोई चोरी करेगा। अब इत्तेफाक से क्या हुआ, रिसेंटली बहुत सारे लोगों ने जो वॉर्स हुई हैं या इमिग्रेशन हुई है या क्राइसिस हुए, उस पर लोगों ने जो बॉर्डर पे जाके चीज़ें की है ना कि बैठ गए हैं वहाँ पर रहना शुरू हो गए और क्रॉस कर रहे हैं लीगली बॉर्डर्स, उससे भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ ना। ज़ाहिर बात है, अब आप किसी भी कंट्री में, लेट सपोज ये आपकी टेरिटरी है, इसमें कोई बाहर का बंदा आएगा, जैसे आपके मोहल्ले में भी कोई बाहर का बंदा आता है वैसे ही अलर्ट हो जाते हैं क्यों आया है, ये क्या पर्पज़ है इसका।
डेफिनेटली ऐसा ही है।
तो ये दूसरे मुल्कों में है और हम बहुत कंट्रीज़ हैं। अब Pakistan में वो अभी रिसेंटली वो शाहरुख खान साहब की मूवी भी आई थी डंकी, और डंकी एक बहुत पुरानी माशाल्लाह फैसिलिटी है जो हमारे Pakistani तो बहुत और इंडियंस भी बहुत यूज़ करते हैं इसको, और ये अभी भी कर रहे हैं।
हम्म। बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अभी भी यूज़ करते हैं।
क्योंकि देखें आपको अगर मैं बोलूँ कि आपको अगर लंदन जाना है, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि आपको फ़र्ज़ करें प्रिपरेशन करनी है, बैंक स्टेटमेंट लाना, वो ही आपके पास नहीं हो सकता।
हम्म।
इमेजिन करें ना, अगर आप ये काम एक पर्टिकुलर रिमोट एरिया से कर रहे हैं, गांव से कर रहे हैं, चलें शहर में कराची और लाहौर इस्लामाबाद वगैरह या कोई भी इंटरनेशनली आप कोई दुबई वगैरह की बात करें, कोई भी मुल्क, उनके पास रिलेटिवली होगा।
हम्म।
बट अगर आप बात करें कोई रिमोट एरियाज़ की, पंजाब के कोई गांव में चले जाएं या सिंध के कोई गांव में चले जाएं, तो उनके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं होगा, डॉक्यूमेंटेशन नहीं होगी, हो सकता है तालीम भी ना हो, उनको ये पता भी ना हो फॉर्म कैसे भरना है, उनको ये भी नहीं पता कि वीज़ा फॉर्म क्या है।
उनको प्रोसेस का नहीं पता होगा। आप उस उस टाइम पे उनको कोई ऐसा बंदा मिल जाए जो उनको ये बोले कि भाई मुझे आप छः लाख रुपए दो, आठ लाख रुपए दो, मैं आपको उस यूके पहुंचा दूंगा या अमेरिका पहुंचा दूंगा, उसके लिए तो समझे ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। वो तो बोलेगा भाई प्लीज़ ये लो छः लाख रुपए, ना मुझे फॉर्म भरना है, ना मुझे डॉक्यूमेंटेशन भरनी है, ना मुझे इंटरव्यू देना है। लोगों को वो भी तो फेयर होता है ना, मुझे इमिग्रेशन को फेस करना है, इंटरव्यू देना है, मुझे बॉर्डर पे जाके जब मैं इमिग्रेशन पे पहुंचूंगा एयरपोर्ट पे, वहाँ जाके मुझे एक इंटरव्यू देना है, वहाँ मुझसे सवाल जवाब होंगे, मुझे डॉक्यूमेंटेशन बनाने हैं। मैंने तो अपने साथ जब मैं एम्बेसीज में गया हूँ, मैंने लोगों को लिटरली स्वेट करते देखा है कि बिल्कुल इतने नर्वस होते हैं कि बिल्कुल वो परेशान हो जाते हैं कि क्या हो रहा है, मतलब वो इतने स्वेट कर रहे होते हैं नर्वसनेस की वजह से। तो ये इटसेल्फ बड़ा चैलेंज है लोगों के लिए कि जाके ये प्रोसेस करना। तो डंकी तो आप समझें पूरी दुनिया में एक बड़ा मशहूर है कॉन्सेप्ट, और शाहरुख खान ने उसको मज़ीद उजागर किया इस कॉन्सेप्ट को, जो एक डेफिनेटली एक अच्छा टॉपिक था और लोगों को पता होना चाहिए था।
एक
बट आप नहीं समझते कि कितना डेवस्टेटिंग है ये कि आप उस जर्नी को अगर देखें ना, मैं समझता हूँ उस फिल्म में और उसको डेप्थ में लेके जा सकते थे, उसको इतना डेप्थ में नहीं कवर किया उन्होंने।
हाँ इतना नहीं लेके गए, बिल्कुल सही करें
बहुत, मैं कहता था इसको आप बहुत सारे सेंसिटिव पॉइंट्स को टच कर सकते थे, उन्होंने बहुत बेसिक रखा उसको और बड़ा बेसिकली बता दिया कि जी आप इतने दिन रहे। उन्होंने उसको मोर फैसिनेशन की तरफ ले गए और दिखाया कि जी चले उसके बाद उधर भाग रहे हैं, उधर चल रहे हैं। उसके अलावा अगर वो उसको मज़ीद डिटेल में दिखाते कि लोगों का क्या स्ट्रगल है, कि वो खाना कैसे खा रहे हैं और क्या खाना मिलता है और किस तरह से जैसे वॉशरूम की फैसिलिटीज़ हैं और किस तरह से वो मैनेज करते हैं और अपने कपड़ों को और अपनी हाइजीन को, तो लोग मेरे ख्याल में आप समझे रो रो के परेशान हो जाएंगे। Donkey is not easy thing. आप उसके बारे में पढ़ेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फिर जो बॉर्डर्स पे भागना है, छुपना है, जो मिट्टी के अंदर जाके डेजर्ट में छुपना है, फिर पानी के अंदर जाना है, मतलब एक अपनी, और लोगों की इतनी ड्रिल भी नहीं होती। ये नहीं कि आपकी बाकायदा ट्रेनिंग हो रही है और आपको फिर उस तरफ लिया जा रहा है, ये आप खुद ऑन ऑन द स्पॉट या एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि आपको अगर आप जंप करो पानी में, आप बोल रहे हैं मैंने उस ज़िंदगी में स्विमिंग नहीं की, तो आपको करना है, जंप मारनी है, उसके अलावा ऑप्शन ही नहीं, गोली लगने वाली है फिर आपको। तो ये तो हाल है। और लोगों को प्रिपेयर इसी वजह से आप देखें ना, डंकीज़ में अगर आप पूरी हिस्ट्री निकालें, हमेशा लोगों की मौत ही मौत है। मतलब एक अनलिमिटेड लोगों की, मतलब जो पानी में गिर के बह के मर गए, जो बॉर्डर्स पे मर गए, जो स्टार्विंग से मर गए, यानी कि भूख से मर गए, एक लंबा मतलब हज़ारों के अंदर वो नंबर्स हैं।
ऐसा ही है।
क्या वो नंबर इंसानियत के अंदर काउंट नहीं होते? लोगों ने तो पैसे बना लिए, एजेंट ने तो अपने पैसे बना लिए, एजेंट को तो पैसे पहले ही मिल गए, लेकिन जो लोग मरे उनकी क्या कंपनसेशन है, उनकी लाइफ की क्या वैल्यू, इस पर तो आज तक किसी ने बात ही नहीं की।
वो तो पैसे बना के नहीं। हम्म।
ये तो अपने में एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन इशू है कि आपने जो इलीगल माइग्रेंट जो जा रहे हैं उनके लिए क्या किया। अब बॉर्डर्स पे जो लोग पहुंच जाते हैं, जो कैंप्स में रहते हैं, तो उनके लिए तो चले बहुत सारी गवर्नमेंट्स हैं, बहुत सारी एनजीओ हैं जो आके उनको सपोर्ट करती हैं, पर जो इस प्रोसेस में जा रहे हैं डंकी को, इनको कौन करता है? कोई नहीं करता।
कोई भी नहीं देखता। और हमारे लिए भी समझ लें ऐसे ही passport की वजह से कि हमें भी इतनी स्ट्रगल ही करनी पड़ती है समझ लें।
कि पूरा डॉक्यूमेंटेशन इतनी है उसके बाद वो एक क्लिक पे बोलते हैं नो।
जी जी जी। आ, आप इमेजिन नहीं करें जो ट्रीटमेंट मिलता है ना इमिग्रेशन के अंदर जब मैं आ,
वो सिंपली कहते हैं नो। आप कर ले सवाल उनसे।
नो के अलावा जब वो आपको बुलाते हैं ना इन अ सेंस अब मैं लाइन में लगा हूँ कि स्टैंप लगा के मुझे एंट्री करनी कंट्री में तो वो फिर आपको पहली लाइन से बाहर कर देते हैं।
हाँ। हाँ कंट्री में वो तो बहुत ख़तरनाक है। वो यूरोपियन
वो कहते हैं जी वो कहते हैं जी आप इधर आ जाएँ।
यूरोप में मेरे साथ हुआ था मुझे याद है।
जी।
वो ऐसे पूछते हैं कि कहाँ जा रहे हो।
जी।
अच्छा मुझे तो ये भी याद है कि थोड़ा सा ऐसी मेमोरी शेयर करता हूँ।
जी।
जब हम निकल रहे थे यूरोप से बाहर निकल रहे थे तो अलग से तो पूरा पूछ रहा था कौन कौन सी कंट्री गए हो कितने दिन रुके हो क्या खाया है क्या पिया है कितने बजे कहाँ बैठे हुए थे तुम। तो मैंने बोला यार ये तो हमें याद भी क्योंकि मैं था मेरे बराबर में दोस्त था कहते यार ये तो याद भी नहीं सात चौदह दिन का खाना मैंने क्या खाया था।
जी।
कहता अच्छा तुमने जो फिफ्थ सितंबर में थे क्या खाया था?
जी जी। ये ऐसा ही है। और आप आपको मैं यही इंसिडेंट बताऊंगा जापान के अंदर जब आप जाते हैं ना तो जापान आपसे ना पूरा अच्छा इत्तेफाक से मैं प्रिपेयर नहीं था।
मतलब भाई
जब मैं जापान के मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी थे जापान की एम्बेसी के लिए। अच्छा जापान की अच्छी बात यह है कि Japan is the only country जो मेरे हिसाब से जो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से हो सकता है शायद कोई और भी हो Pakistan को बहुत इज़्ज़त देती है और ये वाहिद कंट्री है जो आपको वीज़ा देती है बगैर पैसों के। इवन इवन नेपाल के अंदर आप जाते हैं नेपाल जी नेपाल आ, वो Pakistan की गवर्नमेंट का एक अच्छा इत्तेफाक से बहुत सालों पहले back in I think seventies और एटीज़ में क्या था कि इनकी आ, Pakistan के बहुत सारे लोग जापान जाते थे और जापान के बहुत सारे लोग यहाँ आते थे urdu सीखते थे और urdu बहुत मशहूर लैंग्वेज थी जापान में लोग सीखते थे।
हाँ बगैर पैसों के? हम्म
आपने एक टाइम भी देखा होगा बहुत सारी Pakistani फ़िल्में जो हैं वो जापान में शूट भी हुई हैं।
ऐसा ही है।
एक गाना भी था जापानी गुड़िया को जिस तरह से था तो वो बहुत मशहूर था Pakistan में एक टाइम में बैक इन सेवेंटीज़ एटीज़ मतलब मैंने भी सब चीज़ें सुनी और पढ़ी हैं ओवर द पीरियड टाइम. तो जापान ने बहुत इज़्ज़त देते हैं लोगों को और पाकिस्तानियों को ज़्यादा और उसकी वजह कि बहुत सारे पाकिस्तानियों ने जापानीज जापान जाके शादी भी की हुई है उनके बिजनेसेस भी हैं। तो जापान में आपको वीज़ा फ्री मिलता है। अब जापान का एक प्रोसेस था कि आपको ये बताना है कि आप कितने दिन के लिए जा रहे हैं और कितने दिन में आपका स्केड्यूल क्या है। अब इत्तेफाक से ना मैंने वो तैयारी नहीं की हुई थी और जापानीज़ नाम याद करना मतलब नागासाकी और क्योटो और इस तरह की जो चीज़ें हैं और उस उसके अंदर जा जा के आप लोग जगहों के नाम के मैंने कहाँ रहना है अकी अबारा अकी अबारा इस तरह के जो नाम थे मैंने कहा यार मैं कहाँ से याद करूँगा।
हम्म मुश्किल नाम होता है।
अब वो जब मैं बैठा हुआ था ना मेरे सामने किसी का इंटरव्यू हो रहा था तो उसने जब उससे वो सवाल हुआ कि जी आप जब जा रहे हैं आठ दस दिन के लिए तो आपका स्केड्यूल क्या है, तो वो बेचारा परेशान हो गया। अब मैंने वो तैयारी नहीं की थी तो मैंने क्या किया उसी वक्त इंटरनेट पे बैठ के अपना पूरा आठ से दस दिन का जो या मैं चौदह दिन के लिए गया था इत्तेफाक से हाँ चौदह दिन के लिए तो मैंने वो पूरा चौदह दिन का स्केड्यूल बनाया कि जी अब मैं आज इस वक्त टोक्यो के अंदर इस दिन मैं डिज्नी लैंड पे जाऊँगा, फिर इस दिन मैं टोक्यो के अंदर आपके जो टॉप स्काई स्काई टावर है उधर जाऊँगा, फिर इस दिन मैं क्योटो जाऊँगा, इस दिन मैं आपका क्या बोलते हैं दूसरे शहर आपके जाऊँगा, ओसाका, इस दिन मैं ओसाका के कैसल जाऊँगा। अब वो जगहों के पूरे पूरे नाम मैंने लिखे और वो फिर मैंने इंटरव्यू जब हुआ, उन्होंने मुझसे सवाल पूछा, आप कहाँ जा रहे हैं? मैंने इतने परफेक्शन से बोले, उन्होंने बोला, ये तो पूरा परफेक्ट इसको पता है और वीज़ा फ्री है। अब आ जाए सवाल जो आपका था इमिग्रेशन का इशू अब मैं जब आपने यूरोप की बात की तो मैं अपना यूरोप का एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैं जा रहा था स्लोवेनिया। अब स्लोवेनिया मशहूर है रॉबिन हुड की वजह से। रॉबिन हुड का नाम आपने सुना होगा कि बड़े हातिम ताई थे जो अपने लोगों से पैसा इकट्ठा करके लूट के जो भी था वो अपने लोगों को हेल्प करते थे।
हाँ हाँ। जी जी।
तो रॉबिन हुड के लिए बड़ा मशहूर था स्लोवेनिया और बहुत अच्छी जगह है स्लोवेनिया ना, यूरोप के अंदर जर्मनी के और क्रोएशिया के पास है। अब क्रोएशिया जब आप चले गए स्लोवेनिया जाने के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स नहीं है ज़्यादातर ना एयरलाइंस की। तो मुझे फ्लाई दुबई से मैं क्रोएशिया उतरा, मुझे क्रोएशिया भी जाना था बट मैंने क्या किया, क्रोएशिया बाद में देखूंगा। क्रोएशिया से फिर वैन होती है जो आपको स्लोवेनिया लेके जाती है एयरपोर्ट से डायरेक्ट, वो एयरलाइन की तरफ से होती है।
ठीक है।
तो जब मैं उस वैन में जा रहा था स्लोवेनिया बॉर्डर के ऊपर स्लोवेनिया के रोका गया। अब जब वो रुके तो मैं पहले ही समझ गया कि भाईजान मैं इकलौता Pakistani बैठा हूँ और मेरा यही बैंड बजने वाला है, तो मैं पहले जाऊँगा तो मेरे पीछे जितने बीस पच्चीस लोग हैं वो वेट ही करेंगे। तो let let all of them go, let all of them go through that process.
सही।
Once that goes through then I will go on my own and then we'll see कि क्या होता है। फिर जब मेरी बात आई तो आप लिटरली समझें वो बीस या पच्चीस लोग थे, वो आप समझें ओवरऑल दस मिनट के अंदर बस में आके वापस बैठ गए, बीस से पच्चीस लोग।
पंद्रह दस पंद्रह मिनट ठीक है हाँ।
मैं गया हूँ तो कम से कम पैंतालीस मिनट तक बस रुकी हुई थी। मेरे कपड़े पूरे उन्होंने बैग खोला, एक एक कपड़ा चेक किया, मेरी जो भी बुकिंग्स थी सारी चेक हुई। उन्होंने ये सब बोला कि आप कहाँ जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं। उन्होंने उन होटल्स पे कॉल की, मेरी बुकिंग्स कंफर्म की कि ये बुकिंग कंफर्म है। एयरलाइन कॉल करके चेक किया कि इसकी बुकिंग कंफर्म है। इमेजिन इतनी एम्बेरसमेंट, और वो 45 मिनट जब आप इमेजिन करें 20 से 25 लोग 10 से 15 मिनट में बस में हैं और एक वाहिद बंदा जो 45-50 मिनट से बैठा हुआ है, तो उन्होंने तो डिक्लेयर कर दिया था बस में अपनी इमेजिनेशन में कि ये बंदा तो टेररिस्ट है, ये पकड़ा गया है, इसके पास से कुछ निकल गया। डेफिनेटली ब्राउन स्किन तो थी, तो ब्राउन स्किन ने तो अपना जो काम करना था वो दिखाया कि हाँ भाई चांस तो है।
नहीं मैं
अब 45 मिनट जब आप रुके तो उन्होंने बोला तो कन्फर्म है इसका, तो मतलब आप समझें है होगा ना।
कुछ ना कुछ तो निकलेगा।
अब नेचुरली आप दूर से बैठ के देख रहे हैं और आप वॉच कर रहे हैं तो आपको कन्वर्सेशन का तो नहीं अंदाज़ा, बट आपको ये तो पता है कि कुछ ना कुछ तो हो रहा है। मतलब पैंतालीस मिनट तो बहुत बड़ी बात है ना। जब मैं पैंतालीस मिनट के बाद वापस उन्होंने मुझे रिलीज़ किया कि आप जा सकते हैं, तो आप यकीन करें मेरा जहन में ये था कि मैं अंदर जाके उनको क्या, लोगों को क्या एक्सप्लेन करूँगा। तो मेरे जहन में ये था कि मैंने जाते ही सबसे पहले झुक के माफ़ी मांगनी है। तो मैंने बस में एंटर होते ही पहले बड़े मोदबाना अंदाज में, बड़े जापानीज स्टाइल मैंने कहा जी sorry, I apologize because of me you got late, I really apologize.
अच्छा आपस में वो अपनी ममरिंग कर रहे थे, बात कर रहे थे कि क्या I could understand कि उनके जहन में क्या चला था।
उनके भी ऐसा ही होता है कि यार क्या वाकई में ये जो बोल रहा है वहाँ गया था या नहीं गया था एग्जैक्टली वो पूछ रहे होते हैं कि किस दिन तो कहाँ रुका था।
जी। जी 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 जी।
मैं डेफिनेटली इतना डेवलप कंट्री उनके पास डेटा होगा तो एक्चुअली वो दे थिंक कि यही घूमने गया था, ऐसा तो नहीं ये पीछे से कोई और चला गया उसके, कि अगर ये डिज्नी वर्ल्ड गया था तो डिज्नी वर्ल्ड गया था ये, इसको पता है किस दिन में गया था, क्योंकि आपकी मेमोरी में तो होगा ना, तो वो ही चेक करते हैं I think.
जी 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 जी। ऐसा ही है। और केसेस है ना? जी जी जी। और फिर बात ये कि हमारे माशाल्लाह मुल्क ने केसेस भी तो ऐसे बनाए ना, अभी आज ही मैंने कोई ख़बर पढ़ी, वो कैनेडियन Pakistani पीआई की कोई एयर होस्टेस थी, वो कनाडा गई और माशाल्लाह उनके जूते से कुछ खसूसी चीज़ें मिली।
हम्म।
तो ये आज की रिपोर्ट है। और फिर कुछ दिनों पहले एक खातून वहाँ पर स्लिप हो गई, फिर एक उससे कुछ दिन पहले इससे पीआई के माशाल्लाह हमारे कारिंदे जो हैं उन्होंने किया।
हाँ यही है।
तो इमेजिन करें, और ये कॉमन बात कॉमन बात है, मैं पीआई को टारगेट नहीं कर रहा, मतलब मैंने खुद पीआई में इंटर्नशिप की है, बट मैं कह रहा हूँ कि मैं किसी इदारे को भी टारगेट नहीं कर रहा, बट ये कॉमन इशू है हमारे मुल्क में ये सब चीज़ें करना।
होता ही है। ऐसा ही है।
हमारे मुल्क के लोग जो है ना वो शॉर्टकट्स के लिए मशहूर हैं। आप उनसे बोलेंगे ना ये रोड आप प्लीज़ सीधा जाएं और एक घंटे में आप यहाँ पहुँच जाएंगे, फिर वो आपसे पूछेगा कि यार एक सेकंड, ये जो साइड से रोड जा रही है और ये जो फुटपाथ जा रही है और ये जो टूटी फूटी सड़क है और जो भी है, मुझे लगता है कि मैं इससे आधे घंटे में पहुंच जाऊंगा, तो वो उस पर उतर के वो गाड़ी का तो बेड़ा गर्क करेगा अपना, लेकिन वो चलता रहेगा और लोगों को भी तंग करेगा, हॉर्न भी बजाता रहेगा।
कोई शॉर्टकट। <laughs> जाएगा।
तो हमारे यहाँ समझें ये चीज़ बहुत है कि हर काम जल्दी करना है, मतलब आप रोड पे ऐसे लगता है कि लोग को आज ही जाना है, मतलब कोई लाइफ एंड डेथ वाला सिनेरियो है कि आपने अगर नहीं पहुंचे तो दस मिनट के अंदर या दस सेकंड के अंदर किसी ने खुदा ना खास्ता किसी की डेथ होने वाली है।
जल्द।
ऐसे गाड़ी चलाते हैं।
संडे को मेरे पास मैं आपको स्टोरी बता दूँ, संडे को मेरे पास podcast में एक आया था कैलिफोर्निया से ना रिसेंटली, तो बोला देखा था, तो कह रहा है यार लोग क्या क्या स्नेक इस हाँ कुछ थे, तो स्नेक लेवल पर आपके क्या गेम चल रहा है यहाँ, तो ऐसा लगता है सड़कों पे कोई सारे सांपों के, वो एग्जैक्टली वर्ड मुझे नहीं उसका याद आ रहा है, स्नेक्स प्लेइंग, वो उसका तो गोरा था तो उसकी प्रोनाउंसिएशन भी ऐसी थी, तो कह रहा है यार ऐसा लग रहा है यहाँ पे सारे गेम खेल रहे हैं।
जी जी मैंने देखा था वो, जी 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 वो I think Rehan अल्लाह वाला साहब के साथ बड़े कनेक्टेड है। जी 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 मैं ड्राइव नहीं करता यहाँ पे ना, मैं जिग जैग जिग जैग कुछ पावे। जी जी ऐसा ही है।
तो मैंने कहा भाई ऐसा ही होता है यार, ऐसा नहीं है। अच्छा
और यहाँ पे सबसे बड़ी बात ना, लोगों के अंदर सेंसिटिविटी नहीं है, हसासियत नहीं है, लोगों को ये पता नहीं है क्या मसला है, लग गई तो क्या, मतलब ये बात होती है लग गई तो क्या, तो क्या हो गया, क्या मसला है, मतलब क्या करना है, मारना है।
लग गई लग गई, हो जाएगा हो जाएगा, देख लेंगे देख लेंगे देख लेंगे।
तो ये भाई तुमने किसी को गाड़ी मारी है, उस बेचारे का नुकसान हुआ है, जन एक ह्यूमैनिटी तो रखो और बेसिकली लोगों से माफ़ी तो मांगो कि भाईजान I am very sorry कि आपको लगी है, माजरत, मैं आपको कुछ कंपनसेट कर सकता हूँ इसका। वो अगर आपको बोले प्लीज़ भाई कोई मसला नहीं, सॉरी आप चले जाओ, then it make sense. But मैं आपको एक अपना इंसिडेंट बताता हूँ। मैं रिसेंटली आपकी एक सुपर मार्केट यहाँ पे इम्तियाज़ में खड़ा हुआ था शॉपिंग करके, लड़की थी बेचारी, वो आई बेचारी बच्ची, आ, मेरे ख्याल में एज होगी अट्ठारह उन्नीस साल कुछ उनकी, पीछे से आके ना उन्होंने मुझे बम कर दिया ट्रॉली।
अच्छा कर दी, वो ट्रॉली मुझे लगी हुई है, बम तो कर दी उन्होंने मुझे, अब वो ट्रॉली मुझे चिपका के खड़ी है, तो मैं पलट के उनको देख रहा हूँ।
हम्म हम्म।
अच्छा मैं देखता रहा। अच्छा वो अपने भाई से बात करी, इग्नोर टोटली इग्नोरेंट थी कि क्या हो रहा है, उनको पता ही नहीं। थोड़ी देर में वो पलटी, उन्होंने मुझे देखा, तो मुझे देख रही कि मैं उनको क्यों देख रहा हूँ। तो मैं, अच्छा उन्होंने एक्सप्रेशन ऐसे थी जैसे क्या क्यों देख रहे हो, मतलब एक्सप्रेशन से ही बोला नहीं। तो मैंने उनको बोला मैडम आपने मुझे ट्रॉली मारी है। अच्छा ओके। तो मैंने कहा आपकी ट्रॉली अभी भी मुझे लगी हुई है। ओ, कहीं पे उन्होंने सॉरी का वर्ड यूज़ नहीं किया, कहीं उन्होंने माजरत नहीं की। तो मैंने बोला Pakistan, और ये बड़ी कॉमन प्रॉब्लम है। देखें touching touching to a human being एक बड़ा सेंसिटिव चीज़ है कि आपको कोई आके ऐसा टच करे है, क्यों? और ये लोग बड़ा बुरा मानते हैं, स्पेशली आप बाहर के मुल्कों में जाएं, आप किसी को रैंडमली, हमारे यहाँ क्या है कि आप यहाँ पर कहीं भी खड़े हो ना, लोग नॉर्मली आके आपके साथ बिल्कुल इतने चिपक के खड़े हो जाएंगे जैसे कोई बात ही नहीं है।
हम्म
मतलब मैं कहता हूँ यार, मैं लिटरली कई दफ़ा लिफ्ट में जा रहे हैं, पीछे से धक्का दे दे के आगे चले जाते हैं।
हाँ हाँ।
कहीं आप दुकान पे खड़े हैं, कोई भी शॉप पे, आपके साथ ऐसे चिपक के आके आपके हाथ पे हाथ रख के, कोई मोबाइल शॉप पे खड़े हैं, आप कोई भी खड़े हो जाएंगे। ये सेंस नहीं कि भाई क्यों, मैं आपका कौन हूँ भाई कि आपने कैसे मुझे आके मेरे हाथ पे हाथ रख के खड़े हो, और मतलब कुछ कोई
हो जाएगा इंशाल्लाह, ऐसा ऐसा हमारे मुल्क में भी जाएगा।
जी जी जी
अच्छा phahad भाई, एक सवाल था जो हमारे भाई एडिटर भी कर रहे थे, मैं चाहता हूँ रिकॉर्डेड पे आ जाए।
जी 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 प्लीज़ प्लीज़
तो सबसे पहले तो उनका मेरा ख्याल है कुछ अल्फाज आगे पीछे हो जाए तो आप एडिट कर लीजिएगा उसको।
जी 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 जी
वो कह रहे थे कि media, कॉर्पोरेट लाइफ और इंडिविजुअल में क्या फ़र्क था कि आप कॉर्पोरेट लाइफ पे भी गए फिर media में भी थे, तो मैं चाहता हूँ वो रिकॉर्डेड में रहे मेरे पास।
जी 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 नहीं बिल्कुल अच्छी अच्छा पॉइंट रेस किया उन्होंने। एक्चुअली बात यह है कि देखिए आदमी के पास हमेशा से बात हुई है कि आदमी के अंदर आ, बहुत ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है, कोई भी जनरल, मैं अपनी बात नहीं करूँगा, हर आदमी के अंदर हमेशा ये बात हुई कि आदमी ने, एक इंसान ने अपना जहन को पूरा यूज़ नहीं किया, माइंड को कोई कहता आपने टू परसेंट यूज़ किया, थ्री परसेंट यूज़ किया पूरी लाइफ में। तो मैं ये थॉट प्रोसेस से बड़ा हो रहा था, तो मेरा ये था कि क्यों ना मैं अपने टाइम को यूटिलाइज़ करूँ। तो अब मैं इस बात को थोड़ा सा, इन भाई साहब की बात को थोड़ा सा बैक पीछे बैकवर्ड्स लेके जाऊंगा।
हाँ, स्टार्टिंग से लेकर जैसे एग्जैक्टली इनके शायद I think ये सवाल था कि कॉर्पोरेट सेक्टर में, ताकि हमारे पास एग्जैक्टली सवाल है, कॉर्पोरेट सेक्टर में, media में या इंडिविजुअल में कैसे है, और what is the difference between them कि अगर हम उस कैटेगरी में हम अभी एक वीडियो बना रहे हैं, हम media सेक्टर पे चले गए या कॉर्पोरेट सेक्टर में गए, तो वहाँ क्या डिफ्रेंशिएट आता है और हमें क्या क्या हायरार्की फॉलो करनी पड़ती है।
जी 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 आपने कैसे, मैं I understand तो मैं जी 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 तो देखें जी, मैं आपको थोड़ा सा बैकवर्ड लेके चलता हूँ, बैकवर्ड इन अ सेंस कि मैं आपको थोड़ा सा एक इसके हिस्ट्री देना चाहता हूँ जो मैं बात कर रहा था, क्योंकि देखें हमारे हमेशा से ये बात हुई है इस टॉपिक पे लेके कि आदमी ने अपना या इंसान ने अपना जहन यूज़ नहीं किया।
ठीक है।
वो क्यों बोलते हैं हमेशा कि वो इंसानों ने जो रिसर्च की है, साइंटिस्ट ने रिसर्च की, उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि हमारे यहाँ जितने भी ह्यूमन बीइंग हैं वो अपने जो मेंटल मेंटल कैपेसिटी है उसके हिसाब से काम नहीं करते, और वो मैक्सिमम जो यूज़ करते हैं three percent, four percent, five percent. तो ये मैं थॉट प्रोसेस से ग्रो अप हो रहा था, तो मुझे वो था कि यार ऐसा क्यों है और ऐसा क्यों है कि आदमी नहीं कर सकता। तो मैं जब मैट्रिक कर रहा था साइंस में और मैं क्रिकेट भी खेल रहा था दैट टाइम प्रोफेशनल क्रिकेट में खेल रहा था तो उसमें थोड़ा सा चैलेंज ये आ रहा था कि मुझे मेरा इंटरेस्ट नहीं था आगे साइंस में जाने का मज़ीद ना।
ठीक है।
और जो मुझे पता था कि एडमिशन्स मिलेंगे कॉलेजेस में वो साइंस के और वो तो मैंने फिर दोबारा मैट्रिक किया while I was doing my inter मैं इंटर भी एडमिशन ले चुका था इंटर मैंने कॉमर्स में एडमिशन लिया और मैंने फिर मैट्रिक भी कॉमर्स ही किया ताकि मेरी बेस भी स्ट्रॉन्ग बने। मैं डायरेक्ट जो इंटर कर रहा हूँ कि मुझे ऐसा मेरा थॉट प्रोसेस में था कि मेरी बेस स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो मैं शायद आगे जाके सक्सेसफुल नहीं होऊंगा। तो मैंने अपना मैट्रिक दोबारा प्राइवेटली कॉमर्स में किया, मैंने इंटर भी कॉमर्स में किया।
ठीक है।
जब मैं बैचलर्स करने गया बीबीए कर रहा था तो मैंने कहा बीबीए के बाद मेरे पास टाइम है, मैं जॉब भी कर रहा हूँ तो मेरे पास फिर भी टाइम है, मैं बी कॉम भी कर सकता हूँ। तो मैंने बीबीए करते करते बी कॉम भी कर लिया प्राइवेटली।
ठीक है।
अब ये तमाम चीज़ों को लेते हुए आ, मैं उस वक्त ऑलरेडी फील्ड में एंटर हो चुका था। मैं ऑलरेडी टी सी एस में जॉब कर रहा था, जो कॉर्पोरेट कंपनी है, Pakistan की बड़ी कोरियर कंपनी है, मैं उसमें जॉब शुरू कर चुका था। और शाम के अंदर मैं क्या करता था, रात के टाइम यानी कि आठ नौ बजे के बाद मैं अपने ड्रामों में एक्टिंग वगैरह करता था। तो मेरा media करियर भी साथ चल रहा था, मेरे कॉर्पोरेट करियर भी साथ चल रहा था, मेरा एजुकेशन भी साथ चल रहा था।
परफेक्ट।
अब उससे मेरा क्या हो रहा था कि मैं एक पूरी परफेक्ट ब्लैंड बन रहा था, क्योंकि आप जो पढ़ते हैं यूजली पढ़ने के बाद जब इम्प्लीमेंट करने जाते हैं मार्केट में, विच विच एवर इंडस्ट्री आपका है, कॉर्पोरेट या media, उसमें आप वो जो किताबों में पढ़ के जाते हैं वो फिर वो आप इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते ना, कि बहुत सारी बातें वो किताबों तक ही रह जाती हैं।
ओके। हम्म।
आप फिर बाद में बोलते हैं मैंने ये सब जो पढ़ा था वो आज आजकल मैं कोई एक मीम देख रहा हूँ कि जिसमें A plus square A two square रोज वाली आपने शायद देखी होगी, वो मैथ्स का बोलता है कि ये मैं कहाँ सर इम्प्लीमेंट करूँ जाके, मैंने पूरी लाइफ ये जो A plus B plus square और ये A plus M C square whatever जो है ये पढ़ा है और इसको मैं कहाँ इंप्लीमेंट करूँ।
ऐसा ही होता है। <laughs> देखा है। ये पड़ा है।
और ये ट्रू, ये हकीकत है। मैंने आज तक अलजेब्रा के जितने भी फॉर्मूले पढ़े या मैंने मैथ्स के जो पढ़े, मैंने आज तक लाइफ में तो इंप्लीमेंट नहीं किया प्लस माइनस व्हाटएवर मल्टीप्लाई के अलावा, उसके अलावा तो मैं पहुँचा भी नहीं आगे।
वो अच्छा बना रहे हैं, वो देखा है मैंने।
वो बहुत अच्छा है, मतलब मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा कि वो सर को कॉल करता है, बोलता है कि सर क्या बोलते हैं ये आपने जो उस दिन मुझे सिखाया था A plus M C square और फलाना, उसको मैं कहाँ इंप्लीमेंट करूँ लाइफ में, अब तक तो नहीं आया। तो और ये बात इसी वजह से ये था कि मैं जॉब भी कर रहा था, पढ़ भी रहा था, तो मैं पढ़ाई जो कर रहा था वो तो मुझे एक, एक अलग नॉलेज दे रही थी। उससे क्या हो रहा था कि मैं रियल लाइफ में जब जॉब भी कर रहा था कॉर्पोरेट के अंदर, तो मैं बहुत सारी चीज़ें और क्लेरिफाई कर रहा था।
हम्म।
सर मैंने आज ये पढ़ा है मार्केटिंग के अंदर, ये पर्टिकुलर चीज़ के बारे में, प्लेसमेंट के बारे में, प्रोडक्ट प्लेसमेंट के बारे में, ये हम कहाँ कर रहे हैं अपनी कंपनी में, मुझे थोड़ा सा आइडिया नहीं। तो मैं वो रियल लाइफ में उसी वक्त उस चीज़ को मॉनिटर कर लेता था, जज कर लेता था, तो मेरे लिए बड़ा अच्छा हुआ। Now coming back to corporate versus media कि क्या इन्वायरमेंट है। Media is a free environment ना, आप यहाँ पर media में काम कर रहे हैं तो कोई प्रोटोकॉल्स नहीं है, मतलब वैसे प्रोटोकॉल्स नहीं है, मैं ये नहीं कहूँगा नहीं है, मैं कहूँगा as as compare to corporate वो वो प्रोटोकॉल्स नहीं है आपके, वो हायरार्की नहीं है। अगर एक ड्रेस डिज़ाइनर को या लेट सपोज एक ड्रेस असिस्टेंट को डायरेक्टर से डायरेक्ट बात करनी है, कोई सवाल करना है, वो डायरेक्ट जाके कर सकता है। But in a corporate world एक जूनियर लेट्स से अकाउंटेंट को एक सीईओ से बात करनी है, he has to go to an accountant, then accountant has to go to the head of accountant, then head of accountant has to go to the assistant of the CEO, then assistant of the CEO will take an appointment and say कि okay sir will you be available to meet this gentleman. वो जाके दस दिन के बाद, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद, डिपेंड्स On the क्या बोल severity of the issue depends on the case फिर उसकी मुलाकात होगी। On the other hand media में आप दो सेकंड के अंदर प्रेस असिस्टेंट जाके बात कर लेगा। तो प्रोटोकॉल्स नहीं है, बहुत सारे बहुत सारी हायरार्की नहीं है।
बात करते हैं।
Media is a free environment corporate में आपको बात करने से पहले सोचना पड़ता है, आपको अल्फाज का चुनाव करना पड़ता है, आपको टाइम का चुनाव करना पड़ता है, आपको बाकायदा एक अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, आपको बाकायदा सराउंडिंग देख के बात करना पड़ती है। आपको एक एक चीज़ देख के इवन आप ईमेल टाइप करें तो आपको अपने एक एक लफ्ज़ को दस दफ़ा बात कहते हैं ना, ये बात क्यों बोलते हैं कि अपने ईमेल को, अपने लिखे हुए को कम से कम दो से तीन दफ़ा पढ़ो और गुस्से में कभी मत लिखो।
हाँ।
ये सब बातें इसलिए बोलते हैं कि आदमी बहुत कुछ लिख देता है और वो सेंड कर देता है उसको बाद में, इसीलिए टेक्स्ट मैसेज के अंदर भी ये पॉइंट बोला जाता है कि जब भी मैसेज लिखो आराम से पहले ठंडे दिमाग से लिखो, कभी भी हाई इमोशंस में मत लिखो, फिर आप उसको पढ़ो दो से तीन बार बिफोर यू सेंड, ताकि आपका बात भी सही तरह जाए और आपका लिखा हुआ भी सही पहुँचे।
करना।
तो ये कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट बड़ा वैलिड पॉइंट है जिसमें आप अपना ही लिखा हुआ, अपना ही चीज़ें जो आप बोलना चाहते हैं उसको दस दफ़ा रिव्यू करते हैं, सोचते हैं, प्लान करते हैं। media में नहीं है, media में आप जो चाहे आए बोलते हैं, दिल चाहे आपका। और पॉलिटिक्स का लेवल भी आप बात करते हैं ना, media में यूजुअली आपको पता चल जाता है मेरे आ, मेरे जो है, मेरा कंपटीशन किससे है या मेरे एनिमीज़ कौन है। वो आपको बड़ा बड़ा कॉमन है, media में पता चला है कि मेरा उस एक्टर से कंपटीशन है, मेरी जो टीआरपी जो मेरी आ रही है वो उसकी नहीं आ रही है, मैं जो podcast कर रहा हूँ और मेरे podcast के जो व्यू हैं और उसके क्यों podcast के व्यू, वो आपको पता चल जाएगा, क्लियर कंपटीशन है।
आइडिया हो जाता है।
कॉर्पोरेट में आपको ये नहीं पता चलता। कॉर्पोरेट में आपको बहुत सारे लोग, आपके बॉस ही और आपकी मैनेजमेंट ही आपको काट देगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। आप ये सोचते रह जाएंगे कि एचआर ने प्रॉबेबली किया होगा, या मैंने शायद कोई पॉलिसी फॉलो नहीं की होगी, या प्रॉबेबली मैंने कहीं क्लाइंट को खुश नहीं किया होगा। आप वो वो गुत्थी में ही वो सुलझाने में फंसे रहेंगे, आपको समझ ही नहीं आएगी, पूरी लाइफ नहीं समझ आएगी कि हुआ क्या है मेरे साथ।
हुआ क्या था?
तो corporate is a very complicated environment, a very very tricky environment as compared to media. Media is a very free environment, but I would say कि कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट में भी डिपेंड करता है कि आप फ़र्ज़ करें कोई शॉप के लिए काम कर रहे हैं या एक छोटे कंपनी के लिए काम कर रहे हैं या पांच लोग काम कर रहे हैं, आप उसको भी कॉर्पोरेट ही बोलेंगे और आप एक मल्टीनेशनल को भी कॉर्पोरेट बोलेंगे। अब उसका एनवायरनमेंट्स के अंदर बहुत फ़र्क है। तो लोग कहते हैं कि आपने कॉर्पोरेट के बारे में बोला, मेरी कंपनी में तो ऐसा कुछ भी नहीं होता, मेरे कंपनी में सब साथ बैठ के खा रहे हैं, मेरे बॉस तो चप्पल पहन के आ जाते हैं, मैं तो शॉर्ट्स पहन के घूमता हूँ।
बहुत फ़र्क होता हाँ।
तो वो भी बहुत डिपेंड करता है एनवायरनमेंट का ना कि आप कौन सी कंपनी के लिए काम करें। तो मेरा जो जो सारे पॉइंट है वो उन कंपनीज़ के लिए जो बहुत आप सारे मल्टी नेशनल्स कह लें, ये आपके लिए यूनिलीवर कह लें, आप कोई बड़े मल्टी नेशनल बैंक्स कह लें, आप पी एन जी कह लें, प्रॉक्टर एंड गैम्बल।
मल्टीनेशनल्स कह रहे हैं। हम्म। सोल प्रोप्राइटर नहीं होंगे इसमें सोल प्रोप्राइटर या प्राइवेट लिमिटेड्स है।
जी जी
प्राइवेट लिमिटेड्स भी समहाउ शायद वेरी करेंगी क्योंकि वो
जी जी ये ये, ये उस पर अप्लाई नहीं होती ना, क्योंकि हर हर कंपनी के फ़र्ज़ करें मैं अपनी कंपनी का एनवायरनमेंट अलग तरीके से लेके चलूँगा, क्योंकि मेरा माइंड सेट कॉर्पोरेट का भी है, media का भी है, फिर मैंने 52 countries ट्रैवल किया है, फिर मैंने 400 सेलिब्रिटीज़ के साथ इंटरनेशनली काम किया है, फिर मैंने 100 के करीब इवेंट्स किए हैं पूरी दुनिया में। तो मेरा माइंड सेट एक अलग है, मेरी मैं पूरी दुनिया की जो मैंने सीखी हुई चीज़ें वो अप्लाई कर देता हूँ।
अब वही मेरे मुकाबले में एक बंदा जो पूरे टाइम Pakistan में ही रहा है, प्रॉब्लली किसी गांव से आया है और वो एक कंपनी का ओनर है जिसके आठ दस एम्प्लॉई हैं, तो उसका माइंडसेट मेरे माइंडसेट में बहुत फ़र्क है।
बिल्कुल।
मेरी एप्लीकेशंस में उसकी एप्लीकेशंस में बहुत फ़र्क है। मेरे मेरे प्रोटोकॉल्स में, मेरे रूल्स और रेगुलेशंस में, टर्म्स एंड कंडीशंस में, पॉलिसीज़ में बहुत फ़र्क है जो उसके होगा। तो मैं उनकी बात कर ही नहीं रहा, मैं इंडिविजुअल ओनर्स की बात ही नहीं कर रहा, मैं छोटी कंपनीज़ की बात ही नहीं कर रहा, मैं एस एम ईज़ की भी बात नहीं कर रहा, मैं आपसे टोटली लार्ज कॉर्पोरेट्स की बात कर रहा हूँ जिसमें मल्टीनेशनल्स आ गए हैं आपकी, और उन पे अप्लाई होता है कि उनका इन्वायरमेंट, उनका प्रोटोकॉल्स बहुत अलग है।
ठीक है।
आप कभी यूनिलीवर जाएंगे, आप कभी प्रॉक्टर एंड गैम्बल जाएंगे, आप कभी कोई भी बड़ी कंपनी बैंक चले जाएँ, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक चले जाएँ, एच एस बी सी चले, आपको वहाँ का इन्वायरमेंट ही अलग मिलेगा।
डिफरेंट होता है, बहुत डिफरेंट होता है बहुत।
जी, और एज़ कम्पेयर टू आपको माइक्रो फाइनेंस बैंक चले जाए, आपको नज़र आ जाएगा कि as compare to Standard Chartered micro finance bank किस स्टेज पे है।
अच्छा मेरा सवाल उस पर ऐड ऑन कर लेता हूँ कि अब कैरियर उनको ग्रोथ करना है, media की फील्ड में हर कोई आना चाहता है, कहता है मैं एक्टर बन जाऊँ या आर्टिस्ट बन जाऊँ या फिर कोई हीरो शीरो बन जाऊँ, कि कभी वो अर्तुगरुल का ड्रामा देखता है तो बोलता है कि मैं अभी गाज़ी बन जाऊँगा।
जी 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 जी
तो इस तरह के जो इमोशन लेस जो बंदे होते हैं, तो आप उनको क्या डायरेक्शन देंगे कि वो क्या करना चाहिए?
जी
यानी कि अगर वो media में आना चाहते हैं, आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, तो फिर पाथवे क्या होगा उनका?
जी जी। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इस बात को थोड़ा सा ना और ओपन करता हूँ, मैं इसको थोड़ा और वास्ट करता हूँ।
ओपन कर दो, आपके पास ज़्यादा वर्ड्स होंगे।
जी, मैं इसको इस ये इस तरह से कहना चाहता हूँ कि आप सबसे पहले ना दुनिया में कोई भी हो, वो एक्टर बनना चाहे, मॉडल बनना चाहे, कुछ भी बनना चाहे, वो अपना पैशन फॉलो करे।
जी जी।
अगर आपका पैशन जो है ना वो एक्टिंग की तरफ है तब आप एक्टिंग की तरफ जाएं। अगर आपका पैशन एक पोएट बनने का है तो आप पोएट बने। आप ज़बरदस्ती एक ट्रेंड को मत फॉलो करें। हमारे यहाँ क्या है ना, लकीर के फ़कीर हैं, ट्रेंड फॉलो करते हैं कि यार आज टिकटॉक पे ये चीज़ें बड़ी चल रही हैं, चलो आओ रील बनाओ। तो अभी बड़े बड़े टिकटॉकर्स, बड़े बड़े इंस्टाग्रामर्स, बड़े बड़े यूट्यूबर्स क्या करते हैं, वो एक ट्रेंड चल रहा है, एक डांस का एक पर्टिकुलरली गाना आया, एक पर्टिकुलरली मूव आया, उस पर बना के डाल दिया कि ये ट्रेंड चला है, हमारे व्यूज़ आएंगे, लोग बोलेंगे इसने भी ट्रेंड फॉलो किया। आ, कोई भी ट्रेंड था, जैसे एक ट्रेंड चला था दनानीर का, पार्टी पार्टी हो रही है, फिर इस तरह के आ, वो कच्चा बादाम कुछ आया, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें।
हाँ, ट्रेंड चलते रहते हैं। हाँ, आजकल चल रहा है मैं वज़ीर आज़म बन गया।
जी, तो वो अभी जितनी है ना, अब लोग क्या कहते हैं वो करूँ, वो एक आप कह रहे हैं लकीर को फ़कीर, आप कह रहे हैं कि मैं ट्रेंड, उसमें प्रॉब्लम क्या है कि आपका सक्सेस होना, सक्सेसफुल होना ना होना वो गारंटी नहीं है। अनलेस अगर आपका पैशन ही ये कहता है कि मुझे एक लेट्स से मुझे एक मिमिक्री आर्टिस्ट बनना है, जैसे शफात है हमारे मुल्क में, अच्छे host भी हैं, बड़े अच्छे मिमिक्री आर्टिस्ट हैं, मुबीन गबोल हैं, ये बहुत सारे लोग हैं जो मिमिक्रीज करते हैं, अक्सर आपने शोज़ में उनको देखा होगा। उनका पैशन है ना, तो आप जब वो करते हैं तो नज़र आता है। कोई अब बंदा जाके खड़े होके नॉर्मल बहुत सारे आपने वीडियोस देखेंगे जिसमें वो किसी की मिमिक्री कर रहे हैं, शाहरुख खान की या कोई जरदारी साहब की या नवाज शरीफ की, वो नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनका पैशन नहीं है, वो एक ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं।
हम्म, नहीं कर सकते।
तो सबसे बड़ी बात हमें दुनिया में ये समझना है कि मेरा ट्रेंड, मेरा पैशन क्या है। अगर मेरा पैशन इंजीनियरिंग की तरफ है तो मुझे एक इंजीनियर ही बनना है, क्योंकि मैं उसमें दिल से काम कर पाऊँगा। मैं अगर उसमें फेल भी हूँगा ना मैं दो दिन फेल भी हूँ मैं तीसरे दिन मुझे बुरा नहीं लगेगा।
बुरा नहीं लगेगा।
अगर मैं कोई ट्रेंड करके, कोई ट्रेंड फॉलो करके फेल हूँ ना, मैं प्रॉब्ली डिसहार्ट हो जाऊँगा, मैं प्रॉबेबली सुसाइड की तरफ चला जाऊँगा, मैं बड़ा डिप्रेस हो जाऊँगा, मेरे इमोशंस बहुत हर्ट हो जाएंगे, मैं अपने आप को फिर फिजिकल टॉर्चर की तरफ ले जाऊँगा कि नहीं यार मैं क्या हो रहा है, मैं फेल हो रहा हूँ बार बार, मैं रिजेक्ट हो रहा हूँ बार बार।
हम्म।
लेकिन क्या है, जब अपने पैशन में आप रिजेक्ट होते हैं ना, उसमें आपका और मोटिवेशन बढ़ता है कि यार नहीं मुझे और करना है। फ़र्ज़ करें आपने कोई पेंटिंग बनाई एज अ पेंटर और वो लोगों ने एक्सेप्ट नहीं की, तो आप एक और अच्छी पेंटिंग बनाओगे, आप करते रहोगे।
कोशिश करेंगे, करते रहोगे, कोई नहीं भी बोलेगा तब भी करते रहोगे।
अब पोएट जो है, अब आपने बहुत सारे पोएट्स देखे होंगे जो लाइफ में, अब बहुत सारे पोएट ने वो स्टेटस नहीं अपनी लाइफ में अचीव किया। क्या उन्होंने पोइट्री छोड़ दी? नहीं, वो करते रहे क्योंकि वो उनका एक पैशन था। बहुत सारे एक्टर्स ने वो स्टेटस अचीव नहीं किया जो हमारे मुल्क में बहुत सारे एक्टर्स ने किया, लेट्स से फैसल कुरैशी साहब ने या हुमायूं सईद ने या जिन्होंने भी, वो नहीं किया। लेट्स से मैं अपनी बात भी करूँ तो मेरा एज एन एक्टर वो स्टेटस नहीं है जो मैं एक्सेप्ट करता हूँ और मैं ओपनली करता हूँ। तो लेकिन उसका मतलब ये तो नहीं है मैंने एक्टिंग छोड़ दी, मेरा वो पैशन है, वो मैं करता रहूँगा, मुझे जब भी वो मौका मिलेगा वो करने का मैं करूँगा। अब आपने एर्तुगरुल का नाम लिया, वो हमारे एक ट्रेंड चला कि टर्किश ड्रामे फॉलो करने, तो हर बंदा अब क्या वो टर्किश ड्रामे देखने लग गया घर में, टर्किश ड्रामे वो ट्रांसलेशन के साथ देखने लग गया।
हम्म।
उनको ना सेंस है ना उनको पता है कि वो कौन सा ड्रामा है, उनकी हिस्ट्री क्या है, उनका बैकग्राउंड क्या है, बट वो क्या है, टर्किश ड्रामे देख रहे हैं। फिर आजकल एक और ट्रेंड चल रहा है कि इंडोनेशियन मूवीज़ जो है वो हॉरर मूवीज़ और इस तरह की मूवीज़ जो आ रही है डबिंग की, वो देखें नेटफ्लिक्स पे बैठ के या कहीं पे।
हम्म।
तो ये हमारे मुल्क का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है, डिलेमा ये है कि हमारे यहाँ ट्रेंड फॉलो बहुत करते हैं, बट आप जिस ज़िंदगी में अपना पैशन जब भी फॉलो करेंगे, और जो लोग आज सक्सेसफुल हैं, आप माशाल्लाह आज सक्सेसफुल हैं या और भी जितने लोग सक्सेसफुल हैं, वो इसलिए सक्सेसफुल हैं, जैसे आप अपनी माशाल्लाह कंपनी 2006 से रन करें, किस वजह से कर रहे हैं? क्योंकि आपका पैशन था। अगर वो पैशन नहीं होता आपका, गॉड फॉरबिड, तो आप प्रॉबेबली शायद सक्सेसफुल नहीं होते, और प्रॉबेबली वो बिजनेस कहीं ना कहीं जब आपका डाउनफॉल आता गॉड फॉरबिड, तो आप उसको छोड़ चुके होते।
छोड़, बिल्कुल ऐसा ही है,
लेकिन आपका पैशन था, आपका इसमें इंटरेस्ट था, आपने वो नहीं मैं इसमें और जिद्दत लाऊंगा, मैं इसमें और टेक्नोलॉजी पे काम करूंगा, मैं और इन्वेस्ट करूंगा, मैं और लोगों को और मैं और लोगों पे इन्वेस्ट करूंगा, मैं अपनी टीम बढ़ाऊंगा। तो जब मैंने माशाल्लाह आपका आज सेटअप देखा, मैं बड़ा इंप्रेस हुआ, मेरी एक्सपेक्टेशन नहीं थी ऐसी, लेकिन आपका इंटरेस्ट भी जिस पैशन से आपने मुझे चीज़ें दिखाई, मशीन्स दिखाई, सॉफ्टवेयर दिखाई, तो मैं बड़ा इंप्रेस हुआ। और उससे साफ जाहिर होता है कि आपका पैशन है, ये आप बिजनेस के लिए नहीं कर रहे, मतलब आपके माइंड में पैसा तो बनाना है डेफिनेटली, वो बिजनेस भी रन करना है, बट वो पैशन है आपका, तो वो डेफिनेटली वो आपके लोगों की आंखों में नज़र आता है।
ऐसा ही है।
जब वो पैशन होता है ना, जब मैं, अगर आप मुझसे एक्टिंग पे बात करवाएंगे तो मेरा पैशन आपको नज़र आएगा एक्टिंग के ऊपर कि यार मैं कितना पैशनेट हूँ। मैं जब अगर आप podcast की बात करेंगे आपको नज़र आएगा बात करने के लिए मैं कितना पैशनेट हूँ। आप किसी भी आ, मैं मेरे सेशंस की बात करेंगे, मैं घंटों बात करता रहता हूँ अपने सेशन में। लोग बोलते हैं कि भाई सेशन का टाइम डेढ़ घंटे का है, दो घंटे का, बस करो भाई, ख़त्म करो, क्वेश्चन आंसर करो और ख़त्म करो। मतलब लास्ट में रेकरा यूनिवर्सिटी में यही था, टीचर्स कह रहे थे कि भाई आपके पास, मैंने कहा सर डेढ़ घंटा नहीं हो पाएगा। वो डेढ़ घंटे में भी हमारे पास दस पंद्रह मिनट हमारे वैसे ही एक्स्ट्रा और चीज़ों में लग गए, जहाँ पर host ने आके इंट्रोडक्शन दिया, फिर कौमी तराना हुआ, फिर किरात हुई, तो मेरे पास वैसे ही घंटे का टाइम था।
हाँ।
तो मैंने कहा इसमें तो हो ही नहीं सकता। अब टीचर मुझे कंटिन्यूसली नीचे से बार बार मार्क दे रहे थे कि भाई प्लीज़ ख़त्म करो, टाइम टाइम अप, ये वो। मैंने कहा सर क्या, मैं सवाल भी नहीं वो क्वेश्चन आंसर भी हम पूरे नहीं कर सके। तो देखें लाइफ में ना पैशन को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लोगों ने बहुत सारे केसेस में आपने सुना होगा कि बहुत सारे रिलीजियस लोग जंगल में चले गए। क्यों? कोई उनको उसका कोई अवार्ड मिल रहा था? नहीं। उनको कोई वहाँ पर ख़जाना मिल रहा था?
नहीं।
नहीं। उनको पैशन था कि मैंने एक मेडिटेशन करनी है, एक जैसे अगर आप गौतम बुद्धा की बात करें जो बुद्धिज़्म के लॉर्ड माने जाते हैं या जिनके जिनके बेस जिनके ऊपर पूरा बुद्धिज़्म बेस करता है, उन्होंने क्यों जाके मेडिटेशन की, वो क्यों जंगलों में गए?
बिल्कुल ऐसे ही है। जी जी।
और इस तरह और बहुत सारे लोगों के बारे में अगर आप पढ़ें तो वो क्यों लाइफ में बिल्कुल ही अलग उसमें डायमेंशन में गए, क्यों? उनका पैशन था, उनका इंटरेस्ट था। क्या ऐसा नहीं कि उनका पैसा नहीं था, क्या ऐसा नहीं कि वो बिजनेसेस खड़े कर सकते थे, क्या ऐसा नहीं कि वो एम्पायर खड़ा कर सकते, सब बहुत सारे चीज़ें लोग कर सकते थे। लेकिन क्या है लाइफ में देखें आपको हमेशा खुशी वो चीज़ करने की मिलेगी जो पैशन है। जो खुशी मुझे मिलती है ट्रैवलिंग करके, वो लोग शायद लोगों को मिलती होगी घर बनाने में। मैं कहता हूँ यार मुझे घर बनाने में कोई खुशी नहीं।
हाँ।
अगर आप मेरे सामने बोलो टेस्ला खड़ी है और आपको मैं टेस्ला दे रहा हूँ और आप मुझे बोलो यार मैं आपको वर्ल्ड टूर पे भेज रहा हूँ, मैं वर्ल्ड टूर पिक करके चला जाऊँगा। आप मुझे इवन ये बोलोगे वर्ल्ड टूर नहीं दे रहा बट मैं आपको किसी और दो तीन कंट्रीज़ के टूर पे भेज रहा हूँ, मैं शायद वो पिक करके चला जाऊँगा। लोगों का थोड़ा हाँ अब मैं एक मैं उसकी कॉस्ट वाइज बात नहीं कर रहा, लोग बोलेंगे पागल है किसी बात कर रहा है टेस्ला की तो वैल्यू बड़ी है, टेस्ला बेच के और कर लेगा।
क्योंकि आपको मज़ा आता है जब मूवमेंट
मैं वो इस कंपैरिजन में नहीं, मैं उस कंपैरिजन
डिसीज़न है कि दो आपके पास एक दो ऑप्शंस हैं उसमें से कोई एक सिलेक्ट करना है।
जी डेफिनेटली टेस्ला देंगे और मुझे दो कंट्री का ट्रैवल देंगे, मैं टेस्ला लेके टेस्ला बेच के और दस कंट्री चला जाऊँगा। वो तो एक कॉमन सेंस की बात है। मैं एक जनरली कंपैरिजन कर रहा हूँ कि अगर आप मुझे कोई गिफ्ट दें और एक गिफ्ट देंगे आप ट्रैवल करो तो मैं ट्रैवल को पे करूँगा, मेरा पैशन है। और लोगों को मैं ये हमेशा ही बोलता हूँ कि भाई जो पैशन है वो करो, क्योंकि उसमें आप जो अपने एफर्ट्स लगा सकते हो ना, जो उसमें आप अपना दिमाग लगा सकते हो, जो स्किल्स आप लगा सकते हो, जो मेहनत कर सकते हो, वो आप एक ट्रेंड फॉलो करने में नहीं कर सकते। अगर फ़र्ज़ करें आप ये बिज़नेस कर रहे हैं जो आपका माशाल्लाह बिज़नेस है, कल को मैं समझूँ ये ट्रेंड चल रहा है और मैं पीछे आके काम करना शुरू कर दूँ, मैं उतना कामयाब नहीं हो सकता। मैं हो सकता बहुत ज़्यादा कामयाब हो जाऊँ आपसे या आपसे कम हूँ, लेकिन मैं आप जितना कामयाब नहीं हो सकता। और मोस्ट लाइकली है मैं आपसे ज़्यादा भी कामयाब नहीं हो सकता, मैं फेल ही हूँ क्योंकि मैं एक ट्रेंड फॉलो कर रहा हूँ और वो और ट्रेंड भी चेंज होता है।
तो ट्रेंड चेंज होते रहते हैं।
मेरा पैशन ही नहीं है। कल को कुछ चीज़ होंगी मैं बोलूँगा यार छोड़ दो, नहीं करो, रहने दो, मुझे नहीं यार क्या इन्वेस्ट करना है, करो, उसने नहीं किया था या उसने किया यार छोड़ो मेरे पास बजट नहीं है, नहीं करो।
हाँ।
पैशन नहीं ना, मेरा पैशन होगा तो मैं उधार भी लूँगा, मैं क्या बोलते हैं लोन भी लूँगा, मैं लोगों से जाके उस पर फंडिंग भी कराऊँगा, मैं क्राउड फंडिंग कराऊँगा, मैं क्या बोलते हैं मार्केट से इसके ऊपर अपने शेयर्स भी बेचूंगा, मैं बिज़नेस के अंदर लोगों को पार्टनर बनाऊंगा, मैं बहुत सारी चीज़ें करूंगा, मेरा पैशन होगा तो।
कुछ भी करेंगे।
लेकिन मेरा नहीं है, मैं मैं बोलूँगा ट्रेंड यार छोड़ दो, नया बिज़नेस की तरफ आ जाओ। इसी वजह से Pakistan में हर रोज़ नया बिज़नेस खड़ा होता है और हर रोज़ नया बिज़नेस बंद होता है। रेस्टोरेंट का बिज़नेस देखें ना, लोग कितने शौकिया शुरू करते हैं कि हमारा बड़ा पैशन है।
हाँ बहुत शौक से।
अब Pakistan में मैं, आप समझें 2011 से लेकर 2021 तक मैं Pakistan आया ही नहीं, और जब मैं टू थाउजेंड 11 के बाद 2021 या 2022 में Pakistan आया हूँ, मुझे बड़ा शौक लगा कि लिटरली हर घर के नीचे एक रेस्टोरेंट खुला हुआ है, हर building is a commercial building. मैंने कहा कराची में ये कैसे पॉसिबल है, तो पूरा रेजिडेंशियल एरिया था, अब सारे रेजिडेंशियल एरिया कमर्शियल एरियाज बने हुए हैं। उसकी वजह ये है कि लोगों ने एक ट्रेंड फॉलो कर लिया कि यार यही चलेगा, यही बिजनेस है। अब वो फ्रेंच फ्राइज़ तो हमारे यहाँ मुल्क में ऐसा बढ़ता है जैसे हर आपको एक रोड पे आप जाएँ तो कम से कम चार से पाँच फ्रेंच फ्राइज़ वाले बैठे हुए हैं और वो हर तरह के फ्रेंच फ्राइज़ बेच रहे हैं। अब कमिंग टू एक और हमारे यहाँ Pakistan में सबसे बड़ा रेस्टोरेंट की बात निकली तो एक और इशू है जो अंडे का है, और वो मुझे बड़ा, मेरे लिए बड़ा चैलेंजिंग है कि मैं वीगन हूँ और for a vegan person to to come to Pakistan and explain कि यार मैं सब्ज़ी खाता हूँ तो लोग कहते हैं हाँ यार सब्ज़ी है हमारे पास, पालक गोश्त।
हाँ वो भी।
तो मैं कहता हूँ भाईजान पालक गोश्त नहीं, पालक है नहीं है, दाल, हाँ दाल है, दाल गोश्त, दाल में थोड़ा चिकन, भाईजान ये कौन सी दाल है जिसमें आप चिकन डाल रहे हैं? तो यहाँ पर गोश्त के बगैर तो सर्वाइवल है ही नहीं। और अंडा तो ऐसे डालते हैं जैसे मतलब फ़र्ज़ करें आपको मतलब रोटी दे रहे हैं, रोटी के साथ वो एक कागज़ देते हैं तो अंडा उसमें ऐसा हर चीज़ में ऐसा मिक्स है। इवन रोटियों तक में, नान में, पराठों में जो हम पराठे खाते हैं आपके जी, उसमें भी अंडा डालते हैं क्योंकि उनको कड़क बनाना होता है पराठा।
तो उसमें भी अंडा डालते हैं।
इसी तरह फ्राइज़ के अंदर जो लोग ऊपर से चीज़ें उसको कोटिंग करने के लिए कॉर्नफ्लोर की बजाय कभी अंडा भी यूज़ कर लेते हैं कि मैं अंडा यूज़ करके बना लूँ। इसी तरह ब्रेड्स में जो हमारे सैंडविचेज़ हैं वो कॉमनली उसमें अंडा डालते हैं। फिर बन कबाब जो है उसमें बहुत सारी चीज़ों के अंदर कबाब के ऊपर अंडे के बगैर वो बिकते ही नहीं है। फिर इसी तरह कबाब बनाने के अंदर अंडा डल जाता है। फिर हमारे सॉसेस के अंदर अंडे के बगैर मेयोनीज़ मेयोनीज़ और गार्लिक सॉस तो अंडे के बगैर बना ही नहीं सकते हमारे यहाँ। हमारे यहाँ मतलब समझे वीगन सॉस तो मिल ही नहीं सकता आपको कि जी can I have just mayonnaise without egg, वो कह सकते हैं वही है ही नहीं हमारे पास तो एग तो। और आधे से लोग आधे से लोग को तो ये भी नहीं पता इसमें अंडा है।
नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है।
वो तो वो बहस करते हैं हमें तो पता नहीं फलानी जगह से लिया था, उधर तो है नहीं, किसी ने आज तक बोला ही नहीं, हमें पता ही नहीं। इवन पास्ता जो आप खाते हैं, पास्ता तक में भी बहुत सारे उसमें इंग्रेडिएंट्स में एग होता है। मतलब अब वो अब वो एक अलग जर्नी है कि लोगों को समझाओ। मैं कहता हूँ जी आप पास्ता में एग डालते हैं, वो कहते हैं नहीं जी पास्ता में तो हमारे एग नहीं होता। मैं कह रहा हूँ नहीं आपके इंग्रेडिएंट्स में नहीं, लेकिन जो पास्ता इटसेल्फ जो बना हुआ है उसके अंदर तो अंडा होता है। तो वो कहते हैं कि नहीं, मैं कहा जो आप पैकेट लेके आओ, वो पैकेट लेके आते हैं, पीछे लिखा होता है कि जी एग। तो ये तो हमारा डिलेमा है कि हमारे अवेयरनेस नहीं, और अवेयरनेस की वजह से मसला ये कि लोगों को ये नहीं पता कि अगर मेरी एलर्जी है अंडे से या चिकन से, मुझे कुछ भी हो सकता है। दुनिया के किसी भी ममालिक में लोग इस पर केस करके मिलियंस मिलियंस पैसे बना सकते हैं। जैसे एक बड़ा मशहूर केस था मैकडोनल्ड्स का, जहाँ पर वो कॉफ़ी स्पिल हुई एक बुढ़ी औरत पे, उसने उनसे मिलियंस का क्लेम किया था और बहुत बहुत बड़ा केस था। वो पार्किंग में वो लॉट में गई और उसने कॉफ़ी स्पिल कर दी अपने पे, और वो कॉफ़ी स्पिल करने की वजह से हुआ। तो और वहाँ पर फ़ौरन ममालिक में ये इसकी वैल्यू है कि जी कस्टमर को अगर कोई चीज़ नुकसान पहुँचा है तो हमें उसका, उसको कंपनसेट करना है। यहाँ तो कंपनसेशन तो दूर की बात, यहाँ पर आपको वो बर्गर चेंज करके नहीं देंगे।
वो सुनता भी नहीं है।
वो बोलता है, भाई, ये पूरी दुनिया खा रही है, तुम्हें क्या मसला है? ये पराठे में तो अंडा सदियों से जा रहा है, तुम्हें क्या मसला है?
हाँ हाँ।
तुम पागल हो, तुम जाओ जाओ, हमें नहीं चाहिए तुम। हम, हमारे पास हज़ार कस्टमर बैठ के खा रहे हैं और कस्टमर तक ऐसे आपको देखते कि पता नहीं अंडे से क्या मसला है। क्योंकि अंडा ऐसी डिश बन गई है, अंडा और चिकन, कि Pakistan में हर खाने में आपको अंडा और चिकन चाहिए ही चाहिए। मैंने इवन दाल ऑर्डर की एक जगह से, दाल चावल।
डिफ़ॉल्ट सिस्टम में हमारे डिफ़ॉल्ट में।
मैंने दाल चावल ऑर्डर की, कराची का बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है, मेरे पास जब वो आई तो उसमें दाल दाल में चिकन के पीस थे। मैंने उनको कॉल किया, मैंने कहा सर मैंने आपका पूरा मेन्यू और इंग्रेडिएंट चेक किए, दाल चावल में तो आपने चिकन कहीं नहीं लिखी। तो उसने कहा यार वो तो नॉर्मल नॉर्मल है, चिकन टेस्ट के लिए तो डालना पड़ती है। और जब बन कबाब मैं इतने शौक से खाता था दाल वाला, किसी साहब के पास मैं जब पहुंचा किसी दुकान पे, तो मैंने ऐसी रैंडमली पूछा, उसके बाद चिकन बर्गर भी था, बीफ वाला भी था। मैंने कहा यार आपका चिकन भी है, बीफ भी है, कहीं दाल वाला बन कबाब में आप चिकन भी, उसने कहा हाँ यार चिकन तो हम डालते हैं। उस दिन से मुझे बन कबाब से इतना वो हो गया कि एलर्जी कि मैं आप पूछ पूछ के दस दफ़ा भाई अंडा तो नहीं है, चिकन तो नहीं है, ये ये सवाल है। तो डिलेमा Pakistan हर चीज़ में ना, हमारे Pakistan में आप समझें, एक होता है ना कि आप तरक्की कर रहे हैं, और Pakistan is is a developing country, Pakistan is not a third world country. और Pakistan माशाल्लाह जितने तरह से डेवलप कर रहा है, डेवलप उसकी डेवलपमेंट ऐसी हो रही है कि वो बोल बोलने में तो हो रही है, लेकिन हकीकत में और नीचे जा रही है वो।
बहुत ज़्यादा नीचे जा रही है।
आप मतलब दिन ब दिन उसको देखें, आप Pakistan को, आप मैंने दुनिया में बहुत सारे मुल्क देखे हैं जिसमें Pakistan जैसी बिल्डिंग्स भी नहीं है। कराची, स्पेशली कराची की बात करूँ, कराची जैसी बिल्डिंग्स नहीं है उन पर। और इस्लामाबाद तो आप समझे है ही नहीं कहीं पे दुनिया में बहुत सारे ममालिक में। इस्लामाबाद जैसा शहर इतना साफ़ सुथरा, इतना क्लीन और इतना सिक्योर शहर है ही नहीं। लेकिन उनके पास क्या है कि हर चीज़ बड़ी नज़र आती है, बड़ी एक लोगों के लिए रिस्पेक्ट नज़र आती है, लोगों की वैल्यू नज़र आती है। अगर आप उनको बोले मुझे पसंद नहीं है, वो रिस्पेक्ट करेंगे उस बात की, वो वैल्यू करेंगे कि हाँ जी ठीक। इवन उनका लैंग्वेज बैरियर होगा, वो आपको ट्रांसलेट करके समझाएंगे कि आप क्या बोलना चाह रहे हो। आपको टमाटर नहीं चाहिए, मैं टमाटर नहीं डालूंगा। आपको फ़र्ज़ करें, अब जैसे यूरोप में सबसे बड़ा इशू क्या है कि यूरोप में पोर्क बड़ा कॉमन है। पोर्क यानी ये सुअर जिसको कहते हैं, वो बड़ा कॉमन है।
ठीक है। कॉमन।
इवन उनका जो ऑयल है, वो उनके ऑयल में हर वक्त पोर्क तो यूज़ हुआ हुआ होता है, क्योंकि उनकी हर डिश में पोर्क होता है। तो आप यूरोप में जब खाने जाते हैं मोस्टली कंट्रीज़ में, तो आपको ये बड़ा ख्याल करना पड़ता है कि मैं जो खाना खा रहा हूँ वो पोर्क ऑयल तो नहीं है, उसमें पोर्क तो नहीं बना। वो आपको उनको समझाना पड़ता है कि भाई मैं एक मुस्लिम हूँ, मैं हलाल खाना खाता हूँ, पोर्क हमारे हराम है, it's not allowed. वो उनको उस रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से जब समझाते हैं तो फिर वो आपके लिए अलग से प्रिपेयर करते हैं, या वो पहले माजरत कर लेते हैं कि सॉरी सर मैं आपको अकोमोडेट नहीं कर सकता, आप प्लीज़ कोई और रेस्टोरेंट चले जाओ, बट बड़े पोलाइटली। ये थोड़ी बोले जाओ यार निकलो यहाँ से, क्या बात कर रहे हो। अब मैं किसी को यहाँ बोलूँ चिकन मैं नहीं खाता, या चिकन मुझे मुझे परमिटेड नहीं है फ्रॉम my doctor, या मेरी मेरे सिस्टम में नहीं है, मैं बचपन से वीगन हूँ तो लोग नहीं मानते इस बात को। अच्छा मैं वीगन बाय चॉइस हूँ, ऐसा भी नहीं कि कोई रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू की वजह से, मैं बचपन से नहीं खाया, कुछ कॉम्प्लिकेशन थी जब मैं पैदा हुआ, उसके बाद से कंटिन्यूसली मैंने नहीं खाया। बट क्या है कि लोगों को नहीं समझ आता Pakistan में, बट दूसरे कंट्रीज़ भले वो अंडर डेवलप्ड हो, वो रिस्पेक्ट करते हैं। हमारे यहाँ है ही नहीं। कॉमन समझते हैं हर कोई। एक तो बड़ा एक तो बड़ा बदमाश है ना, ये बड़ा प्रॉब्लम है कराची में। ईगो Pakistan में आप समझें हर बच्चे बच्चे का ईगो है, और उस बच्चे बच्चे की वजह से कितनी लड़ाइयाँ हो जाती हैं और कत्ल भी हो जाते हैं यहाँ पे, कि वो बच्चे का ईगो था कि तुमने वो भाई तुम्हें पता है मैं डीएसपी का बेटा हूँ, मैं डीआईजी का बेटा हूँ, मैं फ़लाने का बेटा हूँ, आर्मी वाले का बेटा हूँ, तुमने हाथ कैसे लगाया मुझे?
मुझे कैसे बोल दिया बे?
तो मैं तो तुम्हें बता दूँ, उसके पीछे अब्बा आ रहे हैं, उसके पीछे चाचा आ रहे हैं, वो गने आ रही हैं, गार्ड्स आ रहे हैं, लोग आ रहे हैं और फड्डा हो रहा है।
अब बता दो।
और मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैंने कहा यार क्या लोग हैं Pakistan में यार, चलते चलते रोड पे जा रहे होंगे, सीधी सीधी रोड के बीच में रुक गई गाड़ी, पता चला कि जी आगे लड़ाई हो रही है। ये कौन सी जगह है जो मतलब ये समझ सकते हैं कि एक्सीडेंट हो गया, लोग गाड़ी मूव कर रहे हैं, वहीं गाड़ी खड़ी है, वहीं से उतर रहे हैं और लड़ रहे हैं। और मैंने अभी रिसेंटली औरतों तक को लड़ते हुए देखा है कि आदमी भी लड़ रहे हैं, औरतें भी लड़ रही हैं कि जी तुमने वो मेरे हस्बैंड को मारा तो मैं भी चलो अपनी ताकत दिखाऊं। Pakistan में फ्रस्ट्रेशन का लेवल जो है ना, वो वो आप समझें, एक होता है ना थर्मामीटर, थर्मामीटर में आप एक पॉइंट आता है आपका जो आप स्टेज पे पहुंच जाते हैं, बिल्कुल ही आखिरी स्टेज होता है, थर्मामीटर फट जाता है, आपने अक्सर कार्टून्स में देखा होगा।
बहुत ज़्यादा हाई हो गया।
Pakistan के हाल वो है कि थर्मामीटर फट चुके हैं, अब लोग बस बैठे हुए हैं इधर से उधर कि किस पे जाके मैंने अपना फ्रस्ट्रेशन निकालना है। मतलब वो होता है ना, घर से सुबह उठ निकल के बैठे हुए हैं बाहर कि अब मुझे बताओ कि आज मुझे अपनी फ्रस्ट्रेशन कहाँ निकालनी है। किसी को मारना है तो मैं जाके लड़ शुरू हो जाऊँ, किसी जमघटे में घुस के और मारना शुरू कर दूँ, चार पांच लोग को हाथम पाई मारूँ, आते हाथों से मारूँ, लाते मारूँ, खुश हो जाऊँ। कहीं सब खाना लूटना है तो मैं खाना लूटने चले जाऊँ, वो भी मेरी फ्रस्ट्रेशन है, मैं उसमें भी धक्के मारूँ लोगों को कि भाई वो खाना रमज़ान में बट रहा है या कुछ कर रहा है, मैं वो भी लूटूँ, राशन बट रहा है तो वो जाके लूटूँ, उसमें भी लोगों को मारूँ तक।
हम्म।
तो ये तो हमारे Pakistan का हाल है। मतलब मैं और मैं बड़ा और ये बड़ा डिसग्रेसफुल है, मैं इसको बड़ा मतलब आ, आ, कोई फ़ख्र नहीं है, कोई प्राउड नहीं बता रहा। और इसको इस चीज़ को Pakistan से निकलने में आप समझें कम से कम तीस से चालीस साल लगेंगे। इस ये इस ये वो स्टेट ऑफ माइंड है Pakistan का कि आप इस लोग कचरा ऐसे फेंकते हैं यहाँ पे, जो इवन अमेरिका से बंदा आया हुआ है या बाहर से आया हुआ है, वो इतना प्रोटोकॉल में रहा है, इतनी रिस्ट्रिक्शंस में रहा है, वो बंदा भी आके यहाँ पर बिगड़ जाता है और वो भी फिर बोलता है कि यार मैं कचरे की बास्केट कहाँ ढूंढूँ, तो है ही नहीं,
हम्म। होती भी नहीं है ना नॉर्मल
नहीं है ना। अब मैं खुद कई दफ़ा एम्बेरसमेंट में कचरा लेके घूम रहा था हाथ में कि यार ये मुझे डब्बा फेंकना है, मुझे ये चीज़ फेंकनी है, तो मैं वो जगह ही नहीं फेंकने के लिए, क्योंकि यहाँ कचरे के डब्बे चोरी हुए हैं,
ना फुटपाथ है आपके पास यहाँ पे चलने के लिए।
कुछ है, है ही नहीं भाईजान। आप यहाँ पर मैं बता रहा हूँ ना, ये कंट्री को सुधरने में मैं तीस चालीस साल भी शायद आपको बोल रहा हूँ बहुत कम है, क्योंकि ये जिस स्टेज पर आ चुकी है और जिस स्टेज पर जा रही है ना कंटिन्यूसली, ये एक डिज़ास्टर है। आपने I don't know एक मूवी देखी है पर्ज के नाम से, P U R G E के नाम से, पर्ज एक मूवी आई थी अब उसके बहुत सारे पार्ट्स आ गए, वो नेटफ्लिक्स पे भी है, लेकिन जो नेटफ्लिक्स पे पार्ट्स आए हैं वो आखिर के पार्ट्स आए हैं। जो अच्छा कोई कनेक्शन नहीं है पार्ट्स का, हर पार्ट अपना एक नई नई स्टोरी है।
डिफरेंट है।
बट पर्ज बेसिकली कॉन्सेप्ट था कि यूएस के अंदर वो उन्होंने फिल्म में दिखाया कि यूएस में होता है वो, यूएस की गवर्नमेंट उसको सपोर्ट करती है और यूएस की गवर्नमेंट बोलती है कि शाम सात बजे से लेके सुबह सात बजे तक आपको पर्ज पर्ज बेसिकली बोलते हैं चीज़ों को ख़त्म करना, यानी कि दबाना या ज़ाया कर देना, ख़त्म करना।
अच्छा ख़त्म।
तो वो बोलती है गवर्नमेंट के जी सात बजे से लेके शाम सुबह सात बजे तक पर्ज है ऑफिशियल, जिसको जिसको मारना है मारो, कत्ल करना है कत्ल करो, ज़िबा करना है ज़िबा करो, टॉर्चर करना है टॉर्चर करो, चोरी करना है चोरी करो, डकैती करनी डकैती करो, और जितनी करनी करो, बस सुबह सात बजे से पहले ख़त्म करके घर चले जाओ।
ओहो।
सुबह सात बजे के बाद कोई रोड पे कोई काम करते हुए नज़र ना आए, नॉर्मल आ जाओ, रोड पे आओ, नॉर्मल हो जाओ, जॉब पे जाओ, काम करो कि अगली पिछले सात बारह घंटे में कुछ हुआ ही नहीं।
सही।
और ये ऑफिशियल है जिसमें मिनिस्टर्स, उनके प्रेसिडेंट सब दिखाएं अपने कोई ना कोई। अब उसमें चार टाइप के ग्रुप बनते हैं। एक ग्रुप वो बनता है जो कहता है कि भाई मुझे अपने दुश्मनों से बदला निकालना है, जिन्होंने मुझे टॉर्चर किया है, जिन्होंने मुझे मेंटली टॉर्चर किया है, तकलीफ पहुंचाई है, मुझे हर्ट किया है, अब मैं उन पर अटैक करूंगा।
तकलीफ़ पहुंचाई
तो वो पूरे दिन, वो पूरे साल उसकी तैयारी करता है, गन्स निकालता है, बनाता है, चीज़ें बनाता है, वेपन्स बनाता है, गाड़ी को अपने उस तरह तैयार करता है, वो पूरे साल उसमें लगा रहता है। एक ग्रुप ये आता है कि जी मुझे जो है ओपनली सबको जो मेरे हाथ चढ़े मैं मार दूंगा, जिस मुझे जिसको टॉर्चर करना है मर्जी, मतलब ये नहीं कि मैं जानता हूँ नहीं जानता हूँ उसने मुझे तंग किया नहीं, मेरे सामने आ गया तो बस गया, वो वाला हाल है।
सही।
एक ग्रुप उसमें लगा रहता है कि रोड पे खुला चल रहा होता है, जो हाथ आया पकड़ा मारा, जिस तरह मारना है मारा। एक ग्रुप वो है जो बोलता है कि जी हमें लोगों को बचाना है।
ठीक।
अब वो ग्रुप क्या करता है, पूरी अपनी टीम बनाता है, वो ढूंढता रहता है कि जो कोई जुल्म हो रहा है वो फ़ौरन पकड़ता है उसको और उनको उन लोगों से बचाता है, उनको प्रोटेक्ट करता है, शेल्टर करता है इस तरह से।
उसको सेव करेगा।
फिर एक ग्रुप वो है जो अपने आप को बचाने के लिए पूरे साल तैयारी कर रहा होता है, अपने घर को बचाने के लिए अपने आप को, वो पूरे टाइम घर को प्रोटेक्ट करने में, मशीनें लगाने में, घर में। तो ये मूवी उसके बारे में और बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है। और ये Pakistan का हाल ना ऑलरेडी हो रहा है Pakistan में। आप अगर बहुत सारी जगहों पे देखें जो हमारे स्ट्रीट क्राइम्स हो रहे हैं, जो हमारे स्नैचिंग्स हो रही हैं, ये वही तो पर्ज है जिसमें आप लोग को जिससे छीनी नहीं दी, मोबाइल से मार दी गोली, ये क्या है? ये पर्ज तो है कि आपने मार दिया है, अंधाधुन मार रहे हैं।
सही।
फिर उसमें कुछ लोग हैं जो जो अपने बदले निकालने के लिए मार रहे हैं, तो वो ग्रुप भी आपके सामने एक्टिव है Pakistan में, जो टारगेट कर करके अपने लोगों को मार रहा है।
ऐसा ही है।
फिर आपके पास एक ग्रुप वो है जो रैंडमली लोगों को मार रहा है। फिर आपके पास एक ग्रुप वो है Pakistan में जो लोगों को बचा रहा है, और एक ग्रुप Pakistan में जो है, एक ग्रुप वो सबसे बड़ा ग्रुप है जो अपने आप को बचा रहा है। तो ये Pakistan में ऑफिशियली हो रहा है पर्ज, बट उसका नाम उन्होंने डिफरेंट दिया हुआ है कि हाँ जी वहाँ पर टेररिज्म हो रही है जी, कि हमारे हालात ख़राब हैं, हमारी इकोनॉमिकल सिचुएशन अच्छी नहीं है, इन्फ्लेशन हो रही है, लोग फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं।
वो इकोनॉमिक्स का नाम दे दिया हमने हालात अच्छे नहीं है।
बट आप ये नहीं देख रहे कि आप उनको किस डायमेंशन में लेके जा रहे हैं, आप उनको पर्ज की तरफ लेके जा रहे हैं ऑफिशियली, और आप ले गए हैं और ये हो रहा है पर्ज। बट क्या है कि लोग उसका नाम नहीं दे पा रहे। एक्चुअल उसकी टर्मिनोलॉजी ये है कि आप बेसिकली पर्ज कर रहे हैं।
तो ये हमारे मुल्क का सबसे बड़ा डिलेमा और नहीं सही हो सकता। आप इसको ये बोले ना, आप किसी को भी ले आए, आप आप फ़र्ज़ करें पूरे मुल्क में आप मार्शल लॉ लगा दें, आप मार्शल लॉ लगा के भी, आप कर्फ्यू लगा के भी ये मुल्क की जो फ्रस्ट्रेशन है कैसे दूर करेंगे? फ़र्ज़ करें कल को मार्शल लॉ लग गया, आपका यहाँ पे कर्फ्यू लग गया, आप अपने घर पे बैठे हैं, आपकी रिस्ट्रिक्शन है टाइमिंग की, काम करने की, उससे आपकी फ्रस्ट्रेशन कैसे कम होगी? नहीं होगी।
नहीं होगी।
आपकी डिप्रेशन कहाँ कम होगी? नहीं होगी। आपकी मेंटल हेल्थ कैसे बेहतर होगी? नहीं होगी। इस ये मेंटल हेल्थ को बेहतर करने में, आपकी फ्रस्ट्रेशन पे, डिप्रेशन पे काम करने के लिए आपको एक पूरी थेरेपी की ज़रूरत है, आपको वो स्टेट ऑफ माइंड की ज़रूरत है, आपको उस जगह से निकलना है, एक अलग ऐसी जगह पे जाना है जहाँ पर आप बेटर फील करें। हमारे यहाँ तो आप बात करें, लोग अपने एरिया से बाहर नहीं निकले आज तक। बहुत सारे लोगों ने जहाज़ तो देखा ही नहीं कि जहाज़ क्या होता है, उन्होंने सिर्फ उड़ते हुए देखा या टीवी पे देखा जहाज़।
बहुत सारे।
ये हाल है लोगों का कि ट्रैवलिंग नहीं की। लोग अपनी जायदाद बनाने में लगे जो उनके काम ही नहीं आनी। बहुत सारे लोगों ने जो अपनी जायदाद बनाई है, उन्होंने वो जायदाद को एंजॉय भी नहीं किया लाइफ में, वो चले गए।
और वो चले जाते दुनिया से।
पूरी ज़िंदगी उन्होंने वो एक घर बनाने में लगाई, एक प्लॉट बनाने में लगाया, एक बिल्डिंग बनाने में लगाई। पता चला जी वो साठ पैंसठ सत्तर के हो गए, अब वो उसी बिल्डिंग में कोने में बैठे हैं कुर्सी पे, उनको उठाने के लिए, लेके जाने के लिए एक बंदा चाहिए। तो आपने अपनी पूरी ज़िंदगी क्या किया? मैंने अपनी लाइफ में जब मैंने ट्रैवलिंग की है, मैंने अपनी लाइफ में ट्रैवलिंग के अंदर ऐसे लोगों को देखा है जो बिल्कुल मतलब पहाड़ों पे चढ़ रहे हैं, पहाड़ों पे नीचे खड़े हुए हैं और पहाड़ों के ऊपर नहीं चढ़ सकते बिकॉज उनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, उनके अंदर बॉडी में वो जान नहीं है, ताकत नहीं है। वजह क्योंकि उन्होंने पूरी ज़िंदगी वो ट्रैवल ही नहीं किया। वो जब जो ट्रैवल देखें, आप जो ट्रैवल कर सकते हैं अपनी यंग एज में, जो फिफ्टीन में, ट्वेंटी में, और उसको एंजॉय कर सकते हैं, वो आप फिफ्टी फिफ्टी फाइव में नहीं कर सकते। आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड ही नहीं करेगी, आपकी मेंटल हेल्थ और आपकी मेंटल जो आपकी स्ट्रेंथ चाहिए वो है ही नहीं आपके पास। तो ये चीज़ें हमें समझना पड़ेंगी। और ये पूरी ये सब थेरेपीज़ हैं कि जी आ, लोग अभी क्यों जा रहे हैं योगा की तरफ, लोग क्यों जा रहे हैं मेडिटेशन की तरफ, लोग क्यों जा रहे हैं मेंटल हेल्थ की तरफ, क्यों लोग क्यों आ, ऐसी लाइफ, सिंपल लाइफ की तरफ जा रहे हैं। और स्पेशली कोरोना ने बहुत लोगों पे इसका इम्पैक्ट डाला है कि लोगों को हकीकत दिखाई है कि ज़िंदगी की हकीकत क्या है। लोगों ने तो उससे पहले समझा था इमोर्टल है, इमोर्टल मतलब हम लोग कभी मरेंगे ही नहीं, ये तो कभी
और लगे हुए भाग दौड़ में लगे हुए हैं लगे हुए हैं।
ये ज़िंदगी कभी ख़त्म ही नहीं होगी, हम जो कर रहे हैं वो हमेशा रहेगा। कोरोना ने उनको हकीकत दिखाई कि भाईजान ज़िंदगी कंट्रोल हो सकती है, और किया है कोरोना ने कि आप बाहर नहीं जाएंगे, ये टाइम है आपका, ये कर्फ्यू है आपका, आपको ये प्रोटोकॉल्स फॉलो करना है, ये वैक्सीन्स लगानी है आपने, इससे डिस्टेंस रखना है आपने। जहाँ बात बात में हाथ पे हाथ लगा के खड़े हो जाते थे Pakistan में, लोग को भी सेंस बना कि भाई डिस्टेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है, और ये नेचुरल बात है।
हाँ।
ये आप लोगों, क्योंकि ज़ाहिर बात है आप खांस रहे हैं, आपके बहुत सारे एटिकेट्स हैं कि आप जो खांस रहे हैं उसमें से आपके जर्म्स और आपके बैक्टीरियाज आप थ्रो कर रहे हैं लोगों पे, तो आपको वो प्रोटेक्ट करना है।
हम्म।
चाइना में और जापान में नॉर्मली लोग एक आम दिन में मास्क पहनते हैं बिफोर इवन कोरोना।
मैं जापान में कोरोना से पहले गया हूँ तो उससे पहले लोग मास्क लगाते थे और मैं हैरान था कि ये मास्क क्यों लगाया हुआ है उन्होंने। मुझे कोरोना के टाइम पे समझ आई इसकी वैल्यू। पहले मैं नहीं समझता था कि लोग ने क्यों लगाया हुआ है, बट मुझे वैल्यू समझ आई कि ये बेसिकली लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अपने आप को नहीं कर रहे, ये लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ये उनकी ह्यूमैनिटी है जो हमारे यहाँ नहीं है Pakistan में। हमारे यहाँ लोग उसको वो वैल्यू करते ही नहीं, समझते ही नहीं है। खास रहे हैं क्या, पान की पीके तो ऐसे फेंकते हैं जैसे मतलब वो गिफ्ट, हाँ मतलब सौ का नोट दे रहे हैं लोगों को ना, मतलब वो इवन पीछे पलट के भी नहीं देखते कि भाई पीछे से कोई आ रहा है।
कोई मसला नहीं है।
आप रिक्शे में, आप पैदल चल रहे हो, रिक्शे से पान की पीके उड़ के आ रही होती हैं, गाड़ियों से पान की पीके लोग तो इवन गाड़ी रोक के बीच रोड पे दरवाज़ा खोल के पान की पीके और ये मावा और मेवा पता नहीं क्या क्या दुनिया, सिगरेट के आपके बर्ड्स तो ऐसे आते हैं उड़ते उड़ते कि मतलब क्या गिफ्ट भेज रहे हैं, मतलब ना फूल की पत्तियाँ उड़ रही हैं। ये हाल है Pakistan में।
ऐसा ही है।
कॉमन सेंस नहीं है कि यार ये मैं थूक फेंक रहा हूँ, इसमें जरासीम है, ये ज़मीन पे जाएगा, कल को कोई चलेगा उसको लगेगा, उसको बीमारियाँ होंगी। तो आप जब भी तो देखें ना Pakistan में माशाल्लाह हॉस्पिटल भरे हुए क्यों हैं, इसी वजह से तो भरे हैं। आप दुनिया में किसी हॉस्पिटल जाएँ, मैं जाता हूँ, भरे हुए क्या मतलब खाली बिल्कुल ऐसा होता है कि यहाँ पर कोई पेशेंट ही नहीं है, एक दो पेशेंट कहीं से नज़र आएंगे और उनकी इमरजेंसीज भी क्या होंगी कि यार इनको फ्लू हुआ हुआ है, इनको क्या हुआ है। यहाँ तो सब ऑपरेशंस के लिए बैठे हुए हैं, सर्जरीज के लिए बैठे हैं लाइन से भरे हुए हैं।
भरे में फुल भरे में।
क्या हुआ, हार्ट अटैक। हार्ट अटैक तो यहाँ पर ऐसा है जैसे माशाल्लाह दुकान गए ईद पे शॉपिंग करने तो ईद का गिफ्ट लेकर आए कि हाँ जी हार्ट अटैक है माशाल्लाह फैमिली में, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, ये तो सब आप नॉर्मल, हाँ भाई क्या चल रहा है, हाँ भाई घर में शुगर है सबको, हाँ भाई क्या है, वो तो नॉर्मल है ब्लड प्रेशर। तो यहाँ तो ये तो हाल है हमारे यहाँ, मतलब वैल्यू ही इनकी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं कि हो गया तो हो गया, चल रहा है तो चल रहा है। ये मतलब ये गिफ्ट है गॉड का ना जो आपको मिला है माशाल्लाह कि जी ब्लड प्रेशर तो चाहिए होना है लाइफ में। उनको ये समझ नहीं आ रहा कि भाईजान आपका लाइफ स्टाइल ये सब चीज़ों की तरफ लेके जा रहा है। जो आप रातों को तीन तीन बजे चार चार बजे बैठ के पिज़्ज़े खा रहे हो, बर्गर खा रहे हो और उनकी कोई हाइजीन भी नहीं देख रहे हो किस ऑयल में पके हैं। अब तो वो ये भी समझ नहीं आता कि वो चिकन है भी नहीं है, वो कौन सा पीछे से गोश्त आ रहा है वो भी आपको नहीं पता। लोग खा रहे हैं, जो भी दे दो आप उनको, चूहा दे दो, जो दे दो, गधा, वो खा रहे हैं माशाल्लाह और खुशी है, खुश हैं उस बात पे।
बाद में पता चलता है उनको फिर।
वो बाद में पता चलता है कि जी यहाँ से खाया रेस्टोरेंट तो यहाँ तो चूहे बन रहे हैं। तो मतलब ये मतलब हाल Pakistan में ना, और लोग जो बना रहे हैं वो भी माशाल्लाह उतने ही हैं, उनके अंदर भी वो सेंसिटिविटी मर गई कि यार मैं किसको क्या खिला रहा हूँ। वो क्या, अब मैंने इसे कुछ बिरयानी की जगहों पे देखा, वो क्या कर रहे हैं, प्लेटों से बिरयानी बच के आ रही तो वही देगों में मिक्स कर रहे हैं, उसी को घुमा के आपको अगली प्लेट बना के दे रहे हैं। मेरे सामने मैं हैरान हो गया, मैं कहा ये कैसे कर रहे हैं लोग, मतलब वो क्या कर रहा है, प्लेट आई बच के उसने वहीं देख के पास जमा की, वो बंदा निकाले जा रहा है, वहीं से उसने वो चार पांच प्लेट उठा के उसमें मिक्स कर दिया।
रख दिए।
अब आप अक्सर देखेंगे कि जब बिरयानी बाहर से ऑर्डर करोगे तो उसमें चिकन आपको कटा हुआ मिलेगा, टूटा हुआ मिलेगा, तो आपको ये रियलाइज़ नहीं होगा कि फुल बोटी नहीं आई आपके पास, तो आपको रियलाइज़ नहीं होता कि वो क्या है। बेसिकली वो यही है कि वो दूसरे का जो बचा हुआ खाना है आप खा रहे हो।
क्योंकि उनका भी तो नुकसान है ना खाना फेंकना।
हाँ।
और वो खाना अगर वो फ़कीरों को देते हैं या लोगों को वैसे ही देते हैं चैरिटी में, वो उनको अच्छा नहीं लगेगा, उनका नुकसान है। वो कहते हैं यार इस, इससे भी सौ दो सौ रुपये बन जाए। तो ये हमारा मुल्क का अलमिया है भाईजान। इसमें आप फिर सोचो कि आप कहाँ सही करोगे इसको और कितनी चीज़ें सही करोगे और कहाँ कहाँ तक करोगे।
स्टैंड करते हैं।
मतलब आप फ़र्ज़ करें Pakistan में हज़ार या लेट सपोज़ दो लाख ईदी भी ले आएँ, दो लाख ईदी साहब जैसे लोग भी ले आएँ तो नहीं कर पाएंगे वो सही।
मुश्किल है।
आप फ़र्ज़ करें दो लाख जैसे आ, आ, आप बात करें कि जी मैं मतलब कोई मसीहा टाइप के दो लाख लोग ले आऊँ ना, कहीं दुनिया से इकट्ठा करके नेल्सन मंडेला भी ले आऊँ, मदर टेरेसा भी ले आऊँ, ईदी साहब को भी ले आऊँ, उसको भी आप दो लाख भी खड़ा कर देना, Pakistan नहीं सही हो सकता। क्या करेंगे आप? खुद सही करने आते हैं, आप खुद ख़राब हो जाते हैं। आप फ़र्ज़ करें लोगों बोल रहे हैं भाईजान कचरा इधर फेंको, कचरा इधर फेंको, कचरा इधर फेंको, दस लोग आपके सामने कचरा फेंक रहे हैं, कल आपके पास कचरा आएगा, बोलोगे यार मैं क्यों नीचे उतर के जाऊँ और नीचे उतर के जाके मैं कचरा फेंकूँ, यार यहीं से गाड़ी से फेंक दूँ।
बेला वजह का।
क्योंकि आप बोलेंगे यार ये सिस्टम ही सही नहीं हो रहा, मैं क्या करूँ। अब मैं कितनी दफ़ा सिस्टम के चक्कर में बैठा रहा कि यार जब मैं दस साल बाद आया, मैं कहा यार नहीं अच्छा होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए, मैं बेल्ट लगा रहा हूँ सीट का, लोग मुझे अच्छा मैं सीट बेल्ट बचपन से लगाता था शुरू से, पता नहीं मैं कहता ये है गाड़ी में कोई चीज़ है ना, इसका पर्पज़ है ना।
लगाना चाहिए हाँ।
अच्छा मुझे पहले पर्पज़ नहीं पता था, मैं कहता एक चीज़ लगी इसको यूज़ क्यों नहीं करता, तो मैं ऐसे ही लगा लेता था बेल्ट। लोग मजाक उड़ाते कि तुम बहुत अंग्रेज़ बने हुए हो, तुम बहुत वो हो, तुम बेल्ट लगाते हो, तुम ये करते हो। मैं कहा यार ऐसी है गाड़ी में बड़ा अच्छा लगता है बेल्ट लगा हुआ है गाड़ी में, मुझे उसकी कोई फीचर्स का नहीं पता था, लेकिन मुझे शौक था कि गाड़ी में कोई चीज़ है तो उसका कोई काम है। लेकिन बाद में मुझे पता चला यहाँ तो आप कोई सीट बेल्ट लगाना तो समझें ऐसी बुराई समझते हैं लोग कि आपने क्या बोल दिया, हालांकि वो सेफ्टी की चीज़ है आपकी।
हम्म,
आप खुदा ना खास्ता आपका एक्सीडेंट होगा तो सीट बेल्ट आपको काफ़ी हद तक बचाएगा, लोगों को पता ही नहीं है, पता ही नहीं है भाईजान।
बहुत इम्पोर्टेंट है।
और हेलमेट तो ऐसे ऊपर वो लगा देते हैं जैसे कोई मतलब ताज पहन रहे हैं ना, मतलब पूरा भी नहीं पहनते बाज़ लोग तो ना, मैंने देखा है ऊपर लगा दिया, हाथ में पकड़ लिया, हाँ टंकी पे रख दिया, पीछे लगा दिया, सर है बस अभी मैंने उतारा था वो, और उसमें कंटिन्यूसली मावे चल रहे हैं।
हेलमेट नहीं पहनते हैं यहाँ पे। हम्म। या वो बाइक की टंकी पे रख देते हैं बस। मतलब फ़र्ज़ पूरा हो गया।
वो एक तो मावा तो हमारे पता नहीं क्या ऐसा डिश है कि मुझे लगता है कि वो कॉम्प्लीमेंट्री लोगों को दिया जाता है। हर बंदा, मैंने बाइक पे कोई ऐसा बंदा नहीं देखा जो मावा ना खा रहा हो, और बाइक वाले स्पेशली और रिक्शे वाले क्यों मुझे समझ नहीं आती। पहले निस्वार में समझता था एक चीज़ है जो, लेकिन मैं समझता था वो एक कॉमन है पठानों के अंदर, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी उसको खाती है। मावा तो हर बंदा खा रहा है कराची में, सबके दांत ख़राब हैं सबकी, हाँ, और मतलब बाकायदा सवाल होता है कि भाई पड़ा हुआ है दो, थोड़ा सा दे, थोड़ा सा ला, थोड़ा सा खिला, मिल के पान की पी के मार रहे होते हैं।
मिलजुल के खाते हैं। है दे।
मतलब माशाल्लाह ऐसा होता है Pakistan को रोशन कर रहे हैं, मतलब लाइटें बोली लाइटें लग रही हैं Pakistan में, बरकी कुमकुमे लग रहे हैं, वो हाल है Pakistan का। तो ये Pakistan का बड़ा अलमिया है भाईजान, नहीं नहीं सही हो सकता। मैं तो आप समझिए सोचना ही मैंने छोड़ दिया कि Pakistan सही होगा, मतलब ये सवाल आप समझें कहीं आता है मैं बोलता हूँ नहीं हो सकता।
नहीं मुश्किल है। अच्छा phahad भाई आप पैशन की बात कर रहे थे। जैसे मेरा पैशन है कि मैं एम्ब्रॉयडरी में काम करना चाहता हूँ। हमने कहा कि यार किसी का अगर वीडियो का है तो वहाँ से हम कहीं हम Pakistan की तरफ़ निकल गए हम वापस आते हैं।
जी जी
वापस आके क्या कर उसने आइडेंटिफाई कर लिया कि उसने एक podcaster ही बनना है।
जी।
तो फिर वो अपने आप को कहाँ से स्टार्ट करे? यार आसान कर दे, जैसे आपकी फील्ड है, आप media के अंदर है, वो media में आना चाहता है, एक्टर बनना चाहता है,
जी। जी। जी तो देखिए पहले बात तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर वो मुझे पर्टिकुलरली मुझे फॉलो करने जाएंगे तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होंगे, उनको समझ नहीं आएगा, बड़ी खिचड़ी सी है, कॉर्पोरेट भी है, ये भी है, वो भी है। तो मैं अपनी एग्जांपल नहीं देता, मैं जनरली बोलता हूँ अगर अपना पैशन फॉलो करना चाहें तो सबसे बेसिक चीज़ ये कि आपका जो भी पैशन है उसके ऊपर आपकी स्टडी होनी चाहिए। फिर स्टडी ज़रूरी नहीं कि आपको इंस्टीट्यूट जाके करें, आप, आप तो आजकल माशाल्लाह ऑनलाइन बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं आपके पास, बहुत सारे रिसर्च सेकेंडरी इत्तेफाक से ना दुनिया में भी क्या हुआ है, सेकेंडरी रिसर्च बहुत हो चुकी है हर चीज़ पे, तो हर चीज़ पे आपको मटेरियल सब कुछ मिल सकता है, जो चाहिए आपको मिल सकता है।
सब कुछ ऑनलाइन है, बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म
अगर आप इवन गिटारिस्ट बनना चाहते हैं तो गिटारिस्ट बनने के लिए पहले हमें स्कूल जाना पड़ता था, टीचर ढूंढना पड़ता था, एक फ़ीस देना पड़ती थी।
हम्म
अब आप ऑनलाइन बैठ के ही गिटार नहीं सीख सकते हैं, पियानो सीखते हैं, हर चीज़ ज़रूरी नहीं है।
सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है।
इवन आप पेंटर बनना चाहते हैं ना, painter is a inborn skill कि आप, मैं एक बड़ा आर्टिस्ट हूँ, मैं पेंटिंग करता हूँ, बट आप पेंटिंग को भी अंदर निखार लाने के लिए और बहुत सारी चीज़ें टेक्निक्स के लिए आप ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स ले सकते हैं।
इसमें बल्कि ये भी ऐड ऑन कर सकते हैं कि अगर वो भी अब एक्सप्लोर ही करना चाहे कि यार मुझे मुझे मज़ा आएगा नहीं आएगा, तो पहले कोई थोड़ा सा टेस्ट एंड ट्रायल करें, वरना फील्ड चेंज कर लें।
जी जी। तो उसमें देखिए फील्ड चेंज करना फॉर अ पैशन बहुत मुश्किल है कि अगर आप फ़र्ज़ करें पैशनेट स्पीकर हैं तो आप हमेशा एक पैशनेट स्पीकर ही रहेंगे।
हम्म
अब वो आप चाहे थ्रू अब आप चाहे थ्रू podcast के थ्रू हों, चाहे आप वो कोई सेशंस के थ्रू हों, चाहे आप वो टीचिंग के थ्रू हों, चाहे आप वो कोई मस्जिद के मस्जिद ज्वाइन करके या कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन करके या कोई सोशल स्कूल ज्वाइन करके, आपका वो शौक़ और पैशन रहेगा ही रहेगा।
हम्म
आप जैसे बोलते हैं ना cricketer is always a cricketer, आप उसको चालीस साल की उम्र में पैंतालीस हज़ार बल्ला पकड़ाओगे उसके अंदर कहीं ना कहीं वो होगा यार मैं खेलूँ।
हम्म
जैसे मैं अक्सर, जैसे मैं लाइक मेरा शुरू का पैशन क्रिकेट का, तो अभी मैं कहीं भी गली में भी क्रिकेट होता देख रहा हूँ, मेरे पास पता नहीं क्यों दिल चाहता है जाके उससे बल्ला लूँ और बोलूँ कि यार भाई दो बॉल तो मुझे कराओ।
हाँ थोड़ा सा थोड़ा अंदर से
ज़रूरी नहीं कि एक ओवर खेलूँगा, बस वो अंदर से कि दो बॉल को ज़रा मारूँ तो हिट, तो वो दोबारा से जैसे अभी मैं रिसेंटली इंडोर क्रिकेट खेलने गया था, किसी ने इन्वाइट किया था मुझे, तो मेरे कोई मुझे लेने आए साहब ना, जैसे वो उनको बड़ा शौक था एक टाइम पे क्रिकेट खेलने का, जब वो मुझे लेने सिर्फ पिक करने आए तो उन्होंने कहा यार क्रिकेट खेल रहे हो? मैंने कहा हाँ यार क्रिकेट। उसने कहा यार दो बॉल खेलनी है बस। मैंने कहा यार अभी अंदर कोई और मैच शुरू हो गया। तो लिटरली मुझे अंदर जाके उस भाई के लिए सिर्फ रिक्वेस्ट करने, मैंने कहा भाई इनको सिर्फ दो बॉल खेलनी है प्लीज़ करवा दो किसी बॉलर से ना। तो आपका जो पैशन होता है वो कभी ख़त्म नहीं होता। मतलब आप किसी पोएट को बोलेंगे यार शेर सुनाओ सत्तर साल की उम्र में, वो सुनाएगा आपको, वो ये नहीं बोलेगा यार मेरा ख़त्म यार क्या बात कर रहे हो। बट उसमें क्या है, जब आप पैशन अपना फॉलो करने जा रहे हैं तो सबसे बड़ी बात उसमें आपकी रिसर्च और उसमें आपकी नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो कैसे बढ़ेगी आपकी कि दिन ब दिन उसमें आपको पढ़ते रहना है।
और वो सा
वो एक देखिए नॉलेज नेवर एंडिंग चीज़ है।
हम्म
आप अगर ये सोच लें कि मैं एक क्रिकेटर बनना चाहता था और मुझे क्रिकेट खेलना आ गई तो मैं उसी टेक्निक से खेलूँगा, तो आप समझे वहीं फेल हो गए। आप क्रिकेट के लिए दस हज़ार दफ़ा सीखते रहेंगे, अलग अलग कोचेज से सीखेंगे, अलग अलग मशीन से सीखेंगे कि मेरे जो बल्ला पकड़ने का स्टाइल है वो सही है नहीं है, मेरा बैट का वेट सही है नहीं है, मेरी ग्रिप जो है मुझे कितनी ग्रिप लगानी है बैट पे, दो लगानी है, तीन लगानी है, मुझे क्या बोलते हैं बैट का साइज़ क्या रखना है, मुझे फिर जो शॉट खेलना है वो कौन से शॉट को किस एंगल से खेलना है, किस हाइट से खेलना है, किस स्टांस से खेलना है, वो सब चीज़ें एक बड़ी रिसर्च है और इस पर कंटिन्यूसली आपको इम्प्रूव करना होता है।
कितनी हम्म
तो अगर कोई बंदा media ज्वाइन करना चाहता है, podcaster बनना चाहता है, या फ़र्ज़ करें एक ग्राफिक्स में आके कुछ करना चाहता है, एडिटिंग करना चाहता है, तो सबसे पहली चीज़ तो उसको ये अपने माइंड में रखना पड़ेगी, उसको सीखना पड़ेगा। और अगर वो ये सोच के आएगा कि मैं बहुत बड़ा लेखक हूँ या मैं बहुत बड़ा एडिटर हूँ पहले से और मैं दूसरा मुझे क्या सिखाएगा, तो उसकी जर्नी वहीं ख़त्म हो जाती है। दूसरा काम उसको क्या करना पड़ेगा कि किसी को किसी को मेंटोर बनाना पड़ेगा और उस मेंटोर से उसको बहुत चीज़ सीखना पड़ेगा। वो मेंटोर चाहे वो किसी को भी बना सकता है, ये नहीं कि वो इंडस्ट्री का कोई पर्टिकुलर बंदा ही ले, वो किसी दूसरे मुल्क से बंदा ले सकता है, वो ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स ले सकता है, वो ऑनलाइन सेशन ले ले, वो फ़ोन पे बात कर ले, बट वो किसी ना किसी को बना के कंटिन्यूसली उसको अपना काम दिखाए कि जो मैं काम कर रहा हूँ ये सही है या नहीं है। फीडबैक बहुत ज़रूरी है। आपको अपने काम पे जब तक आप फीडबैक नहीं लेंगे ना तो आपको तो आपको लगेगा कि मैं परफेक्ट हूँ।
तो फिर आप आगे नहीं बढ़ सकते।
जब तक आप फीडबैक लेंगे ना तब आपको अंदाज़ा होगा। अभी मैं आपको अपना रीसेंट एक्सपीरियंस बताता हूँ। After whatever twenty plus years मेरी जो media की एक प्रोफाइल थी, मैंने एक साहब को बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भेजी कि यार प्लीज़ इसको ज़रा सा ना मैं काम करना चाहता हूँ आपके साथ, I want to collaborate, please you know have a look.
हम्म।
उसने ये बोला कि यार तुम्हारी प्रोफाइल, और लिटरली उसने बड़े सख्त अल्फाजों में मतलब ये बोला कि बहुत घटिया प्रोफाइल है, मतलब उसने बड़े पोलाइटली ये बात बोली, लेकिन बड़े सख्त अल्फाजों में बोली जो मैं बयान नहीं कर सकता।
अच्छा।
उसने कहा what have you shared is not professional, I don't even like it, और ये और वो। अच्छा, मैं इस बात को ना बहुत अना पे लेके जा सकता था कि यार मेरा इस, इस जिस बंदे से मैं बात कर रहा हूँ उसको तो कुछ एक्सपीरियंस ही नहीं मेरे आगे, वो एक कंपनी में पर्टिकुलर पोजीशन में बैठा हुआ है, बस मुझे उससे वो काम निकालना है और ये करना है। बट मैंने उसकी बात को बहुत पॉजिटिव लिया। मैंने कहा यार हाँ ये सही बात बोल रहा है यार, मैंने अपनी प्रोफाइल पे तो काम किया ही नहीं है, मतलब मैं इतना काम कर चुका हूँ, जिस दिन प्रोफाइल बनी थी वो उसके बाद कितने सालों में पता नहीं क्या कुछ कर चुका हूँ, वो तो मैंने अपडेट ही नहीं की, तो मुझे उस पर पता कुछ पता ही नहीं था। वो तो जब तक इसने मुझे मेरी आंखें नहीं खोली तो मैंने उसको बहुत पॉजिटिवली लिया। मैंने उसी दिन प्रोफाइल पे काम शुरू किया, दोबारा प्रोफाइल बनवाई और उसको मैंने बड़ी बड़े यू नो पोलाइटली भेजी। मैंने कहा भाई can you please now review my profile, is it okay. मेरे लिए बड़ी इगोइस्टिक बात थी कि मैं एक ऐसे बंदे से जिसका मेरा इंडस्ट्री का कोई एक्सपीरियंस नहीं, कोई मैच नहीं, आप दोनों प्रोफाइल को पेपर्स पे रखेंगे, आप बोलेंगे ये तो कुछ भी नहीं है यार इसके आगे। लेकिन मैंने फिर भी उसको वो इज्जत दी, वो रिस्पेक्ट दी। मैंने कहा इसने मुझे फीडबैक दिया और ऑनेस्ट फीडबैक दिया, तो मुझे वो चेंज करना है। तो आपको अपने अंदर से ना असल ईगो ख़त्म करना पड़ेगा कि यार मैं एक, आप जो पोजीशन होल्ड करते हैं वो आप करते हैं ना। अगर फ़र्ज़ करें मैं ये बोलूँ Tahseen भाई आपकी ये पोजीशन नहीं है, क्या आपकी पोजीशन चली जाएगी?
ठीक है।
वो नहीं जाएगी ना, आपकी पोजीशन वो रहेगी, आपका वो स्टेटस रहेगा, आपका जो जो आपने अचीव किया वो नॉलेज और जो भी स्किल्स आपके रहेंगे।
नहीं नहीं।
तो मेरे बोलने से किसी के बोलने से क्या फ़र्क पड़ता है?
कोई फ़र्क नहीं
तो आपका ईगो नहीं हर्ट होना चाहिए। आप इंडस्ट्री में आए या किसी भी फील्ड में काम करें, कॉर्पोरेट हो, media हो, आपको अपना ईगो नहीं हर्ट करना चाहिए कि मेरा ईगो हर्ट हो रहा है। आपको अपने ईगो को तो समझे ऐसे बैग में पैक करके घर में कोई स्टोर में रख के आ जाए, सिक्योरिटी बॉक्स में, कि ईगो है ही नहीं।
तो मुझे अगर कोई बोल रहा है कि वेट करो या ये टाइम इतना लगेगा या ये इसमें ये चीज़ लगी तो मैं बोलता हूँ कोई बात नहीं यार, काम के लिए I it's it's alright it's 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 fine. कोई ईगो क्यों ऐड करूँ कि नहीं यार मेरा कोई आगे कोई काम तो नहीं, हाँ अनलेस हमने कोई कमिटमेंट किया हो कि जी एक डेढ़ घंटे का काम है, दो घंटे का काम है, मेरा आगे कोई काम है, then it's a different thing.
ठीक है।
But again उसमें ईगो की कोई बात नहीं, वो मेरा कमिटमेंट है, प्रोफेशनल बात हो रही है। लेकिन लोग जो है ना यहाँ पे एक सबसे बड़ा हमारा डिलेमा क्या है कि लोग ईगो बहुत है, अना पे ले जाते हैं कि यार इसने बोला कैसे तुम्हारी एक्टिंग अच्छी नहीं है, इसने बोला कैसे मेरा डिज़ाइन अच्छा नहीं है, इसने ये कैसे बोला मेरी एम्ब्रॉयडरी अच्छी नहीं है, इसको क्या पता ये कहाँ का बच्चा है, इसने कहाँ से एम्ब्रॉयडरी सीखी है, यार ये मुझे बोलेगा मैं 2006 से एम्ब्रॉयडरी बना रहा हूँ, इसने ये कैसे आके बोला कि एम्ब्रॉयडरी का ये धागा जो है इसका कलर अच्छा नहीं है या मटेरियल अच्छा यूज़ नहीं कर रहे, यार आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, ये कौन होता है बोलने वाला।
बहुत ज़्यादा है। <laughs> ऐसे
तो इमेजिन हमारे यहाँ फीडबैक लेने की बजाय, समझने की बजाय ये क्या सही तो नहीं बोल रहा। जब आप वो बात वैलिडेट कर लें कि हाँ यार ये सही बोल रहा है नहीं बोल रहा, इसने सही बोला है नहीं बोला, तब जाके फिर आप अपना ईगो दिखाएं ना उसको कि अगर उसने गलत बोला है, गलत पिन पॉइंट किया है, तब आप उसको चैलेंज करें, नहीं सर आपने मुझे जो पॉइंट बोला था, आपने मेरी क्वालिटी पे पॉइंट रेज किया, मैं आपको ये अपने सर्टिफिकेट्स दिखाता हूँ, मेरी जो, जो रॉ मटेरियल है वो इधर से आता है, ये इसके सर्टिफिकेट्स हैं, ये उसके ऑर्डर की रिसीट है, मैं आपको कंफर्मेशन देना चाहता हूँ, ये Pakistan का और दुनिया का बल्कि बेस्ट मटेरियल मैं यूज़ करता हूँ। तो आपने जो बात बोली कि ये दुनिया का बेस्ट मटेरियल नहीं है, मैं आपको वैलिडेट कर रहा हूँ बात को, देन आप चैलेंज कर सकते हैं जब आप अपनी रिसर्च कर लें, उससे पहले नहीं। बट हमारे यहाँ क्या है कि हम पहले ही you know वो कर लेते हैं, जंप लगा लेते हैं कि कंक्लूजन पे कि नहीं जी इसने गलत बोला, ये कौन है, कौन बोलता है। तो अपने पैशन में आपको सबसे पहले रिसर्च करनी है, अपना ईगो जो है आपने बिल्कुल नीचे रखना है, आपने एक मेंटोर बनाना है जो आपको कंटिन्यूसली गाइड करते रहे।
नीचे करना।
एक नहीं, ज़रूरी नहीं एक मेंटोर हो, दस मेंटोर हो आपके, पंद्रह मेंटोर हो, बीस मेंटोर हो, जो आपको कंटिन्यूसली गाइड करते रहे, सिखाते रहे, समझाते रहे, आपको आगे ले जाते रहे। ये आपकी जर्नी है और जो आपको फ़र्ज़ करें कि आपकी जर्नी में आगे बढ़ने में मदद करें, ये नहीं कि वो आपका क्रेडिट ले जाएंगे। यहाँ बड़ा डर लगा रहता है कि मेरा क्रेडिट ले जाएगा, मेरे कॉन्टैक्ट्स ले जाएगा, मेरा काम ले जाएगा। आपको अपने पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपको अपने आप पे बिलीव होना चाहिए कि यार ये मेरा क्लाइंट लेके नहीं जा सकता, मेरे क्लाइंट को मेरे पास आना है तो वो आएगा, मेरा स्किल है, मेरा मेरी अपनी एक आइडेंटिटी और हर बंदे की अपनी आइडेंटिटी है।
आएगा।
हमारे इस रूम में जितने भी लोग काम कर रहे हैं वो सबकी अपनी एक इंडिविजुअलिटी है, वो सबकी एक वैल्यू है और सबका अपना एक स्किल सेट है। मैं किसी को रिप्लेस नहीं कर सकता, कोई मुझे नहीं रिप्लेस कर सकता। मैं वो मुझसे अच्छा हो सकता है, वो मुझसे बुरा हो सकता है, वो मैं नहीं हो सकता। आप समझ रहे हैं?
ऐसा ही है बिल्कुल।
वो मुझसे बहुत आगे जा सकता है या वो मेरे बहुत पीछे रहेगा। वो मेरी वो मेरी सक्सेस जो मेरी है, जो मेरा नाम है, वो वहाँ तक नहीं पहुँच सकता। ना मैं आपको आपके स्टेज को मैच कर सकता हूँ, ना आपके स्टेज को कोई मैच कर सकता है। आपकी अपनी जर्नी है, आपने वो किस अंदाज से की है। ये तो नहीं है ना कि हमने रेस में एक ही पॉइंट से स्टार्ट किया सबने, आप फर्स्ट टाइम है सेकंड, ऐसा भी नहीं है।
ऐसा नहीं।
हर बंदे ने अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं से स्टार्ट किया है, किसी जगह से स्टार्ट किया है, किसी रिसोर्सेज के साथ स्टार्ट किया है, एक सर्टेन सराउंडिंग के साथ स्टार्ट किया है, सिचुएशन में स्टार्ट किया है, किसी ने अंडर द लाइट्स पढ़ा है, किसी ने एसी में बैठ के पढ़ा है, किसी ने आप समझें अपने बिल्कुल कंफर्ट जोन में बिस्तर पर लेट के बिल्कुल अंडर उनके नीचे नौकर चाकर काम कर रहे हैं, उसमें पढ़ा है, तो ये डिपेंड करता है और सबकी फिर जर्नी अलग है, वो मैच नहीं हो सकती।
बिल्कुल ऐसा ही है।
तो जब आप अपना पैशन फॉलो कर रहे हो तो आपको सबसे पहले मैच भी नहीं करना अपने आप को किसी से कि जी मैं अगर एक एक फ़र्ज़ करें पेंटर हूँ तो मैं एम एफ हुसैन से अपना कंपेयर, आप एम एफ हुसैन को अपना मेंटोर बना के, अपना आइडियल बना के उस पर काम ज़रूर करें कि मुझे वो एम एफ हुसैन का स्टाइल पसंद है तो मुझे एम एफ हुसैन का स्टाइल अचीव करना है। बट आप एम एफ हुसैन ना बने या बनने की कोशिश मत करें, उसको फॉलो ज़रूर करें कि हाँ ये मुझे उनका काम पसंद है। इसी तरह अगर आप आप लिख रहे हैं तो आप ये ना बोलें कि मैं अनवर मकसूद बनना चाहता हूँ या मैं अनवर मकसूद, आप बोले कि मैं अनवर मकसूद साहब ने जो भी काम किया मैं उनके जैसा काम करना चाहता हूँ। मैं अगर एक सोशल वर्कर हूँ तो मैं ईदी साहब को ईदी नहीं बनना चाहूँगा, मैं ईदी साहब जैसा बनना चाहूँगा, क्योंकि ईदी साहब को कोई बंदा रिप्लेस नहीं कर सकता, ना करना चाहेगा ना होगा।
नहीं कर सकते एग्जैक्टली ऐसा है।
मैं कायद आज़म नहीं बन सकता, बट मैं कायद आज़म के रूल्स को फॉलो करते हुए मोहम्मद अली जिन्ना के एक ऐसा पॉलिटिशियन या ऐसा आदमी ज़रूर बन सकता हूँ जो मुल्क के लिए अच्छा काम करे। मैं अगेन कायद आज़म नहीं बन सकता। तो ये सब चीज़ें हैं जो लोगों को समझनी है। लोग क्या कहते हैं कि मैं वो बनना चाह, वो बनना इसके चक्कर में क्या करते हैं, वो अपनी आइडेंटिटी और अपनी चीज़ें भी भूल जाते हैं। वो कहते हैं कि जी अनवर मकसूद साहब ने ऐसा लिखा तो मैं भी ऐसा ही लिखूँगा, ऐसा बोला तो ऐसा बोलूँगा। आप उनकी मिमिक्री तो नहीं कर रहे, आप उनको इम्पर्सोनेट तो नहीं कर रहे, आप बेसिकली उनके स्टाइल को फॉलो कर रहे हैं।
हम्म।
तो उसमें आपने अपना स्टाइल भी तो रखना है ना, अपनी इंडिविजुअलिटी भी तो ऐड करनी है। फिर आप कैसे बनोगे? मैं अगर पोएट बन पोएट पोएट्री करते करते जॉन एलिया को अगर मुझे जॉन एलिया पसंद है तो उसका मतलब ये थोड़ी कि मैं जॉन एलिया की हर चीज़ को एक एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट करूँगा, मैं अपनी इंडिविजुअलिटी भी तो ऐड करूँगा ना उसमें। तो ये बड़ा मसला है हमारे पैशन को फॉलो करने में। लोग अगेन वही बात आती है जो हमने शुरू में की थी, लकीर के फ़कीर, ट्रेंड को फॉलो करना, और ये ये सब उसी में चली जाती है।
अच्छा एक चीज़ और ऐड करते हैं इसके अंदर मैंने अक्सर सुना है कि पीआर के बगैर नहीं ग्रोथ हो सकती है। इज़ इट करेक्ट कि इस media के अंदर अगर कोई बंदा आ रहा है तो बोलता है पीआर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, है मतलब उसके बगैर नहीं आगे आगे जा सकते।
जी जी। देखिए आपकी ना इन चलें पीआर को अपनी जगह एक जगह रखते हैं, उससे पहले ना आपकी अपनी स्किल सेट्स क्या हैं वो बड़ी डिपेंड करती हैं। देखिए आजकल पैसे दे के फ़र्ज़ करें मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैंने लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं किया, ना मैंने काम किया ना कुछ किया, आज मैं पैसे दे के किसी भी टीवी चैनल पर बैठ सकता हूँ, even to to an extent C N N पे बैठ सकता हूँ, to an extent B B C पे बैठ सकता हूँ, बगैर कुछ किए हुए।
ठीक है।
सिर्फ मैंने उनके जो पीआर के चार्जेस हैं वो पे किए कि जी आप क्या चार्ज करते हो। आजकल इवन टाइम स्क्वायर के ऊपर आपका जो वीडियो है वो चल जाती है बगैर कुछ किए हुए, सिर्फ आपने वो पे किया अमाउंट। मैं कुछ भी इवन हैप्पी बर्थडे का मैसेज चलाना चाहता हूँ, बुर्ज खलीफा पे चल सकता है। तो क्या उसका मतलब ये कि मैंने बहुत कुछ अचीव किया मैंने लाइफ में? मैं आज फ़र्ज़ करें बुर्ज खलीफा के जो चार्जेस हैं वो पे करूं, उनको बोलूं जी आप चला दें कि जी Caiyad Phahad is a greatest star of the world, happy birthday to Caiyad Phahad, वो चला भी दे, पूरी दुनिया वो देखे भी, क्या मैं एक दुनिया का बहुत बड़ा star हूँ?
हाँ।
नहीं। तो ये मसला है हमारी पीआर के अंदर। अभी जो बात आ गई ना वो बिजनेस आ गया है, तो उसने पूरी जो टैलेंट को है ना वो ख़त्म कर दिया। अब टैलेंट की वैल्यू जो है ना पीआर के सामने कुछ भी नहीं है। एक पीआर का बंदा जो है ना किसी को भी star बना दे, अगर उसके पीछे सपोर्ट है।
हम्म।
लेट सपोज़ आप एक, मैं और आप हैं, हम दोनों एक एक्टर हैं, आपके पीछे दस लोग इंटरव्यू कर रहे हैं आपका, दस लोग आपको न्यूज़पेपर बुला बुला रहे हैं, टीवी पे बुला रहे हैं, बुला रहे हैं।
ठीक है।
मुझे एट द सेम टाइम मैं भी एक्टिंग कर रहा हूँ और हम दोनों बिल्कुल कह लें लेवल की एक्टिंग कर रहे हैं।
सेम है।
एंड एंड में मशहूर कौन हो रहा है? आप हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपके पीछे दस न्यूज़पेपर बात कर रहे हैं, दस टीवी बात कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, लोग पूछ रहे हैं, मेरे से कोई भी बात नहीं कर रहा। क्या मैं आपसे ज़्यादा टैलेंटेड नहीं हूँ? अब मैं इसको इस तरह से लेके चलता हूँ कि अगर आप बात करें Pakistan में एक्टिंग की, तो क्या वहीद मुराद साहब या नदीम साहब एक अच्छे एक्टर नहीं थे? क्या शफ़क़त चीमा एक अच्छा एक्टर नहीं है? बट क्या शफ़क़त चीमा हुमायूं सईद जितना फेमस है? नहीं। क्या सोहेल अहमद साहब की वैल्यू सोशल media पे या आप कह लें एक इवेंट हो जिसमें सोहेल अहमद साहब आए हुए हों और फैसल कुरैशी आए हुए हों, तो लोगों का रुझान क्या फैसल कुरैशी की तरफ ज़्यादा नहीं होगा? होगा।
ऐसा ही होगा।
क्या सोहेल अहमद फैसल कुरैशी से बड़ा एक्टर नहीं है? तो ये हमारे यहाँ बड़ा डिलेमा है और ये Pakistan का है। इसी तरह मैं आपको बाहर ले जाऊँ, क्या इरफान खान शाहरुख खान से बड़ा एक्टर नहीं है? वो है। क्या इरफान खान को वो रिस्पॉन्स मिलता है जो शाहरुख खान को मिलता? कभी भी नहीं होता। तो तो उसकी वजह उसकी वजह क्या है?
नहीं होता, बिल्कुल ऐसा सही कह रहा है।
पीआर। अब क्या इरफान खान ने पूरी ज़िंदगी अपनी पीआर पे शायद नहीं काम किया होगा? क्या वो इंटरव्यू नहीं दे सकता था? क्या वो दस जगह पे नहीं आ सकता? वो इवन आ भी आता। बट क्या है कि ये देखें, पीआर में पॉइंट क्या है कि एक बंदा सिर्फ अपनी पब्लिक के लिए और पब्लिक अपेयरेंस के लिए काम कर रहा है। शाहरुख खान को कंटेंट से कोई मतलब नहीं है कि उसकी फ़िल्म के अंदर कंटेंट क्या है, कितना अच्छा है। वो इस फिल्म के अंदर ज़बरदस्ती पंजाबी बोल रहा है डंकी में, क्या वो उसके एक्सेंट पे पंजाबी मैच हो रही है? बिल्कुल मैच नहीं हो रही। क्या उसके उसकी प्रोफाइल पे वो पंजाबी एक्सेंट और वो बात मैच हो रही है? नहीं हो रही। ज़बरदस्ती बोल रहा है, हाँ जी तुसी आया कर लो, तुसी आया कर लो, तो वो मैं वो समझ ही नहीं आ रही वो क्या बोलता बात करना। वो पंजाबी ऐसे तो बात नहीं करते, तो वो नेचुरल लग रहा है कि वो वो उसको कंटेंट की परवाह नहीं है। सलमान खान को कंटेंट की परवाह नहीं है। वो बोलता है कि मैं कुछ भी करूँगा वो star बन जाऊँगा, वो फिल्म बड़ी हिट हो जाएगी, मैं दस लोगों को उड़ाऊँगा, मारूंगा, गिराऊंगा, ये करूँगा। तो वो फिल्म तो नहीं है ना, वो कंटेंट तो नहीं है ना। अब उसमें क्या है कि जो लोग कंटेंट पे काम कर रहे हैं, ओम पुरी हो गए, नसीरुद्दीन शाह हो गए, नवाजुद्दीन सिद्दीकी हो गया, इरफान, अब ये क्या उनकी वो वर्थ है उन जैसी नहीं है? तो पीआर क्या करती है कि आपकी जो एक्चुअल वर्थ है, आपका जो एक्चुअल टैलेंट है, अब ये पीआर की ज़रूरत उन्हीं को ही होती है ना जिनकी एक्चुअल में कोई वर्थ नहीं है, जिनकी एक्चुअल में वो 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 किस लिए काम कर रहे थे कि मेरी पब्लिक प्रोफाइल बने, मैं पब्लिक में आऊँ। क्या आपका काम आपका काम इतना बोलना चाहिए ना भाई?
हम्म।
इरफान खान का काम बोलता है, नवाजुद्दीन सिद्दीकी का काम बोलता है, क्या उसके इंटरव्यूज़ बोलते हैं? क्या वो शो में जाके नाचता है? क्या वो डांस करता है? क्या वो शो host करता है? कुछ भी नहीं करता।
क्या नहीं कर सकता? कर सकता है। क्या वो उतने ही शो host नहीं कर सकता जो शाहरुख खान कर रहा है? कर सकता है। क्या वो उतने ही शो में डांस नहीं कर सकता? कर सकता है। बट पीआर क्या कर रही है कि वो कहती है कि भाई ये शोज़ करना ज़रूरी है शाहरुख साहब, ये शो में आपका जाना ज़रूरी है, ये फ़लाने मिनिस्टर से आपका मिलना ज़रूरी है, ये उससे मिलना आपका ज़रूरी है, ये सोशल कॉज में आपने एक दरख्त लगा दिया तो ये बड़ा ज़रूरी है, आजकल बड़ा इंपॉर्टेंट है दरख्त लगाना। आप जाके फ़लाने कॉज पे बात कर दें, फ़लस्तीन पे बात कर दें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपने फ़लस्तीन को अपने शो में जाके बोल दिया, आप आज पूरे सोशल media पे बात करेगा।
हम्म।
अभी बाकी जो लोग अपने कंटेंट पे, अपनी चीज़ों पे काम कर रहे हैं, वो चीज़ों की परवाह नहीं करते, वो अपने मेहनत ही कर रहे हैं कंटिन्यूसली। क्या एम एफ हुसैन, क्या आपके सामने अनवर मकसूद या और बहुत सारे लोग दुनिया में जितने हैं, क्या वो ये पीआर करते रहते थे बैठ के? वो अपना काम मदर टेरेसा को ले लें, ईदी साहब को ले लें, पूरा Pakistan अगर ईदी साहब चाहते हो पूरा Pakistan का media उनके घर के बाहर खड़ा रहता दिन रात। ऐसा है नहीं है?
बिल्कुल ऐसा है।
किया उन्होंने? नहीं किया, ज़रूरत नहीं ना उनको, वो उनका काम बोलता था भाईजान। तो आपके काम को आपने ये डिसाइड करना है कि क्या मुझे पीआर से star बनना है, क्या मुझे सोशल media को पे करके, Instagram को पे करके, Facebook को पे करके अपने एड्स बढ़ाने हैं, अपनी व्यूइंग बढ़ानी है, अपने लाइक्स बढ़ाने हैं, ज़बरदस्ती फेक कमेंट्स करवाने हैं, you know. और मैंने अपनी टीम बनाई हुई है जो दस पंद्रह लोगों की है, जिनका काम बैठ के पूरा दिन मेरे पोस्ट को शेयर पे शेयर करना है, शेयर पे शेयर करना है, कमेंट पे कमेंट करना है, और मुझे पूरे सोशल media पे दस उनको सैलरी भी दे रहा हूँ, मैं उनको बेनिफिट्स भी दे रहा हूँ। वो बैठ के मेरे एसी वाले कमरे में दस के दस बंदे सिर्फ पूरे दिन ये काम कर रहे हैं, Caiyad Phahad great work, Caiyad Phahad amazing, share करो, ये करो, वो करो। ये तो नहीं भाईजान इससे होता ना। आज मेरी सोशल media की फॉलोइंग क्यों कम है? इसी वजह से कम है कि मेरा फोकस उस पर है ही नहीं, मेरी अर्निंग उससे नहीं होती, मैं उससे रिकग्नाइज़ नहीं होता, मैं अपने आप को उससे रिकग्नाइज़ भी नहीं कराता। अगर लोग बोलते हैं कि आपकी सोशल media फॉलोइंग यार वैसी नहीं जितनी आपका काम है या जितनी, मैं कहता हूँ हाँ यार ठीक है, लोग नहीं करते, मैं फोर्स नहीं कर सकता लोग को, मैं जाके मार्केटिंग नहीं कर सकता, मैं क्यों पैसे दे के अपने एड्स बढ़ाऊँ, क्यों मैं अपने लाइक्स बढ़ाऊँ, क्या मैं नहीं बढ़ा सकता, क्या मैं आज बैठे बैठे आज दिन आपसे इंटरव्यू के दौरान ही अपना आ, सोशल media की फॉलोइंग एक मिलियन पे नहीं लेके जा सकता? लेके जा सकता हूँ। मैं एक कंपनी को कॉल करूँगा, बोलूँगा भाई आपके अकाउंट में इतने पैसे डाल रहा हूँ प्लीज़।
हाँ ऐसा होता है।
ऐसा ही है ना भाईजान। मैं आपको इसका एक और पॉइंट ऑफ व्यू बताता हूँ। आप जो लोगों की फॉलोइंग एक मिलियन, दो मिलियन, पाँच मिलियन है ना, आप उनके एक्चुअल जाके लाइक्स देख लें, आप उनके कमेंट्स देख लें, आप उसका रेशियो से ही समझ जाएंगे कि एक मिलियन जिनको फॉलो कर रहे हैं उनके बीस लाइक्स आए हुए हैं, चालीस लाइक्स आए हुए हैं, सौ लाइक आए हुए हैं। ये ऐसा पॉसिबल है रियल लाइफ में कि आपको एक मिलियन लोग फॉलो कर रहे हो और आपके सौ लाइक्स हो या डेढ़ सौ लाइक्स हो? बनता है लॉजिक भाई?
नहीं बनता लॉजिक, लेकिन वो लोगों का साइको बिल्ड हुआ हुआ है कि वन मिलियन
वो, वो उतना ही देखते ना, इतनी रिसर्च में कोई जाता नहीं कि यार इसके पोस्ट तो ज़रा चेक करो, दस पोस्ट है इसके लास्ट दस पोस्ट चेक करो, दस पोस्टों में क्या है।
नहीं जाए
लोग सीधा देखते हैं यार एक मिलियन फॉलोअर ग्रेट, इसको बुलाओ, इससे बात करो या उसको podcast पे बुलाओ, यार ये तो बड़ा मशहूर है।
बात कर
लेकिन मेरे वो podcast को देखने वाला कौन है, ये व्यूअरशिप क्या है।
अब मे, मेरी क्या है कि मैं अपने कंटेंट को और अपने नेटवर्क को बिल्ड करता हूँ कि मेरे नेटवर्क में इंडिया से भी लोग हैं, मेरे नेटवर्क में यूएस से लोग हैं, कनाडा से लोग हैं, जिसमें फिल्म प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, राइटर्स हैं, म्यूजिशियंस हैं, सिंगर्स हैं, बड़े बड़े सिंगर्स हैं उसमें। मैं उनसे बात करता हूँ, चैट करता हूँ, वो सब मेरे स्टेटस देखते हैं, बात करते हैं। तो हम एक अलग इंटेलेक्चुअल लेवल पे काम कर रहे हैं। पर लोगों ने क्या किया कि पीआर को ना एक अच्छी तरह से यूज़ करने की बजाय, एक पीरियड था एटीज़ में, नाइन्टीज़ में, जहाँ पीआर को बहुत अच्छा यूज़ किया जाता था। बट ओवर द टू थाउजेंड से जब आपका टू थाउजेंड शुरू हुआ है, उसमें क्या हुआ है, उसके बाद से लोगों ने उसको पीआर को एक गलत तरीके से लेके जाना शुरू कर दिया। एक एक पैसे वाली इंडस्ट्री हो गई कि आप मुझे पैसे दो, मैं आपको इतना मशहूर कर देता हूँ, आप मुझे पैसे दो, मैं आपके आज ना सी एन एन में इंटरव्यू करा देता हूँ, आज मैं जियो में इंटरव्यू करा देता हूँ।
ऐसा ही है।
क्या मैं डेली बैठ के हज़ार लोगों को इंटरव्यू नहीं दे सकता? दे सकता हूँ मैं, हज़ार चैनल पे बैठ, मैं हर चैनल पे सुबह से लेकर शाम तक बैठ सकता हूँ। बट क्या करना पड़ेगा, मुझे पे करना पड़ेगा, मुझे एक बंदे को पैसा खिलाना पड़ेगा। मैं क्यों करूँ? और आज भी ये नहीं कि आज भी मेरी बात होती है लोगों से, मैं कहता हूँ यार भाई कब बुला रहे हो चैनल पे, वो कहते हैं भाई पैसे कब दे रहे हो। मैं कहता हूँ भाई क्यों, मैंने काम नहीं किया क्या, कि मेरा काम आपको अच्छा नहीं लगा क्या, क्या मैं अब तक, और आप देखें किस्मत से आज तक मेरे जितने भी इंटरव्यूज़ हैं, जियो पे कह लें, बोल पे कह लें, या जितने भी चैनल्स पे, वो सब मेरे अपने टैलेंट पे या मुझे लोगों ने बुलाया है। वो कहीं पर भी एक रुपया मैंने किसी को नहीं दिया। और उसकी वजह ये कि क्यों आ, लोगों ने बोला है मुझे।
हम्म।
इवन मुझे कल रात को भी एक मैसेज आया किसी सोशल media से, हमारी बात चल रही थी, उनने कहा मैं पोस्ट के और स्टोरी के दो हज़ार रुपये लेता हूँ, तो Pakistani दो हज़ार रुपये, पोस्ट भी लगेगा आपका, आपकी स्टोरी भी लगेगी और आपको मैं Highlights में भी डालूंगा अपनी।
अच्छा। हाँ हाँ।
तो मैंने कहा तो अच्छा, मैंने सोचा दो हज़ार रुपये कुछ भी नहीं है, लेकिन मैंने कहा क्यों मैं इसकी प्रोफाइल में आऊँ, तो मैंने इसको बोला, मैंने कहा यार क्यों नहीं कोलैबोरेशन करके कर लो यार प्रोजेक्ट, क्यों दो हज़ार रुपये ले रहे हो? तो उसने कहा नहीं ये मेरा चार्ज है। फिर इसी तरह सोशल media पे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो एक ही बंदा या एक ही कंपनी चला रही है अलग अलग नाम से। अब आप एक को अप्रोच करो, वो बोलता है कि यार मैं पैसे लूँगा, दूसरे को जाओ बोलता है आपने अभी तो मुझे कांटेक्ट किया था, मैं वही हूँ, ये कंपनी मेरी है। फिर तीसरे के पास जाओ तो वो बोलता है कि मैं ही हूँ। आप समझ रहे हैं बात?
अच्छा मतलब ये सेम ही है कि
एक ही कंपनी जो है वो अलग अलग नाम से खुद ही कंपटीशन में, जैसे ये ये बिजनेस में मैंने देखा है, एक ही बंदे ने दो रेस्टोरेंट बराबर बराबर खोली, एक ही बंदे ने दो सलून बराबर खोल लिए, कि इधर नहीं तो इधर तो जाएगा, इधर नहीं तो इधर तो जाएगा, पैसा किसके पास आ रहा है एंड में?
हाँ।
मेरे पास आ रहा है, मैंने इसके पैसे कम रखे हुए हैं, इसके ज़्यादा रखे हुए हैं।
उसी के पास है।
वो बोल रहा है यार बराबर में वो शेफ दस की करता है, तुम पंद्रह रुपये ले रहे हो, मैं दस वाले से कराऊंगा। करा लो, पैसा तो मेरे पास ही आना है। ये बात लोगों को नहीं पता, लेकिन ज़ाहिर बात है मैंने सब चीज़ों पे रिसर्च की है, काम किया है, बैठा हूँ, उस वो डायनामिक्स समझे हैं, वो साइकोलॉजी समझी है कि मैंने कहा यार ये बराबर वाला वो कौन है, कह रहा है उसका ओनर एक ही है। तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है, अपनी कॉम्पिटिशन में खड़ा हुआ है वो। कह रहे हाँ वो मोनोपोली है।
हाँ।
कि मैंने ही हर जगह पे अपने रेस्टोरेंट्स खोल दिए, हर जगह मैंने अपने ही अलग अलग नाम से वो खोल लिए। तो इसी चीज़ को मैं इस ट्रेंड को लेके चल रहा हूँ। तो ये ये भी एक लोगों का तरीका है। तो पीआर हमारे यहाँ आज के दौर में मैं बोल रहा हूँ लिटरली मेरे पास लोगों ने कांटेक्ट करके बोला है कि आपको सीएनएन पे बैठना है, मैं आपको सीएनएन पे बिठा सकता हूँ, आपको फोर्ब्स के मैगजीन के कवर पे ला सकता हूँ। मैंने कहा, यार नहीं, ख्वाहिश है, आऊँगा, ज़रूर आऊँगा, बट पैसे दे के नहीं आऊँगा। बुर्ज खलीफा पे मुझे ज़रूर दिखना है, लेकिन मैं बुर्ज खलीफा पे पैसे दे के नहीं आऊँगा। मुझे वो बुर्ज खलीफा पे चाहता हूँ कि बुर्ज खलीफा ख़ुद बोले कि भाई हमें आपका वो फ़िल्म लगानी है या आपका पोस्टर लगाना है। तो अब यही है, इसी वजह से अगर आप मेरी बीस साल की जर्नी देखें तो लोग बोलते हैं कि आप, आपका स्टेटस वो नहीं हुआ जो लेट सपोज़ फैसल कुरैशी साहब और मैं एक साथ काम करते थे, हमसे उम्मीद से मैं वो भी host थे, मैं एक्टिंग कर रहा था, साथ ही हमारा काम शुरू हुआ। उनका समझे फ़िल्म का काम पहले का है, वो फ़िल्म पहले से कर रहे थे, नाइन्टीज़ से कर रहे थे फ़िल्म, लेकिन जब उन्होंने टीवी ज्वाइन किया तो टीवी के आपसे उनका मेरा काम साथ साथ शुरू हुआ होगा। बट उन्होंने क्या किया, consistently TV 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 acting की। मैं क्या हुआ, उसमें पढ़ता भी रहा, नौकरी भी करता रहा, जॉब भी करता रहा, अपने कॉर्पोरेट प्रोफाइल भी बढ़ाता रहा, इवेंट्स भी करता रहा, अपने ट्रेनिंग्स भी करता रहा। तो मैं एक डाइवर्स पोर्टफोलियो में ले गया। मुझे लगा कि शायद मैं, अगर मैं भी शायद एक्टिंग एक्टिंग करता रहता तो आज शायद प्रॉब्ली मैं और फैसल कुरैशी एक ही लेवल पे बैठे होते Pakistan में। बट मैंने उसको नहीं सोचा कि मुझे ये लेवल अचीव करना है, मुझे लगा कि शायद मुझे इससे बड़ा लेवल अचीव करना है जिसमें मैंने एनजीओ के लिए भी काम करना है, मैं अब चैरिटीज़ के लिए भी काम कर रहा हूँ, मैं और बहुत सारी चीज़ें कर रहा हूँ। अब मैं सिंगर्स के लिए भी काम करता हूँ, सेलिब्रिटीज़ के लिए भी, एक्टर्स के लिए, मैं उनके लिए भी काम कर रहा हूँ, खुद भी काम कर रहा हूँ। मैं शो भी host कर रहा होता हूँ, मैं क्या बोलते हैं टीवी शोज़ भी host कर रहा हूँ, मैं लाइव शोज़ शादियों भी जाके host कर रहा होता हूँ, मैं जाके वेडिंग्स में परफॉर्म भी कर रहा होता हूँ, मैं एग्जीबिशंस भी host कर रहा होता हूँ, मैं लेबर कैंप्स में जाके ट्रेनिंग दे रहा होता हूँ, मैं स्कूल में ट्रेनिंग दे रहा हूँ, मैं कॉलेज में दे रहा हूँ, यूनिवर्सिटीज़ में दे रहा हूँ, कॉर्पोरेट में ट्रेनिंग दे रहा हूँ। मैं एक अलग पोर्टफोलियो लेके चलो, मैं उससे बहुत खुश हूँ। अफसोस होता है कि बहुत दफ़ा शायद मेरी सोशल मीडिया फॉलोइंग शायद ज़्यादा होती। अब चाहे कौन नहीं चाहेगा कि उसके वन मिलियन फॉलोअर हो, कौन नहीं चाहता उसको गोल्डन बटन मिले, कौन नहीं चाहता उसको सिल्वर बटन मिले, सब चाहते हैं।
हाँ। ऐसा ही है।
बट क्या मैं अपने यूट्यूब की व्यूइंग आगे नहीं बढ़ा सकता पैसे पे करके? कर सकता हूँ, बट मैं क्यों करूँ? क्योंकि मुझे उससे पैसे कमा के, अब लोगों ने एक और तरीका बनाया हुआ यूट्यूब पे पैसे बनाने का, Instagram पे पैसे बनाने का, कि दूसरों की रील कॉपी करो, जो ट्रेंड चल रहा है उसको पकड़ो, उसके पीछे दूसरा एआई से वॉइस डालो, एआई से वीडियो डालो, फलाना डालो और पैसे बनाओ।
बस ओहो। हम्म।
अभी लोगों ने और क्या है कि करंट इश्यूज जो भी चल रहे हैं, एक अब एक बंदा है, आ, वो क्या करता है कि वो दुनिया में जो जो कत्ल हुए हुए हैं, लोगों की मिस्ट्री की बातें वो करता है स्टाइल में आके, उससे पैसे बना रहा है, वो उससे व्यू ले रहा है। अब बात है लोगों के लिए बड़ा टॉर्चर वाली बातें बड़ी इंटरेस्टिंग होती है ना, कि वो बंदा मर गया, वो बंदा गिर गया, उसके साथ कत्ल हुआ, मैं आपको आगे बताऊंगा वो क्यों मरा, उसके पीछे हिस्ट्री क्या है।
हम्म।
लोग को क्यूरियोसिटी क्रिएट होती है, वो इंटरेस्ट, क्योंकि लोगों का नेचुरली सामने वाले को टॉर्चर होता है देखना, एक अंदर से बड़ा कंफर्ट, वो लोगों को बड़ा एक ठंड सी मिलती है कि यार उसके साथ टॉर्चर हुआ, ये हुआ, ये देखो स्टोरी।
क्यूरियोसिटी क्रिएट कर।
अब उसी टाइम पे आपको कुरानी बात करेंगे, इस्लामी बात करेंगे, उसका इंटरेस्ट नहीं होगा उस पर। अब लोगों ने वो चीज़ें पकड़ ली कि दुनिया में जानवरों के ऊपर इंटरेस्टिंग जानवरों के अटैक्स पे बात करो। अब वो कंटिन्यूसली जानवरों के अटैक पे बात करता रहा कि इसने सांप ने इसको खा लिया, एलिगेटर ने, क्रोकोडाइल ने उसको मारा, ये मारा, वो वीडियो से वो पैसे बना रहा है, व्यूइंग बना, उसको अपने कंटेंट की परवाह ही नहीं है।
क्या मैं अपने, अब लोगों ने क्या किया कि मैच आता है उसके Highlights लगाते हैं, व्यूइंग बढ़ाते हैं, चैनल पे डिलीट कर देते हैं वीडियो, ये करते हैं अपनी वो जो Pakistan का मैच आया, इंडिया का मैच आया, कोई भी वर्ल्ड कप के मैच है, वो कंटिन्यूसली अपने चैनल पे लगा लगा के व्यूइंग बढ़ाते रहते हैं कि दो लाख व्यू आ गए, तीन लाख व्यू एक ही झटके में घंटे डेढ़ घंटे में आ गए आपके।
अच्छा।
अब आप किसी बंदे का, जैसे मेरा चैनल का देखेंगे, मेरे पूरे साल में इतनी व्यूइंग नहीं आती कि मैं मैं क्या वीडियो लगा के नहीं बना सकता, क्या मैं कोई कंट्रोवर्शियल चीज़ लगा के किसी की फ़र्ज़ करें लीक वीडियोज़ आ गई, मैं क्या लगा के करंट इश्यूज़ पे बात करके नहीं अपने व्यूज़ बढ़ा सकता, बढ़ा सकता हूँ, बट मैंने ये नहीं करना ना, ये मेरा है ही नहीं फोर्टे है। और लोग कर रहे हैं, लोगों का आप समझे ईमान इस चीज़ में है ही नहीं। वो कहते हैं यार ये करो, वो कहते हैं पैसे बने ना।
व्यू आने चाहिए बस।
उनको लगा कि यूट्यूब और Instagram वो लोग क्या कर रहे हैं, छिचोरे किस्म के डांस करके, वल्गैरिटी करके, फैमिली को दिखा के, बच्चे को दिखा के, अपनी बीवी को दिखा के पैसे बना रहे हैं। उनको लग रहा है कि यार पैसे बन रहे हैं, का ये। अब वो उसके पीछे कोई मेरी बीवी को गाली दे, मेरे बच्चे को गाली दे, कोई नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करे, मेरी माँ के बारे में कोई बात करे, लोगों को फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो कहते हैं ठीक है यार सोशल media है। तो आप इतने एक्सपोज क्यों हो रहे हो सोशल media पे कि आपके घरों में घुस के लोग हर बंदे को टारगेट कर रहे हैं। आपकी बीवी के बारे में सबको पता है, आपकी बहन के बारे में सबको पता है, वो कहाँ आती है, वो कहाँ जाती है, क्या करती है। ऐसा तो दुनिया नहीं थी, ऐसा तो दुनिया ने नहीं बनना था। हाँ, आप एक्टर हैं ना, आप podcaster हैं, तो आप तक लाइफ महदूद होनी चाहिए। हाँ, अगर आपकी फैमिली को कोई जानता है तो ठीक है, आपने अपनी फैमिली को इतना क्यों खुला एक्सपोज किया हुआ है कि आपके हर बंदे, घर के हर फर्द के बारे में, कमरा कैसा है आपका, कैसे दिखते हैं, कहाँ सोते हैं, क्या करते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है ना।
कितने बजे उठते हैं, कितने बजे खाते हैं।
हाँ, कहाँ घर है आपका। अभी जैसे रिसेंटली यूट्यूबर डक्की भाई ने एक वीडियो डाली कि भाई मेरे घर पे तो लोग बाहर रश लगा रहता है, तो पुलिस कंप्लेन हो गई है, नेबर्स ने कंप्लेन किया। हो सकता है पीआर स्टंट हो उनका, वो दिखाई नहीं उन्होंने वीडियो पर, कुछ लोग दिखाए कि घर के बाहर पाँच छः लोग खड़े हुए हैं, फॉलो कर रहे हैं उनको वट, तो उन्होंने दिखाया कि मेरी फॉलोइंग है कि लोग मेरे घर के बाहर खड़े हो जाते हैं, तो नेबर्स ने कंप्लेन की कि आपकी वजह से नेबरहुड अच्छा नहीं हो रहा। तो अब ये बातें इसी वजह से हो रही है ना कि आपने अपना घर और हर चीज़ का एक्सेस इतना लोगों को दिया हुआ है कि हर बंदा चलते फिरते आके खड़ा हो रहा है। तो तो ये बहुत गलत चीज़ है ना।
बिल्कुल ऐसा ही है।
पीआर को हमने अपनी दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक बड़े अच्छे उसमें कि जी जैसे आज हमारे बीच का जो कोलैबोरेशन है वो बड़ा जेन्युइन है, वो बेसिकली टैलेंट की बेस पे कि आप माशाल्लाह एक अच्छा अपना सेटअप लेके चल रहे हैं, मैं जो भी छोटा मोटा मैंने काम किया हम उसकी बेस पे कोलैबोरेट कर रहे हैं। अब इसमें कोई पीआर की कोई बात नहीं है कि जी कोई कंपनीज इन्वॉल्व हैं, हमने पैसे लगाए हुए हैं, हमने इन्वेस्ट किया हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ कुछ नहीं है।
लेकिन लोग क्या कर रहे हैं कि लोग कोलैबोरेशंस भी पीआर के लिए करते हैं कि आओ मिल के करते हैं, तुम्हारे व्यूज़ भी बढ़ेंगे, मेरे व्यूज़ भी बढ़ेंगे, आओ ये डांस करते हैं, आओ ये कोई छिचोरी सी हरकत करते हैं, आओ ये ट्रेंड फॉलो करते हैं, आओ कुछ किसी ऐसे अभी कोई रिसेंटली कोई podcaster की मैंने वीडियो देखी, वो जिन पे बातें करने लग गए कि जी जिन आए हुए मेरे स्टूडियो में जिन आए हुए ये देखो लाइट जिन बंद कर रहा है।
हम्म।
मतलब ये क्या बातें हो रही हैं और ये मतलब क्या आप सेंसलेस बातें कर रहे हैं। तो मतलब और कुछ podcaster मैंने देखे वो कहते हैं कि जी हम बुलाएंगे तो सिर्फ क्या बोलते हैं, मुझे वो ए लिस्ट सेलिब्रिटीज़ ही चाहिए तो मैं उनके पीछे लगा हूँ, मुझे बाकी टैलेंट से बाकी आपने ज़िंदगी में क्या उखाड़ा है, पहाड़ तोड़े हैं, मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता, मुझे वो ए लिस्ट सेलिब्रिटीज़ का ही podcast करना है क्योंकि मुझे अपनी प्रोफाइल बनानी है। तो लोग हर बंदा you know PR की तरफ जा रहा है। अब आप आप अपना एक एजेंडा बना लें कि नहीं जी मैंने सिर्फ और सिर्फ रियल टैलेंट पे बात करनी है, रियल एजुकेशन पे बात करनी है, उन लोगों से बात करनी है जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया सोसाइटी के लिए और जो जो कर रहे हैं और जो इम्पैक्टफुल लोग हैं मुझे उनसे बात करनी है, या मुझे पीआर बनानी है अपनी और मैं सिर्फ शाहरुख खान को बुलाऊंगा, सलमान खान को बुलाऊंगा, हुमायूं सईद को बुलाऊंगा, फैसल कुरैशी के साथ बुलाऊंगा और सिर्फ मस्ती करूंगा, उल्टी सीधी बातें करूंगा और मैं क्या बोलते हैं उनसे कुछ ऐसी बातें निकालूंगा जो टीआरपी बने मेरी ना, you know leak बातें कि इंडस्ट्री में मैंने उसको थप्पड़ मार दिया, मैंने उसको लात मार दी, मैंने उसको गाली दी और उसके ये, तो वो आपने करना है तो आप वो कर लें।
उनके बाद
अब आप अगर देखें, मैं बात करता हूँ आमिर लियाकत हुसैन की, कि आमिर लियाकत हुसैन ने कोई पीआर की चीज़ें की होंगी? नहीं की। वो अपने ही इतना टैलेंटेड था कि उसने अपने ही टैलेंट को लेके चीज़ें बढ़ाई। वो कहता था कि मैं ख़ुद मीम बनाता हूँ, मैं मैं मीम हूँ, राइट। एक टाइम ये था कि वो कहता था कि मैं जो करता हूँ वो मीम बनती है।
सही है हाँ।
इसी तरह आपके एक शिया आलिम थे जो बहुत मशहूर हुए, वो आप समझे वो करते कुछ भी थे, वो एक मीम बन जाती थी।
बिल्कुल ऐसा ही है।
हालांकि वो बड़े स्कॉलर थे और मतलब उनका इल्म के बारे में कहा जाता है कि उनके घर में किताबों बाकायदा फ्लोर्स हैं, इतनी ज़्यादा किताबें हैं और उनको सब किताबों के बारे में पता है। तो हमारे यहाँ मतलब आलम उनको ज़रूरत क्या पीआर की ज़रूरत नहीं, उन्होंने नहीं किया। क्या उन्होंने सोशल Instagram को पैसे दिए होंगे कि भाई पाँच सौ रुपये लो? ऐसे लोगों को लोगों ने खुद प्रमोट किया है अपनी टैलेंट, अपनी पीआर के लिए, अपनी टीआरपी के लिए, अपने व्यूज़ के लिए कि यार मैं आमिर लियाकत की वीडियो लगाऊंगा तो मेरे व्यूज़ बढ़ेंगे, चलो आमिर लियाकत की डांस की वीडियो डाल दो, आमिर लियाकत की लीक वीडियो डाल दो, आमिर लियाकत का वो बयान डाल दो तो मैं मशहूर हो जाऊँगा।
तो मेरे व्यू बढ़ेंगे।
तो ये हुआ है भाईजान। तो पीआर ये, अब आप इसको जिस तरह से यूज़ करना चाहें आपका अपने हाथ है।
वो तो डिपेंड करता है कि यार आप उसको कैसे यूज़ करते हैं।
जी बिल्कुल, और ये सबके लिए ओपन है। आज आप या कोई भी ए बी सी एक मिलियन फॉलोअर, दो मिलियन फॉलोअर बाकायदा बिकते हैं कि आप ले लें, इतने पैसे दे दें, रातों रात दो मिलियन फॉलोअर हो जाएंगे, लोग परेशान हो जाएंगे भाई इसने किया क्या है, कौन सा पहाड़ तोड़ा कि दो मिलियन फॉलोअर हो गए। लेकिन लोग करते हैं और बड़े बड़े star करते हैं। मैं ये नहीं कि मैं आपको बाकायदा स्टार्स के नाम बता सकता हूँ, मैंने सबकी प्रोफाइल में जाके रिसर्च की है बाकायदा, एक एक चीज़ देखी है कि उनके क्या चल रहा है, क्या ट्रेंड हो रहा है और क्या क्या चीज़ें हो रही है। और अभी तो बाकायदा ऐसे सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं कि वो आपको बहुत सारी चीज़ें और इंसाइट्स बता सकते हैं, बाकायदा एनालिसिस दे सकते हैं कि इनका प्रोफाइल में कौन से पोस्ट मशहूर हुआ है और उस पोस्ट के कौन से मिनट से वो बात पिक हुई है लोगों को कि वो वो पर्टिकुलर पॉइंट मशहूर हुआ है। फ़र्ज़ करें इस podcast में हमने जितनी भी बात की है और इसकी कौन सी एक पर्टिकुलर बात जो लोगों ने रिपीट करके देखी है बार बार और वो कहाँ कौन से, वो पूरे स्कोर आपको बता देगा।
वो सारा आपको ग्राफ्स के थ्रू बताता है।
तो आपको समझ आ जाएगा कि मुझे नेक्स्ट टाइम पे किस टॉपिक पे बात करनी है कि लोग मुझे टॉप मेरे podcast में क्या चीज़ देख रहे हैं। तो ये इतनी चीज़ें एडवांस हो गई हैं। तो मैं वो सब रिसर्च करके बैठा हूँ और देखता रहता हूँ लोगों के बारे में।
अच्छा phahad भाई एक बात बताएं, नेटवर्किंग है और फिर इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग आपको दिख रहे हैं, इनको क्या आप लिंक करते हैं इनके साथ, पीआर के साथ?
जी डेफिनेटली। देखें, आ, हर बंदे को, अब बात करें इंडिविजुअल की भी, उसको एक पीआर की ज़रूरत होती है। अब देखिए पीआर जहाँ आती है ज़रूरी नहीं कि आप उसके लिए कंपनी हायर करें, आप सेल्फ भी पीआर कर सकते हैं। जैसे मैं अपना काम खुद ही, मेरे पीछे कोई कंपनी नहीं है, मैं अपना काम खुद ही पोस्ट करता हूँ, खुद ही एडिट करता हूँ, खुद ही।
ये सेल्फ ब्रांडिंग में नहीं आएगा, सॉरी बात करी मैंने, ये सेल्फ ब्रांडिंग में आ जाएगा आई थिंक आपके ये।
जी देखिए अगेन सेल्फ ब्रांडिंग, पीआर, ये सब चीज़ें लिंक है ना। अब मैं पीआर के अंदर जो कैटेगरी बना रहा हूँ, मैं खुद ही सेल्फ ब्रांडिंग कर रहा हूँ अपनी, मैं किसी कंपनी के थ्रू नहीं कर रहा। अब मैं चाहूँ तो इसी चीज़ को कंपनी के थ्रू करवा लूँ, एक प्रॉपर प्रोफेशनल कंपनी के थ्रू।
हम्म।
अब बहुत सारे लोग प्रेफर करते हैं कि मैं सेल्फ ब्रांडिंग करूँ, सेल्फ ब्रांडिंग इन वे कि मैं खुद ही अपने आप को प्रमोट करूँ, मेरे पीछे कोई मैनेजर ना हो, मेरे पीछे कोई कंपनी ना हो, तो मैं खुद ही जो मैक्सिमम अपने नेटवर्क पे अपने भरोसा है, क्योंकि मुझे अपना नेटवर्क पे भरोसा है, अपनी पीआर पे भरोसा है कि मेरी अपनी पर्सनल पीआर इतनी अच्छी है कि मुझे किसी कंपनी की शायद ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनी का होना डिसएडवांटेज है, कंपनी का होना डेफिनेटली एडवांटेज है, क्योंकि उनका काम थ्रू आउट द डे यही करना है कि पीआर ही करनी है, तो उनका एक डेडिकेटेड काम है। अब मैं पूरे दिन डेडिकेटेड पीआर तो नहीं कर रहा, अपनी भी एक बात करूँ ना, ज़ाहिर बात है मैं और दस काम कर रहा हूँ, मैं ईमेल्स भी देख रहा हूँ, मैं सो भी रहा हूँ, मैं खा भी रहा हूँ, मैं वॉशरूम भी जा रहा हूँ, मैं और बहुत सारी चीज़ें कर रहा हूँ, मैं लोगों से मिल भी रहा हूँ और लोगों से बात कर रहा हूँ।
हम्म।
तो मेरी कोशिश तो उसमें डेफिनेटली ये होती है ना कि आ, मैं आ, बहुत सारी चीज़ें कर रहा हूँ। अब उस दौरान फ़र्ज़ करें मेरे साथ कंपनी है तो डेडिकेटली वो काम कर रही है तो वो ज़्यादा अच्छा काम करेगी, बट क्या है कि मेरी कॉस्ट भी है, तो मुझे वो सब चीज़ें देखनी है कि मैं एक पीआर कंपनी को कॉस्ट दे के वो कॉस्ट बेयर करूं और उनको बोलूं कि भाई आप मेरे पोस्ट डालो, आप मेरे पोस्ट एडिट करो, आप मेरी क्या बोलते हैं किसी अखबार में मेरा इंटरव्यू कराओ, आप मेरा किसी टीवी में इंटरव्यू कराओ।
हम्म।
अब मैं वो, अब ये चॉइस मेरी है, मैं ये नहीं कह रहा वो ख़राब है, बट ये चॉइस एक आपकी होती है, सेल्फ चॉइस है कि आपको लगता है कि आप वो चीज़ अफोर्ड कर सकते हैं, आप उस कंपनी को पे कर सकते हैं और वो जो रिजल्ट आपको दे रहा है वो आपके लिए फ़ायदेमंद है, आप वो कर लें।
डिपेंड करता है।
आपको ये लगता है, अब इसमें राइट और रॉन्ग नहीं है, इसमें दोनों चीज़ें राइट हैं, आप दोनों रास्ते मतलब फ़र्ज़ करें आपको मंजिल की तरफ ही ले जा रहे हैं, मतलब बट ये है कि वो एक रोड इधर से जा रही है और एक रोड इधर से जा रही है, बट ये रास्ता है, ये आपने सेल्फ ब्रांडिंग चूज़ कर ली, ये आपने बोला मैं कंपनी के थ्रू करूँगा, इवेंचुअली दोनों ने मिलना एक ही पॉइंट पे आके।
हाँ, अब दोनों परफेक्ट है।
तो मैं पर्सनली अभी तक जो है over the period of time self branding पे जो चल रहा है वही चल रहा है, खुद ही अपनी ब्रांडिंग कर रहा हूँ, खुद ही लोगोस अपने बना रहा हूँ, खुद ही अपनी प्रोफाइल बना रहा हूँ, खुद ही एडिट करता हूँ, खुद ही पोस्ट बनाता हूँ, खुद ही कंटेंट लिखता हूँ, खुद ही कंटेंट क्रिएट करता हूँ, खुद ही एडिट करता हूँ।
हम्म।
तो वो एक एक चैलेंजिंग काम है, ज़ाहिर बात है टाइम कंज्यूमिंग है और उसमें मेरा टाइम ज़्यादा लगता है, बट ठीक है अब तक चल रहा है। बट अगेन ये काम मैं किसी कंपनी के थ्रू करा सकता हूँ। Now again coming back to networking point, इसी में अगर आपकी नेटवर्किंग अच्छी है तो मेरी सेल्फ ब्रांडिंग का काम चल रहा है।
हम्म।
अगर मेरी नेटवर्किंग स्ट्रांग नहीं तो फिर मुझे डेफिनेटली एक पीआर कंपनी चाहिए जिनका एक नेटवर्क स्ट्रांग है, राइट। अब आप इसको कनेक्ट करें कि पीआर में networking is part of your PR, कि मेरा जो नेटवर्क है वो ही मेरी पीआर कर रहा है। तो मैं अब अपनी जो प्रमोशंस कर रहा हूँ, अपनी जो मैं अब मेरे नेटवर्क में ऐसे लोग हैं जो मुझे हेल्प कर रहे हैं। जैसे आप मेरे नेटवर्क में नहीं थे बट मैंने आपको अपने नेटवर्क में ला के हमने ये कोलैबोरेशन की, तो ये एक नेटवर्क क्रिएट किया गया।
ऐसा ही है।
अब नेटवर्क भी क्रिएट करना पड़ता है आपको ना। नेटवर्किंग ये तो नहीं कि मैं घर बैठा रहूँ और मैं एक सोफे बैठा हूँ, मुझे रोज़ाना दस पंद्रह कॉल आ रही है, मैं इतना बड़ा सुपरस्टार तो नहीं हूँ, मुझे कहीं ना कहीं जाके नेटवर्क तो अपना बनाना है किसी ना किसी तरह किसी प्लेटफॉर्म के थ्रू। अब लकीली विद गॉड ब्लेसिंग्स हमारे पास इतने प्लेटफॉर्म्स हो गए हैं कि हम बहुत सारे लोगों से कनेक्ट कर सकते हैं, जिसमें सेलिब्रिटीज़ भी हैं, जिसमें बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स हैं। तो वो आप आके Instagram, आपका LinkedIn, आपका टिकटॉक और इत्तेफाक से आप उनसे मैसेज कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक बड़ा अच्छा पॉइंट ऑफ, सबके लिए एक अच्छा पॉइंट है कि आपके पास अपॉर्चुनिटी है। तो आप सेल्फ नेटवर्क भी बढ़ाएं अपना, जैसे मैं कोशिश करता रहता हूँ मेरा नेटवर्क बढ़े। अब इसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप किसी को अगर सेलिब्रिटी बन के कॉन्टैक्ट करेंगे तो मोर और लेस आपका चांस ये है कि वो आपको वहाँ से इतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देगा। बट आप किसी को ऐसे बात करेंगे जी हमने कोलैबोरेशन करनी है, हमने काम करना है और हमने दोनों ने मिलके काम करना है और ऐसा काम करना है जो अच्छा हो, तो उसमें डेफिनेटली लोगों का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा होगा।
हम्म।
देखिए आपका सेलिब्रिटी स्टेटस तो कोई नहीं छीन रहा आपसे, ना आप छीन सकते हैं, मैं आपसे छीन सकता हूँ, ना आप मुझसे। मेरी जो सक्सेस है, जो भी काम किया है वो अपनी जगह है और वो रहेगा हमेशा। बट क्या है, जब मुझे काम मांगना है तो मुझे वो काम करने के लिए नेटवर्क अपना बढ़ाना पड़ेगा, मुझे बहुत सारे लोगों के सामने बहुत ज़्यादा हम्बल होना पड़ेगा। मैं अगर जाके हर जगह अपना सेलिब्रिटी स्टेटस दिखाऊँ कि भाई मैं तो ये हूँ, तुम मुझसे ऐसे कैसे बात कर रहे हो यार, मेरे को ये चाहिए, मेरे को वो चाहिए, मुझे ये करो, मुझे वो करो, मुझे वो करो, तो आप इवेंचुअली बोलोगे यार भाई मुझे शायद नहीं चाहिए बंदा, क्योंकि ये इतना एडजस्ट नहीं हो रहा मेरे साथ, इतना वो नहीं है।
हाँ हाँ।
बट ये है कि एट द सेम टाइम हर आदमी को एक रिस्पेक्ट एक डिज़र्व करता है, हर आदमी एक स्टेटस डिज़र्व करता है, वो तो कर्टेसी हर बंदे को देना ही पड़ेगी ना। नो मैटर वो आप सेलिब्रिटी हो ना, आपको वो एक स्टेटस को देना पड़ेगा कि हाँ यार ये मेरे साथ कोलैबोरेट कर रहा है, ये कर रहा है, व्हाटएवर, तो मुझे उसको उतनी रिस्पेक्ट देनी है जो वो डिज़र्व करता है। अब हमारे यहाँ नेटवर्किंग को लोग इतना इंपॉर्टेंट नहीं समझते, वो समझते कि मैं खुद एक सेलिब्रिटी हूँ तो मेरे पीछे नेटवर्क खुद फॉलो करेगा।
हाँ, मेरे पास खुद है।
ये बड़ा एक गलत डिलेमा है, क्योंकि आजकल ऐसा नहीं होता। आजकल लोग उसी को लेते हैं जो टॉप आपके टेन फिफ्टीन ट्वेंटी लोग हैं जो मशहूर हैं, लोग उनके साथ ही काम करना चाहते हैं, तो उनके पीछे भाग रहे होंगे लोग। जैसे फवाद खान हो गए, माहिरा खान हो गई, आपकी हुमायूं सईद हो गए, फैसल कुरैशी हो गए, फ़हद मुस्तफ़ा हो गए, आपके इस तरह के जो दस बीस लोग हैं media में, लोग उनको ही पीछे भाग रहे होंगे और लोग भागेंगे काम के लिए, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स, व्हाटएवर। बट बाकी के जो हज़ारों लोग हैं उनके लिए क्या, उनको तो अपना काम नेटवर्क से ही पकड़ना है ना। आपका, मेरा और बाकी जितने पॉडकास्टर्स हैं, वीलॉगर्स हैं, जो काम कर रहे हैं, इन्फ्लुएंसर्स, वो क्या उस कैटेगरी में आते हैं? हम नहीं आते। हमें ये रियलिटी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो हमें कैसे काम मिलेगा? हमें नेटवर्किंग से ही काम मिलेगा। हमें मजदूरी उसी वक्त मिलेगी कि जब हम जाके राउंड अबाउट पर बैठेंगे अपने अपने इंस्ट्रूमेंट्स के साथ लोग वहाँ से गुजरते हुए जाएंगे, हम उनको आवाज़ लगाएंगे, भाई मैं ये हूँ, मैं ये बैठा हूँ, तो वो मुझे काम देगा।
हाँ।
मैं इतना बड़ा कारीगर नहीं हूँ कि लोग मेरे घर के नीचे लाइन बना के खड़े हों और आके मुझे रोज़ाना काम दें। तो ये एक्सेप्टेंस भी बड़ी ज़रूरी है। हमारे यहाँ एक्सेप्टेंस बहुत नहीं होती। लोग समझते हैं कि मैं बहुत बड़ा star बन गया हूँ तो मैं घर बैठा रहूँगा तो मेरे घर के बाहर लाइनें लग रहेंगी, मेरा व्हाट्सएप के मैसेज भरे रहेंगे। तो मैं इवन समझता हूँ कि आप लेट सपोज़ आपने वो स्टेटस अचीव कर लिया जो हुमायूं सईद ने किया है, फैसल कुरैशी ने किया है या जिन्होंने भी किया है लाइफ में, उसके बाद भी आपकी मेहनत कंटिन्यू रहनी चाहिए, उसके बाद भी आपकी जस्तजू रहनी चाहिए, उसके बाद भी आपका जी और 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 ज़्यादा करना है, आपके ऊपर और रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो आपको और करना है और ये करते रहना है।
आपको परफॉर्म करना है। डिलीवर करना है उसके बाद भी आपको।
ये एक जर्नी है, आपने एंड नहीं कर देना कि मैं आज लेट सपोज मैं हुमायूं सईद बन गया हूँ, मैं फैसल कुरैशी बन गया हूँ तो मेरा एंड हो गया। आपको इससे और बड़ा star बनना है। मैंने आप समझें रॉबर्ट डिनीरो बनना है, मुझे अल पचीनो बनना है, मुझे क्या बोलते हैं लियोनार्डो डिकैप्रियो बनना है, मुझे शाहरुख खान बनना है। तो मैं उसके लिए मेहनत अपनी करता रहूँगा, अपना नेटवर्क बढ़ाऊँगा। और आप जितना नेटवर्क बढ़ाएंगे आपके लिए उतना अच्छा है। तो लोग नेटवर्किंग की वैल्यू नहीं समझते। नेटवर्किंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लाइफ में। आपको ये नहीं पता कि आपका एक नेटवर्किंग से ताल्लुक़ होना, किसी से कांटेक्ट होना आपके किसी हॉस्पिटल में काम आ जाएगा, आपकी किसी बीमारी में काम आ जाएगा, आपको ब्लड चाहिए होगा उस वक्त काम आ जाएगा। आपको ये नहीं पता कि आपको गाड़ी की ज़रूरत है और आपके नेटवर्क में काम आ जाएगा। अभी जैसे मैंने बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स की वीडियो देखी है जो बाहर के मुल्कों में जाते हैं, वो रात को एक कहीं फंस जाते हैं, वो वीडियो डालते हैं तो कोई बंदा आके उनको पिक करके ले जाता है, कोई बंदा उनको अपना घर ऑफर कर देता है कि भाई आप मेरे घर में रह लो। तो ये वैल्यू है नेटवर्क की जो लोगों को समझ नहीं और ये हेल्प करती है दुनिया जहाँ में।
हम्म।
आप यकीन करें, अभी मैं गाड़ी में आ रहा था, मैं जैद को नहीं जानता था पर्सनली, बट जैद ने बोला कि मैंने आपको कुछ दिनों पहले इकरा में देखा था लेक्चर देते हुए। तो मैंने कहा जी आप पूछिएगा जैद से।
अच्छा। आपने दिया था?
जी मैंने तीन चार दिन पहले सोलह तारीख को मेरा इकरा यूनिवर्सिटी में लेक्चर था, तो इकरा उन्होंने वहीं से पढ़ा।
हाँ।
उन्होंने कहा मैं आपके लेक्चर में बैठा हुआ था। मैंने कहा यार देखें किस्मत देखें, इट्स अ शॉर्ट वर्ल्ड।
ज़बरदस्त।
तो मैंने कहा आप थे वहाँ? मैंने कहा
नहीं अच्छा मैं भी आपको बताता हूँ मैंने भी आपकी जब रील देख रहा था तो मैं ट्राई फिट में मैं तो मैंने कहा ये तो यहाँ अच्छा इत्तफाक बताए जब आपका टैक्स आ रहा था ना तो उस मैं नॉर्मली बहुत कम अकाउंट खोलता हूँ तो मेरा टॉवल ले जाना भूल गया था।
जी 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 सही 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 सही
तो उसने बोला कि यार आप ये यूज़ नहीं कर सकते। तो मैंने कहा यार अभी फारिग बैठता हूँ तो मैंने आपका खोला तो उसमें आपका मैसेज था कि यार आप क्या कनेक्ट करना है।
सही जी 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 जी
तो मैंने उसको बोला आप ग्रुप पे आ जाओ मैं था मैसेज करने में।
जी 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 सही सही
मैंने कहा ग्रुप पे आ जाओ मैंने नॉर्मली नहीं खोलता हूँ। तो मैंने देखा अच्छा ये क्योंकि वो शायद एरिया में तो ट्राई फिट का भी आपका मैंने देखा।
जी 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 ट्राईफिट भी कुछ दिनों पहले, अब इत्तेफाक से ट्राईफिट की मेरी कोलैबोरेशन ऐसी हुई है कि आ, मेरी आ, जो एक्सपीरियंस था कॉर्पोरेट वर्ल्ड का वो ट्राईफिट यूज़ करना चाहता था।
मैंने कहा ये तो इधर।
तो वो ट्राईफिट ने कहा कि मैं आपका जो हमारी बात चल रही थी तो मैं बेसिकली ट्रेनिंग पे चल रही थी, तो मैंने उनको पिच किया था कि मैं आपको ये ये टॉपिक्स पे ट्रेनिंग दे सकता हूँ। तो उन्होंने कहा जी sales is a perfect topic, क्योंकि हमारी टीम को आई थिंक सेल्स और पर्सनल डेवलपमेंट पे थोड़ी सी आई थिंक मोटिवेशनल लेक्चर अच्छा रहेगा आपका।
तो आपने कांटेक्ट किया था उन्होंने आपसे कांटेक्ट?
नहीं, मैंने जैसे नेटवर्किंग के पॉइंट ऑफ व्यू से LinkedIn पे मैं उनके ओनर जो है अमर साहब, अमर आज़म साहब, उनसे कनेक्टेड था।
अच्छा।
तो मैंने उनको प्रपोज किया कि मैंने कहा अमर साहब can we kind of collaborate in term of this. अच्छा ज़ाहिर बात है जिम से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, दूर दूर तक मेरी बॉडी का तो कोई है ही नहीं कनेक्शन ना, कि अब मेरे को देख के लगे कि यार आप तो बहुत आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर आ रहा है, ऐसा तो कोई सीन नहीं है।
अच्छा। हाँ।
तो मैंने अमर साहब को मैंने कहा can we collaborate on on a corporate part जहाँ पर मैं ट्रेनिंग ऑफर करूँ। तो he was very kind and he oblige के उन्होंने कहा नहीं जी हम कर सकते हैं। तो he connected me to his team, फिर वो पूरा प्रोसेस हुआ, उसके बाद टॉपिक एग्री हुआ, फिर उन्होंने सेशन अरेंज किया। अच्छा उस सेशन की जो अच्छा वो पूरी डील की एसेंस क्या था कि साथ में ट्राईफिट को भी प्रमोट किया जाए। आप जो भी काम कर रहे हैं तो आपने वो भी करना है कि आपने जिम को भी प्रमोट करना है, तो आपकी कुछ वीडियोस या कोई पिक्चर जिम के अंदर भी होनी चाहिए जहाँ पर आप जाके एक्सरसाइज करें। अच्छा प्लान उसको थोड़ा सा अलग से एग्जीक्यूट करने का था, हमने इनिशियली सोचा था इसको हम प्रॉपर प्रोडक्शन की टीम आएगी और हम उसकी प्रॉपर यू नो शूट करेंगे और बहुत सारे सीन्स उसमें कैप्चर करेंगे। फिर इवेंचुअली टाइम की लिमिटेशन की वजह से और बहुत सारी चीज़ों की वजह से हमने एग्री किया कि चलो मैं खुद ही सेल्फ, अच्छा वो खुद बनाई है मैंने, वो सारी एडिटिंग, उसका साउंड, उसकी वीडियो।
अच्छा वो सारी वीडियो आपने खुद बनाई?
सिर्फ ये था कि एक एक जो जिम में उनके एक अटेंडेंट थे, मैंने उनको बोला भाई आपने कैमरे को ऐसे पकड़ना है और इसको इस तरह से मूव करना है, इसको इस तरह से मूव करना है, यूँ करना है, ऐसे करना है, वट वो सब मैंने उनको एंगल, हर सीन से पहले एक एंगल पे मैं उनसे बात करता था।
कैमरा।
फिर हम एक एक यू नो डमी शॉट लेते थे, हम कहते थे चलो एक एक रैकी या वट आप एक यू नो डमी सीन करें, इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस मिलाएं।
हम्म।
तो वो हम करते थे और वो हम करने के बाद फिर बोलते थे यार परफेक्ट है, आपने बिल्कुल सही किया, आप इसको शूट करते हैं।
एग्जीक्यूट।
तो ऐसे करके हमने जो छः सात आठ सीन ट्रैफिक के वो मैंने मैंने खुद किए, उसकी एडिटिंग पूरी मैंने की, उसमें जो भी आप जर्क्स देख रहे हैं, उसमें जो भी आप मूवमेंट देख रहे हैं, ग्राफिक्स देख रहे हैं, व्हाटएवर, वो सब मैंने खुद किए बैठ के।
हाँ।
साउंड मैंने इसलिए चूज़ किया मिज़राब का गाना, मैंने कहा यार ये गाना मेरी पर्सनालिटी को हमेशा से सूट होता है, मैं हमेशा पसंद करता हूँ ये गाना, और ये गाना मैं यूज़ करूँ, रॉक म्यूज़िक भी है और वो यू नो सूट करेगा और थीम पे ट्राइफिट की, तो वो किया और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर ज़बरदस्त व्यूज़ आए, लोगों का रिस्पॉन्स आया। मेरी जितनी रील्स हैं मतलब समझें उस अपनी पर्सनल भी उन सब में समझें one of the best reel TriFit की है जिसका रिस्पॉन्स आया, और बहुत लोगों ने, बाहर के लोगों ने भी देख के बोला यार, और मैं कहीं से भी आप मुझे देख रहे हैं ना, नहीं लगेगा कि मैं जिम, लेकिन उस वीडियो में आपको देख के लगेगा कि यार मैं बड़ा रोज़ाना जिम जाने वाला बंदा हूँ, परफेक्ट बॉडी, पता नहीं क्या आदमी है।
लग रहा।
तो हमने उसको इस तरह से बनाया, मैंने पूरा उसको ड्रेसअप ऐसे किया कि वो ऐसा लग रहा था कि मैं रोज़ाना जिम जाता हूँ। मैंने जॉगर्स पहने, वो टाइट पैंट्स अपनी पहनी, अपना जो भी गाउन शाउन लिया, टी शर्ट पहनी। तो वो यूजुअली मैं मतलब जिम ये नहीं बोला मैं प्रमोट नहीं करता, एक इट्स ए हेल्दी लाइफ, लोगों को जिम जाना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, बट मैं यूजुअली अपने स्केजुअल की वजह से अपनी चीज़ों की वजह से नहीं करता जिम रेगुलरली, बट डेफिनेटली मैंने उसको बहुत इंजॉय किया। और ट्राइफिट की ओवरऑल कोलैबोरेशन जो हमारी थी वो बहुत अच्छी थी इन अ वे कि पूरी टीम ट्राइफिट की जो थी, अमर साहब से लेके उनके जो सी सी एफ ओ हैं नवीन, उनके उनके अपने, उनके बेटे भी उसमें काम करते हैं मार्केटिंग में, उमर, पूरी टीम बड़ी प्रोफेशनल थी। उन्होंने इस पूरे चीज़ को जो हमने ट्रेनिंग से लेके, जो हमने शूट से लेके जितनी भी कोलैबोरेशन से लेके बड़े प्रोफेशनली हमने इसको मैनेज किया। और अल्हम्दुलिल्लाह उसका रिस्पांस, ट्रेनिंग की वीडियो का रिस्पांस भी जो मेरे है, हमने वो डाली, उसका भी बहुत अच्छा था। जो जिम की प्रमोशन की डाली वो भी बहुत, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह Trifit collaboration was one of my best up till now.
नहीं वो बहुत अच्छा था, मैंने भी देखा, मैंने कहा ये ट्राई फिट पे भी आए हुए हैं यार, चलें इनसे बात करते हैं।
जी। और Pakistan का बड़ा, Pakistan का बड़ा जिम है। और अभी इत्तेफाक से ना at this point of time मेरे अभी आप इमेजिन करें, सिटी गवर्नमेंट से भी एक इवेंट पे बात चल रही है, वो दो दफ़ा पोस्टपोन हो चुका है। वो सिटी गवर्नमेंट ने प्लान किया था कि वो मेरे साथ एम ओ यू साइन करेंगे, वो मुझे यू नो यूज़ करेंगे कराची की डेवलपमेंट के लिए। uh, उसमें
आपका आपने पाशा का भी बताया था मुझे क्या।
जी, तो I take you to the Pasha. तो अभी जो मैं आपको सिटी गवर्नमेंट में बताता था वो इवेंट हमारा पोस्टपोन हो गया दो दफ़ा ना, वो क्योंकि कराची में कुछ एक्टिविटीज़ हो रही थी पुलिस वगैरह की, तो वो उनके साथ लिंक है, तो उनका उनकी प्रेजेंस ज़रूरी है। फिर अभी रिसेंटली मैंने एक सी डी आर एस नाम की एन जी ओ है जो यू एस बेस्ड जो इंडिविजुअल है टॉर्चिया के नाम से, उन्होंने Pakistan में स्टार्ट किया। वो पाकिस्तानी सेटल हो गए हैं। वो Pakistan में जो भी डिज़ास्टर रिकवरी प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें जानवरों को रिकवर करना होता है रोड से, इंजरी जो इंजर्ड होते हैं, फिर इस तरह बच्चों को शेल्टर चाहिए वो दे रहे हैं, जो बेवा औरतें हैं जो इस तरह से, तो उनको प्रमोट मतलब उनको घर दे रहे हैं, उनको एम्पावर कर रहे हैं कि उनको जॉब्स दे रहे हैं, उनके लिए आ, आ, काम बना रहे हैं, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट कर रहे हैं उनके लिए।
हम्म।
तो वो बड़ा सी डी आर एस बहुत अच्छा काम करी है। तो उन्होंने मुझे एज अ ब्रांड एम्बेसडर अभी साइन किया दो दिन पहले। आ, पाशा की जो
तो आपने उनसे कनेक्ट किया, उन्होंने आपसे कनेक्ट किया, वही this going to be connected with the networking, right?
अब अगेन अगेन सब ये चीज़ नेटवर्क है। अब इन सारे प्रोसेस में ट्राईफिट ले लें या मेरी जितनी भी इकरा से कोलैबोरेशन है या जो मेरी ट्राईफिट के साथ है या सी डी आर एस के साथ है, इसमें कहीं ना कहीं क्या है कि ओवरऑल जो एंड में बात आती है वो आती है नेटवर्किंग। हम लोग कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड है। अब उसमें कहीं पर ये होता है कि मैं किसी को मैसेज करता हूँ, कहीं पर ये होता है कि वो मुझे मैसेज करते हैं, तो ये पूरा प्रोसेस है। अब उसमें क्या होता है जब वो बात हो रही होती है, अब इसी तरह सी डी आर एस वाले केस में हुआ कि सी डी आर एस में जब हम बात कर रहे थे तो उन्होंने, अच्छा उस वक्त बात हो रही थी पूरे यूएस के लोग जो थे ना हमारे, जो उसमें यूएस के उनके इंडिविजुअल्स इन्वॉल्व थे, जिसमें आजम साहब थे, उसमें टॉर्चिया थे, हमारी उनसे बात हो रही थी।
हम्म।
फिर वो बात हुई, उन्होंने बोला Pakistan का आपका एक ग्रुप है, मैं आपको उसमें ऐड करता हूँ, you have to, since you are in Pakistan, why don't you do something in Pakistan.
हम्म।
तो हमने कहा why not, let's collaborate for Pakistan. तो हमने कहा परफेक्ट। उसमें जब उन्होंने ग्रुप बनाया तो सलमान भाई ऐड हुए। अब सलमान रफ़ीक जो हैं वो आतिफ असलम के ड्रमर थे पहले, और मैंने उनके साथ आतिफ असलम के साथ बहुत काम किया है।
ठीक है।
तो हमने ज़ाहिर बात है सलमान भाई से मेरी बहुत मुलाकात रही। अब सलमान भाई के सामने जब मेरा नाम आया तो उसने कहा ये तो phahad है जिसके साथ मैंने बहुत काम किया हुआ है, इसको तो मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ।
तो ये मैं कह रहा हूँ द एसेंस ऑफ नेटवर्किंग के मतलब जैसे मैं आपको आज आपकी बात बता आपके जो कुलीग है जैद, अब वो मुझे इकरा से इवेंट से चार दिन पुरानी बात है, पाँच दिन पुरानी बात है, सोलह तारीख को इवेंट था, उन्होंने मुझे वहाँ देखा, उन्होंने वो चीज़ फॉलो की।
हम्म।
तो ये वैल्यू है नेटवर्क की। तो उसमें कोई आपको कांटेक्ट करता है, कोई आपको करता है, उसमें फ़र्ज़ करें मेरा आपसे कांटेक्ट हुआ, जैद से तो नहीं था, बट आपने जब जैद से इंट्रोड्यूस कराया, जैद मुझसे मिला, उसने कहा आप तो वहाँ पर थे यूनिवर्सिटी पे चार दिन पहले।
हम्म।
तो इस इसी तरह सलमान भाई वाला किस्सा हुआ, जब सलमान भाई के पास ग्रुप में ऐड किया, उन्होंने कहा इसको तो मैं बहुत पहले से जानता हूँ phahad को, यार इसने तो बहुत काम किया है media में, इंडस्ट्री में, इसको तो बहुत अच्छा एडिशन है सी डी आर एस के लिए। तो ये चीज़ नेटवर्किंग से होती है कि आप कंटिन्यूसली, अभी जैसे आपके एक कुलीग थे मुझसे बात कर रहे थे कॉर्पोरेट वर्सेस media के बारे में, तो मैं ये मेरी नेटवर्किंग है ना, मैं जितना बात करूँ, अब मैं यहाँ पर आके एक सेलिब्रिटी स्टेटस दिखाऊँ हर बंदे के सामने कि यार क्यों मुझसे क्यों सवाल पूछ रहे हो भाई, आप podcaster हो या आप आपने सवाल पूछना है।
हम्म।
मेरे लिए तो हर बंदे से बात करना, मैं समझता हूँ नॉलेज शेयर करना मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़रूरी है।
बहुत अच्छी बात।
जितना मैं नॉलेज शेयर करूँगा लोगों से, उतना लोगों को मेरे बारे में पता चलेगा। अब फ़र्ज़ करें उन्होंने मुझसे नाम पूछा कि आप कौन हो, तो आइडियली उनको नाम मेरा पता होना चाहिए था, बट मैंने वो बात को बुरा नहीं माना, मैंने उनको अपना नाम भी बताया, मैंने उनको अपने नाम की स्पेलिंग तक बताई। तो मेरे लिए ये बात बुरी नहीं है कि मैं मतलब क्यों, हालांकि आम तौर पे लोग बुरा मान जाते, बोले यार तुम तुमने बुलाया तुम्हें मेरा नाम नहीं पता, तुम्हारी टीम को मेरा नाम नहीं पता, मतलब इस तरह की चीज़ है ना। तो मैं नहीं बुरा मानता, मैं कहता हूँ यार आप जितने लोग को इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं उतनी अच्छी बात है। अभी जैसे रिसेंटली सी डी आर एस में मैं इवेंट में गया था एज अ ब्रांड एम्बेसडर, वो आए जो एक अच्छा उन्होंने जिन लोग को इनवाइट किया था इत्तेफाक से उन्होंने मेरे बारे में कोई रिसर्च नहीं की थी, तो वो जब आके बैठे वो लोग, अच्छा वो भी किसी और एनजीओ से थे, वो भी Pakistan की एक और बड़ी एनजीओ थी।
हाँ।
जब वो लोग की टीम बैठी तो उन्होंने बोला कि जी चलें अभी ब्रांड एम्बेसडर की जो हम लोग एम ओ यू साइन कर रहे हैं वो करें। तो उन्होंने कहा जब साइन कर रहे हैं तो उन्होंने बोला इनको इंट्रोडक्शन तो कराएं। तो अब वहाँ पे जो सी डी आर एस की टीम थी वो इंट्रोडक्शन कराने लगी, तो उन्होंने कहा नहीं इट्स गुड कि ये खुद ही अपना इंट्रोडक्शन करा दे। तो मैं अगर होता मैं बुरा मानता, मैं कहता मैं क्यों कराऊँ भाई, हम मेरे बारे में पढ़ के नहीं है, आपने बारे में रिसर्च नहीं किया, हमने इतनी मार्केटिंग की, इतना हमने सोशल media डाला, आपने कुछ नहीं पढ़ा।
देखा नहीं है।
मैंने खड़े होकर कोई आधा पौन घंटा उनको पूरा अपना इंट्रोडक्शन दिया।
फोर्टी फाइव मिनट्स का इंट्रोडक्शन दिया।
हाँ मतलब वो बहुत लंबा हो गया कि मैंने अपनी कॉर्पोरेट की पूरी बात की, फिर मैंने अपने एंटरटेनमेंट की एक एक चीज़ पे बात की, फिर ट्रैवलिंग पे बात की, फिर जो भी मेरा पूरे करियर था उस पर बात हुई, फिर उनके सवालात शुरू हो गए, फिर चैलेंजेस शुरू हो गए कि अच्छा आपने ये किया तो उसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है। तो अब वो वो इंट्रोडक्शन चला गया एक बहस के अंदर, वो एक आर्ग्यूमेंट बन गया कि जी Pakistan का सिचुएशन ऐसा है। मैं बात करने लगा कि Pakistan से मैंने आपके podcast पे किया कि मैं बहुत सारी चीज़ों से खुश नहीं हूँ Pakistan में, Pakistan को रिकवर होने में बहुत टाइम लगेगा और Pakistan की सिचुएशन ऐसे मुल्क से हो रही है।
हम्म।
तो उन्होंने बोलना शुरू कर दिया ऐसे मुल्क से क्यों कंपेयर कर रहे हैं Pakistan को। जैसे मैंने बोला था Pakistan बिल्कुल ऐसे स्टेज पे जहाँ श्रीलंका में जो इंसिडेंट हुआ है रिसेंटली, जहाँ पर पूरी आवाम रोडों पे थी और उन्होंने प्रोटेस्ट किया गवर्नमेंट के लिए और इन्फ्लेशन हुआ और चीज़ों की शॉर्टेज हुई। मैंने कहा exactly Pakistan is going towards that.
तो उन्होंने कहा नहीं जी मैं भी श्रीलंका गई हूँ इतने दफ़ा, आई डोंट थिंक कि श्रीलंका में, श्रीलंका वाले लोग तो बहुत अच्छे हैं, वो अपने मुल्क में ये करते हैं अपने मुल्क के लिए। मैंने कहा रिगार्डलेस उनकी गवर्नमेंट कुछ भी करती है उनके लिए, उनको जो भी सपोर्ट करती है, हमारे कंडीशन जो है हमारे मुल्क की वो ऐसे ही है। मैं इस वक्त कंडीशन पे बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि गवर्नमेंट कितना सपोर्ट करती है।
हम्म।
हमारी गवर्नमेंट ने भी बहुत सारे सपोर्टिव प्रोग्राम इनिशिएट किए हुए हैं, बट अगेन उसको मिसयूज़ किया जाता है एट सम सम लेवल।
हैं।
जैसे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, इस तरह से सेहत प्रोग्राम है, इस तरह और बहुत सारे प्रोग्राम हैं जो गवर्नमेंट ने शुरू किए हुए हैं, बट क्या उसको एग्जीक्यूट किया जा रहा है? वैसे नहीं। क्या उसको, क्या हमारी पुलिस काम नहीं कर रही? बिल्कुल काम कर रही है, बट हमारी पुलिस के सिस्टम में भी कुछ फॉल बैक्स हैं, कुछ ड्रॉबैक्स हैं जो उसको उस तरह से यूज़ नहीं कर पा रहे। अभी जैसे मैंने अभी आज ही एक वीडियो देखी जिसमें एक, एक Pakistani शेफ़ हैं, कोई जापानीज़ बंदे को Pakistan लेकर आए हुए और ट्रैफिक पुलिस उनको हज़ार रुपये दे रही है कि जी हज़ार रुपये लें, उनको चाय पिलाएं, हमारी तरफ से मेहमान नवाजी करें, ये करें। Again just to give a good look of Pakistan on the media कि हम कितने हॉस्पिटल हॉस्पिटेबल हैं, हम कितने ख्याल करते हैं, सिर्फ उस वजह से उन्होंने वो किया। बट क्या ओवरऑल सिस्टम ऐसा नहीं है हमारा सिस्टम।
नहीं है।
हमारे सिस्टम अभी इंडिया में एक इंसिडेंट हुआ था रिसेंटली, गांव में एक खातून थी ब्राज़ीलियन जो अपने हस्बैंड के साथ जा रही थी, जिनके साथ ज़्यादती हुई और बहुत गलत हुआ। तो बहुत सारे मुल्कों में क्या है कि बहुत सारी चीज़ें सिस्टम में सही नहीं है, और स्पेशली हमारे एशियन कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा इश्यूज़ है।
इश्यूज तो हैं।
और Pakistan में मैं क्योंकि Pakistani हूँ तो मैं Pakistan, हालांकि मैं दूसरे मुल्कों के बारे में भी बहुत बात कर सकता हूँ क्योंकि मैंने रिसर्च की है, मैंने टाइम स्पेंड किया है। तो मैं जैसे अब बाकी मुल्कों में, अब दुबई में रहता हूँ, श्रीलंकन, बांग्लादेशी, इंडियन सबसे मैं मिलता हूँ वहाँ पे, तो मेरी नॉलेज उनके साथ रहते हुए उनके कल्चर के बारे में, चीज़ों के बारे में नॉलेज बढ़ती है। अब वहाँ पर क्या है, हर मुल्क के बारे में, लेकिन मैं Pakistan के बारे में ज़्यादा बात करना चाहता हूँ और करता हूँ और फोर्सली फोर्सफुली करता हूँ, फोर्सिबली करता हूँ, क्योंकि मुझे Pakistan मेरा मुल्क है, मुझे Pakistan का मेरा एक कनेक्शन है, मुझे कहीं ना कहीं Pakistan की डेवलपमेंट के लिए, उसकी बेहतरी के लिए कुछ तो मुझे कंट्रीब्यूट करना है ना।
बिल्कुल, ये हमारा फ़र्ज़ है, करना है,
क्योंकि मैं पैदा हूँ ना, मेरे पास Pakistani passport है, मुझे एक यू नो उस मैंने बचपन में कौमी तराने पढ़े हैं, कौमी तराने बजाए स्कूल के अंदर, तो मुझे एक, मेरे पे एक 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 बर्डन भी है, मेरे पे एक प्रेशर भी है, मुझे वो करना है ही है।
रिटर्न बैक करना है,
तो मैं Pakistan को बेहतरी बनाना चाहता हूँ। मेरा उनसे वो आर्ग्यूमेंट होता रहा। फिर एक पीरियड आया हमारे उस डिस्कशन में कि उन्हीं के सी डी आर एस के लोगों ने कहा कि भाई जो सेरेमनी जो है हम इनसे उस पर बात कर लेते हैं, इनका पर्पज़ वगैरह, बाकी इनसे आपको जो पर्सनली बात करनी है आप करते रहिएगा।
वो अलग से कर ठीक है।
फिर हमने कॉन्टैक्ट एक्सचेंज किया, मैंने कहा मैं आपकी चैरिटी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, more than happy to do that. ये मेरी ये मेरी बेसिकली कॉन्ट्रीब्यूशन है आपकी चैरिटी के लिए। मैं कुछ भी आपके फ़र्ज़ करें, आप मुझे अगर कोई जेल में लेके जाती हैं, बच्चों से बात करवाती हैं, कुछ वहाँ कुछ प्रिजनर से बात करवाती हैं, मैं उनको कुछ एजुकेट कर सकूँ तो मेरे लिए वो चैरिटी है। तो मैंने कहा मोर देन हैप्पी, आप मुझे कोई गाँव में ले जाएँ, देहातों में ले जाएँ, जो एजुकेशन देनी है, कुछ उनको हाइजीन पे बात करनी है, उनकी लाइफ के बारे में, एक साफ़ पानी के बारे में, साफ़ खाने के बारे में, हाइजीन के बारे में, लाइफ स्टाइल के बारे में बात करनी, मैं रेडी हूँ।
तो हमारे हमारे यहाँ देखें ना, ये अगेन ये सब चीज़ें अगेन घूम के आती हैं कि आप ये काम उसी वक्त कर सकते हैं जब आपका नेटवर्क स्ट्रॉन्ग है और आपका नेटवर्क बड़ा है। एक छोटे नेटवर्क के साथ आप ये चीज़ें नहीं कर सकते। तो networking is always important and will always help.
नहीं कर सकते।
Now coming to your question of influencers, again हमारे यहाँ शॉर्टकट इन्फ्लुएंसर्स हैं। जैसे मैंने आपको बताया, आज ही एक मिलियन फॉलोअर्स चाहिए, मिलेंगे, आप इन्फ्लुएंसर बन गए जल्दी।
हाँ बहुत जल्दी में हम सब।
इन अ सेंस सबको शॉर्टकट पता चल गया ना। देखें, मैं आपको बताऊं कि जी इस पहाड़ पे आपको चढ़ना है माउंट एवरेस्ट पे। माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने का तरीका, अब दुनिया का सबसे डिफ़िकल्ट पहाड़ है ना, समझे आपने माउंट एवरेस्ट सर कर लिया तो आपने इससे मुश्किल पहाड़ दुनिया में है नहीं। लेकिन उस पहाड़ को सर करने के लिए लोग सात से आठ दस पहाड़ पहले सर करते हैं, वो उस पहले उस पर हाइकिंग करते हैं, उस पर पूरा टाइम स्पेंड करते हैं, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि मैं माउंट एवरेस्ट पे जब पहुंचूंगा तो मैं ये क्या सारे हडल्स फेस कर सकता हूँ, क्या मैं चैलेंजेस को डील कर सकता हूँ। उसके बाद जाके मैं माउंट एवरेस्ट चढ़ता हूँ। मैं ऐसे नहीं, और उसके पीछे सालों लग जाते हैं लोगों को कि मेरी ब्रीथ कंट्रोल कितना है, हाइट पे जाके मैं कितना है, मुझे कितने सिलेंडर्स लगेंगे ऑक्सीजन के, मुझे खाना क्या रखना है, मेरा बॉडी वेट क्या होना चाहिए, मैं कितना सामान उठा सकता हूँ। ये पूरी एक रिसर्च है जिस पे लोग करते हैं, पूरा वर्कआउट करते हैं, तब जाके माउंट एवरेस्ट चढ़ते हैं। अब मैं किसी को ये बोलूँ, है तो नहीं दुनिया में, हकीकत तो नहीं, एक फिक्शन बात कर रहा हूँ, फिक्शियस बात है कि मैं किसी को बोलूँ कि मैं आपको एक रास्ता बताता हूँ माउंट एवरेस्ट चढ़ने का, शॉर्टकट है, आप चढ़ जाओगे उसे एक दिन में ना पूरा, और कोई तकलीफ भी नहीं होगी। क्या लोग नहीं चढ़ेंगे?
बिल्कुल चढ़ेंगे,
चढ़ के लहराएंगे वहाँ पर, देखो मैंने माउंट एवरेस्ट सर कर लिया, मैं तो माउंट एवरेस्ट सर करके आ गया हूँ।
और ऑब्जेक्ट भी, ऑब्जेक्टिव भी वही था, जाना भी वही है।
और मैं लोग दिखा, असल में लोगों को दिखाना, और पर्सनली क्या आपने उसके लिए मेहनत की नहीं की। मैं एक ही दिन में माउंट एवरेस्ट चढ़ गया।
हेलीकॉप्टर हायर किया और छोड़ देगा वो कोई।
हाँ कुछ भी, मैं उनको एक शॉर्टकट बोलूँ कि भाईजान, एक मैं ऐसी फिक्शियस बात करूँ जो है नहीं पॉसिबल, लेकिन मैं बोलूँ कि जी आप इस रास्ते से जाएं, पैदल चढ़े चढ़े जल्दी से लिफ्ट लगी है, लिफ्ट में बैठे फलाना करें, आप पहुँच जाएंगे।
हम्म
पहुँच जाए, और हज़ारों लोग करेंगे सिर्फ माउंट एवरेस्ट के टॉप पे जाने के लिए। लेकिन मैं जब किसी को बोलूँ कि जो जो असल तरीके से लोग कर रहे हैं, जो सालों की मेहनत करके माउंट एवरेस्ट चढ़ रहे हैं, वो करो तो नहीं करेंगे लोग, वो बर्दाश्त ही नहीं है। तो इन्फ्लुएंसर हमारे यहाँ बनना यही है, Pakistan, स्पेशली Pakistan में, कि प्लेटफॉर्म दे दिया कि जी Instagram आ गया, टिकटॉक आ गया, जाओ थोड़ी सी ना वल्गर वीडियोस बनाओ।
हम्म
अब लोगों ने क्या किया, वल्गैरिटी को भी बहुत ऊपर ले गए हैं। आप अगर लोगों की कुछ वीडियोस देखें जिसमें बहुत एक्सट्रीम लेवल पे लोग ले गए हैं, जहाँ पर आप उसको ख़ुद भी देखते हुए शर्माते हैं, तो आप किसी को क्या दिखाएंगे वो।
देखा है, इमेजिन भी नहीं कर सकते।
लेकिन सही बात है, आप अपने दोस्तों के नेटवर्क में, अपने एक, एक अडल्ट नेटवर्क में बोलते हो ठीक है यार देख लो, मतलब बड़ी ज़बरदस्त आई है वीडियो फलाना ये, बट डेफिनेटली आप उसको किसी भाई के साथ, बहन के साथ, फैमिली के साथ नहीं देख सकते, नहीं कर सकते। तो लोग बोलते हैं वो बना के कर लो। अब उस कंटेंट में वो बड़े मशहूर हुए हैं, बड़े फेमस हुए हैं, वो पूरे टाइम पे उनके वही कंटेंट आते हैं। इवन ख़वातीन के, बहुत सारी ख़वातीन के मैंने ऐसे कंटेंट देखे जो पूरे टाइम वल्गर बातें लिख के उनके हाईलाइट ही वीडियो का या उनके जो स्टोरी का वो होगा कि जी ये हो गया, अब अब मजबूरी है, वो आप क्लिक करके मज़ीद अंदर देखेंगे तो वो व्यूज़ बढ़ेंगे उनके, पैसे बढ़ेंगे उनके। टिकटॉक पे हो गया, डांस कर लो, ये कर लो, ऐसे कुछ ओछी हरकतें कर लो, तो आप तो ये लोग ने इन्फ्लुएंसर, फिर लोगों ने बोला है कि आओ थोड़ा you know L G B T पे उनके साथ कम्युनिटी के इस तरह से मिलके कुछ और चीज़ें कर लो, उनके साथ मिलके कुछ उल्टी सीधी हरकतें करो। मतलब इस तरह के लोग जो कंटेंट पे काम कर रहे हैं ना, जो मैं समझता हूँ बिल्कुल अखलाकियत से गिरे हुए, उसमें आप सब, और हमारे यहाँ क्या है, गीक कंटेंट चलता है ना, शर्टें फाड़ दी, आओ बदमाशी कर ली, कुछ लोगों ने फायरिंग करके वीडियो बना ली कि आओ दिखाओ कोई गाड़ी के अपने वो शॉर्ट्स बना के, तो कि भाई पैसा है, पैसा दिखा रहे हैं, शेयर लेके जा रहे हैं, कुत्ते बड़े बड़े लेके जा रहे हैं गाड़ी में बाहर बिठा के, तो ये उनका कंटेंट।
हम्म।
अब इस कंटेंट के अंदर आप क्रिएटिविटी क्या है, आपका इनपुट क्या है, आपकी मेहनत क्या है, कुछ भी नहीं।
कुछ भी नहीं।
आपके अबू ने आपको पैसे दिए हुए हैं, आपके पास पैसे थे, आपने एक शेयर खरीद दिया, वो आप शेयर लेके घूम रहे हो रोज़ाना, उस पर कंटेंट बन रहा है शेयर पे। ऐसा ही है ना, आपने वो गोल्ड की चेनें गले में डाल के बड़ी बड़ी मोटी मोटी, वो गोल्ड है नहीं है किसी के पास, वो प्लास्टिक है क्या है, वो पहन के आप घूम रहे हो, दिखा रहे हो कि बड़े अमीर है लोग आ रहे हैं, चार पांच घूम रहे हैं आपके पीछे, गार्ड्स लेके आप घूम रहे हो। मैंने खातून की वीडियो देखी, वो अपने आप को मॉडल कहती हैं, पता नहीं वो हर वक्त एक गार्ड को लेके घूमती रहती है अपने पीछे, वो गार्ड उनका मास्क लगा के घूमते रहता है उनके पीछे, वो ज़बरदस्ती वो अपने उन्होंने एक दो एक्टर रखे हुए हैं, वो आते हैं उनसे मिलने के लिए, उनको हटाता रहता है हर वीडियो में।
हम्म।
वो मॉल में जाती हैं, कभी वो रेस्टोरेंट जाती हैं, कभी वो बाहर रोड पर चल रही होती हैं और वो प्रिटेंड करती हैं कि वो बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हैं और दिखाती हैं कि दो तीन बंदे पीछे आते हैं भागते हुए उनके लिए, मैडम ऑटोग्राफ, मैडम बात करनी है या नंबर चाहिए आपका, वो गार्ड उनका उनको हटाता रहता है। ये
ये क्या चक्कर मतलब उसे खुद ही डिक्लेयर किया हुआ है से
मतलब वो उन्होंने बोला कि मैं मॉडल हूँ, एक्टर हूँ, उन्होंने लिखा हुआ है, लेकिन मैंने उनके आज तक कोई मॉडलिंग एक्टिंग के प्रोजेक्ट नहीं देखे। अब वो एक गाड़ी से उतरती हैं, उनका एक गार्ड है, दरवाज़ा खुलता है, वो सीज़न के साथ मॉल में जाती हैं, वो वीडियो बनाती हैं। अब मॉल में ज़ाहिर बात है, अब आप जब मॉल में या कोई पब्लिक प्लेस पे किसी गार्ड के साथ जाओगे तो वैसे ही समझेगा कि आप सेलिब्रिटी हो ना हो, आप सेलिब्रिटी हो।
कोई चीज़ है।
वो देखेगा तो ना आपको कि यार ये कौन जा रहा है, यार गार्ड जा रहा है इसके पीछे। नॉर्मली आप किसी हर बंदे के साथ तो गार्ड नहीं देखते, अब वो गार्ड भी गन लेके जा रहा है या वो लेके जा रहा है, तो इतना प्रोटोकॉल कौन है, तो नेचुरली आपको क्यूरियोसिटी बढ़ती है। अब उसमें जो अगर नेचुरली भी लोग एक दो उनको अप्रोच करते हैं तो वो वीडियो में आ जाती है बात ना कि लोग अप्रोच कर रहे हैं कि बड़ी सेलिब्रिटी। अब वो किस वजह से कर रहे हैं लोग किसी को नहीं पता, वो फ़ोन नंबर मांगने के लिए कर रहे हैं, वो उनका पूछने के लिए कर रहे हैं कि भाई आप हो कौन।
किसी को नहीं पता।
वीडियो में तो बातें रिकॉर्ड नहीं हो रही ना, वीडियो में तो वो गाने लगा के पीछे उन्होंने किया हुआ है। तो लोग इस तरह के सिस्टम से भी कर रहे हैं। मुझे आज अगर व्यूज़ चाहिए, मैं अभी कराची में निकलूँ, पीछे गार्ड की गाड़ी लगाऊँ, दो तीन लोगों को गाड़ियाँ लगाऊँ और बोलूँ कि भाई शोर करते हुए जाओ भाई Caiyad Phahad, Caiyad Phahad ग्रेट, हम फॉलो कर रहे हैं आपको, फॉलो कर रहे हैं, ये गाड़ियाँ मुझे फॉलो कर रही हैं। मैं लोगों को बोल रहा हूँ यार देखो मेरे को पीछे दो गाड़ियाँ मुझे चेज़ कर रही हैं, मेरे पीछे पड़ गई हैं यार, मैं बचने की कोशिश कर रहा हूँ यार, और वो वीडियो बना के मैं डाल दूँ तो क्या वायरल नहीं होगी वीडियो?
हंड्रेड परसेंट होगी।
होगी। लोग बोलेंगे यार कराची में बाहर से बंदा आया, लोग देखो कैसे बिहेव कर रहे हैं। क्या मैं ऐसी वीडियो बना के नहीं डाल सकता कि मैं खड़ा हूँ कहीं पे, लोग आ रहे हैं, मैंने चालीस पचास दोस्तों को नेटवर्क में लोग को इकट्ठा किया कि आओ वीडियो बनाओ, तस्वीरें बनाओ, और मैं कह रहा हूँ यार मैं आज शॉप पे आया, देखो यार रश लग गया मेरी वजह से। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं भाईजान, लेकिन इस तरह से काम नहीं करना आपने। ये आपने रास्ता खुद चूज़ करना है कि मैंने इन्फ्लुएंसर अगर बनना है तो कौन सा इन्फ्लुएंसर बनना है, क्या मेरे ऐसे इन्फ्लुएंसर बनने से मेरी कोई बात सुनेगा। अभी कोई इस्लामाबाद के दो तीन लड़के जो गाने वाने भी गाते हैं, रैप वैप भी करते हैं, नाम से भी मशहूर है थोड़े बहुत, उन्होंने कोई एक छोटी हाइट का एक बच्चा लिया हुआ था जो एबनॉर्मल सा था, आपने बहुत वीडियोज़ उनकी देखी होंगी, बहुत आती थी।
अच्छा।
तो वो भाई साहब उसको यूज़ करके कि उसकी शादी करवानी है, तुम शादी करोगे, अब उसकी शादी की तैयारी करवा रहे हैं, गर्लफ्रेंड ढूंढ रहे हैं उनकी, अब वो फड्डे हो रहे हैं उनके, उनके कंटेंट पे उनकी वीडियो चलने लगी। और दो लड़के थे, दोनों लड़कों ने क्या किया, पहले आपस में अपनी वीडियो बनाते थे, गाने वाने भी गाते थे, शोज़ में जाते थे, ऐसे लिप सिंक वगैरह टाइप की चीज़ें करते थे।
ठीक है।
दिखने में ज़ाहिर बात है अच्छे गुड लुकिंग लड़के हैं वो, अभी भी कर रहे हैं काम। तो वो उन्होंने कोई एबनॉर्मल सा एक लड़का पकड़ा, वो उसके ऊपर वीडियो बना लगे, हाँ जी वो डांस करके दिखाया, वो डांस कर रहा है, वो हाँ जी ये सो ये उठ ही नहीं रहे, मलिक साहब उठ ही नहीं रहे, मलिक साहब ये नहीं कर रहे, मलिक साहब वो नहीं कर रहे, मलिक साहब आ जाओ, मलिक साहब, मलिक साहब, वो ये चलने लगा। तो वो आप आप समझ जाएंगे, मैं आपको ऑफ लाइन बताऊंगा कौन लोग हैं।
चलें ठीक है।
तो वो ऐसे वीडियो पे भी लोग इन्फ्लुएंसर बने हुए हैं कि जी लोग बुला रहे हैं उनको, जी आप आ जाएं, क्योंकि पता फॉलोइंग हो रही है, लोग देख रहे हैं, व्यूज़ आ रहे हैं, ये आ रहे हैं, वट बट ये कंटेंट तो नहीं बनाना ना।
हम्म
मैं अब जैसे हमारे यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो लोगों की मजबूरी के ऊपर, मैं अगर फ़र्ज़ करें ना, बहुत सारी टेक्निक से मशहूर होने की ना, मैं अब लोग बोलेंगे आपको पता तो आप क्यों नहीं हो रहे, मैं ऐसा नहीं होना चाहता ना, मैं अपने एक्टिंग करके होना चाहता हूँ। मेरा एक ड्रामा मशहूर हुआ तो हो गया, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, मेरा कमर्शियल अच्छा हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, मेरा मेरा लेक्चर अच्छा हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। लेकिन मैं अब ये ओछी हरकतें करके फ़र्ज़ करें मैं कराची में खुदा ना खास्ता अभी किसी का डेथ हुई, मैं उनके घर जाके वीडियो बनाना शुरू कर दूं कि हाँ जी हमारे कराची में देखें एक बंदे को मार दिया गया, इंसाफी इंसाफ है या नहीं है कराची में, पुलिस क्या कर रही है, गवर्नमेंट क्या कर रही है, फलाना क्या कर रही है, कोई है नहीं है। भले मैं उसके घर में ना कोई उसके घर के बाहर खड़े होकर तमाशा करूँ और घर के उनके अब्बू को बुला लूँ कि भाई अंकल आए, मैं देखे मैं बड़ा वो अफसोस है, और ये क्या वो मुझे मना करेंगे, वो तो बोलेंगे मेरे लिए आवाज़ ही उठा रहा है, चलो।
जाने से।
अब वो वीडियो क्या मशहूर नहीं होगी? बिल्कुल वायरल होगी। लोग बोलेंगे यार कराची में क्या हो रहा है। अभी कराची में कोई सेलिब्रिटी फ़र्ज़ करे बीमार पड़ी है, मैं उसके पास जाके शोर हंगामा शुरू कर दूँ, कोई सपोर्ट नहीं है, गवर्नमेंट का है, आर्टिस्ट एसोसिएशन का है, क्या सपोर्ट मिल रही है उनको, कुछ नहीं मिल रही, फलाना नहीं मिल रही, क्या वो वीडियो नहीं वायरल होगी? बिल्कुल होगी।
हंड्रेड परसेंट होगी।
दस सेलिब्रिटीज़ उस पर कमेंट करेंगे, दस सेलिब्रिटीज़ को फॉरवर्ड करेंगे, यार देखो इस सेलिब्रिटीज़ के लिए देखो कितना, हालांकि मैं वो कुछ भी काम नहीं कर रहा हूँ, मैं एक पैसा भी उनको नहीं दे रहा हूँ, मैंने अपना शोर शराबा करके आ गया, पीछे से अपने पैसे बना लिए मैंने।
ऐसे ही ना बहुत सारी एनजीओ ऐसे भी काम कर रही हैं कि जाओ शोर करो, हंगामा करो, जहाँ लोकेशन में मसला हुआ है पैसे बनाओ।
ऐसे ही करती है। याद है मुझे, लेकिन मेंशन नहीं करना चाहता।
हाँ मैं भी मैं भी इस तरफ नहीं आना चाह रहा, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर काम ऐसी हो रहा है और यही काम है कि भाई शोर करो, चीखो, चिल्लाओ, किसी भी सोशल इशू पे बात करो, क्योंकि आपको कोई बुरा नहीं कहेगा ना, क्योंकि आप एक एक हकीकत पे, एक सोशल इशू पे बात कर रहे हैं।
सोशल इशू पे।
तो कौन बंदा आपको बोलेगा भाई Tahseen भाई क्यों बोल रहे हो? वो तो लोग और जुड़ जाएंगे, लाइन लग जाएगी कि मैं ठेला एसोसिएशन के बारे में, फ्रूट वाले के बारे में, प्राइसिंग के बारे में खड़े होकर चीखने लग गया, वो भाई तुमने क्यों रखा हुआ है टमाटर इतने पैसों का, मैं चीखना शुरू हो गया, पूरी मार्केट इकट्ठा हो जाएगी मेरे साथ, वो लड़ना शुरू हो जाएगी मेरे लोगों के साथ मिलके मेरे साथ।
हम्म।
तो बात यह है कि ये सब चीज़ें नहीं करनी ना भाई। मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, मैं कोई गवर्नमेंट अथॉरिटी हूँ कि मैं जाके ठेले में टमाटर के प्राइस कम कराऊँ? क्या मैं सिटी गवर्नमेंट का कोई बंदा हूँ कि जाके मैं वो करूँ? मैं अगर एक सोशलिस्ट सोशल वर्कर भी हूँ तो मेरा काम वो सोशल वर्कर का लोगों को सपोर्ट करना है ना। मैं ठेला एसोसिएशन पे जाके प्राइसिंग कम करा के क्या कर रहा हूँ? मैं लोगों को हेल्प तो नहीं कर पा रहा ऐसे कि मेरे कहने पे तो प्राइस नहीं कम होने वाले, मेरे कहने पे तो दो ठेले वाले कम कर देंगे क्योंकि उनके सामने मैं शोर कर रहा हूँ कि मैं वो जो बाकी के हज़ार डेढ़ हज़ार ठेले वाले दुनिया में बैठे हैं वो तो पाकिस्तानियों को, कराची वालों को तो उतने ही पैसों में देंगे।
हम्म।
क्या आपको लग रहा है मेरी आवाज़ सुन के वो बोलेंगे नहीं जी, अनटिल अनलेस गवर्नमेंट आके बोलेगी भाईजान कल से टमाटर के प्राइस इतने हैं, तो मेरा काम वो शोर करना गवर्नमेंट के पास जाके ना, मैं गवर्नमेंट के ऑफिसर से मिलूंगा कि सर मैंने गया था, मैं पांच ठेलों पे गया, कोरंगी में गया, लांडी में गया, इधर गया, मुझे लगा टमाटर के प्राइस इतने ज़्यादा हैं तो प्लीज़ आप थोड़ा सा गवर्नमेंट के लिए काम करें। वो काम की अगर मैं वीडियो डालूँ और उसके बाद प्राइस चेंज हो, उसकी वैल्यू है कि हाँ यार मैंने गवर्नमेंट लेवल पे जाके अथॉरिटी के साथ, अब मैं खुद अथॉरिटी बन के घूमता रहूँ। बीच में एक अथॉरिटी थी जो ट्रैक्टर पे घूमती थी यहाँ पे, वो उठा के ट्रैक्टर से वो रोडों पे से चीज़ें उठा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि हाँ जी ये खुद। और मैंने कसम से उस बंदे को एयरपोर्ट पे देखा है, वो भाई साहब एयरपोर्ट पे बदमाशी से लाइन चेंज करके आ गए हैं। बदमाशी से उन्होंने नहीं कि उनके साथ जो लोग थे वो यूं करके घुस के वो दूसरी वीआईपी लाइन में घुस गए, खड़े हो गए जाके कि जी फर्स्ट क्लास के, हालांकि टिकट उनके इकॉनमी के थे, फर्स्ट क्लास की लाइन में घुस के वो निकल गए वहाँ से। तो क्यों अपना स्टेटस, लेकिन ये आप फिर अपनी पूरी पर्सनैलिटी में वो चीज़ लेके आओ ना कि आप जो रोडों पे दिखा रहे हो, वीडियोस में दिखा रहे हो लोगों को कि मैं ये हूँ, मैं बड़ा सोशल वर्कर हूँ, मैं ट्रैक्टर लेकर आ गया हूँ, मैं ये कर रहा हूँ, मतलब कराची जैसे शहर में आप ट्रैक्टर लेके घूम रहे हो, मतलब ये ये सब चीज़ें किस क्या क्या बताना चाहिए, ये गांव तो नहीं है, देहात, यहाँ क्या काम है, आप जाके रोलर रोलर लेके घूम रहे हो, आप खुद ही रोडें बना रहे हो, आप खुद ही ये कर रहे हो, आपके पास अथॉरिटी तो नहीं है।
किससे? हम्म।
हाँ वो रोलर वो ट्रैक्टर किसी गवर्नमेंट को देते तो वो बोलते कि हाँ जी, तो इस तरह की चीज़ें हमारे यहाँ। तो हमारे यहाँ देखें भाईजान, अगेन इन्फ्लुएंसर बनना बहुत आसान है, बट क्या आप उससे क्या डायरेक्शन दे रहे हैं लोगों को, क्या मैसेज दे रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
मैं आपसे कुछ डेटा शेयर करना चाहता हूँ। आप देख रहे हैं ये तकरीबन तीन लाख व्यूज़ हैं मेरे पास, जो कि मेरी podcast सुन रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि आप सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगली podcast में। अल्लाह हाफिज़।